ओके, चलिए हम बिल्कुल लाइव हो चुके हैं। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको आने वाले Exams के लिए एक एक करके मैराथन क्लासेस दे रहा था। जैसे कि आज दोपहर में आपकी इंग्लिश की मैराथन क्लासेस चली थी, अगर आपने देखी होंगी तो आपको पता होगा। उसी से रिलेटेड आज मैं आपका अभी बाल मनोविज्ञान की एक क्लास लेकर आया हूँ। किसके लेकर आया हूँ? सीडीपी में चाइल्ड डेवलपमेंट, जिसे आप एजुकेशन साइकोलॉजी के नाम से भी जानते हो, जिसमें आपके बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सिद्धांत होते हैं आपके साथ, कौन कौन से? अब्राहम मैस्लो का सिद्धांत जो कि अभिप्रेरणा वाले चैप्टर में दिया गया था, एल्बर्ट बेंडूरा का सिद्धांत, जिन पियाजेट का सिद्धांत, लॉरेंस कोलबर्ग का सिद्धांत, या फिर वाइगोत्स्की का सिद्धांत, या फिर स्किनर का सिद्धांत, या फिर थॉर्नडाइक का सिद्धांत। ये सात इंपॉर्टेंट सिद्धांत है जो कि आपके Exams में यहां से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। जीन पियाजेट, कोलबर्ग एंड ली वाइगोत्स्की, इन तीनों के बारे में तो बताने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तीनों के तीनों सिद्धांत जो हैं वो अपने ही आप में ही सबसे ज्यादा नंबर लेकर रह, बैठे रहते हैं। पांच से छह नंबर तो ये तीन थ्योरी के ही हैं। एक क्वेश्चन आपका एल्बर्ट जो आपका अब्राहम मैस्लो था वहां से पूछा ही पूछा जाता है, साथ ही साथ में थॉर्नडाइक स्किनर से भी पूछा जाता है। तो इन सभी के सभी सिद्धांतों को हम एक ही बार में कंप्लीट करेंगे, एक ही वीडियो में सारे के सारे सिद्धांत पढ़ लेंगे। और कुछ कुछ मैं क्वेश्चंस भी बीच में मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए दे रखे हैं, तो उन क्वेश्चंस को जरूर लगाकर देखिएगा कितना समझ में आया आप सभी बच्चों को। ओके, तो एक बार जल्दी से जल्दी सभी के सभी बच्चे लाइव आ जाइए और फिर हम अपनी क्लास को कंटिन्यू करते हैं। बाकी यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन बिल्कुल चला गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी मेरी तरफ से आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया गया था। बिल्कुल डियर, सभी को हाय, सभी को नमस्कार। जो बच्चे गुड मॉर्निंग बोल रहे हैं उन सभी को गुड मॉर्निंग, जो गुड इवनिंग बोल रहे हैं उनको गुड इवनिंग, जो गुड आफ्टरनून बोल रहे हैं उनको गुड आफ्टरनून। जो बच्चे जैसे कनेक्ट करना चाहते हैं वैसे कनेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, अमित यादव कह रहे हैं सर आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला है, thank you dear. बिल्कुल कह रहे हैं sir, sir I am proud of you, thank you dear, आप सभी का बहुत बहुत thank you Amit Yadav. चलिए चलिए चलिए, अब देर ना करते हुए आज अपनी सीडीपी की ऑल जो थ्योरीज हैं उनकी क्लास को शुरू करते हैं। अब्राहम मैस्लो से शुरू करेंगे और थॉर्नडाइक तक चलेंगे, और बीच बीच में मैं आपको क्वेश्चन भी पूछता रहूं ताकि आपको पता चल सके किस प्रकार के क्वेश्चन आपके Exams में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। डियर, मैं आपको आरटी एक्ट की क्लास पहले भी करवा चुका हूं और बीच में मैंने आपको मैराथन क्लासेस I think दो चार दिन पहले ही करवाई थी। RT act 2009 and NCF 2005 classes आपने नहीं देखी, आप लेट जुड़े हो तो जाकर एक बार देख लीजिएगा, ऑलरेडी मैं करवा चुका हूं, ठीक है। चलिए चलिए छोड़ दीजिए, अब आगे चलते हैं अपने सेशन के ऊपर। ध्यान रखिएगा, समझाने के ऊपर मेरा ज्यादा ध्यान रहेगा, कमेंट पर थोड़ा मेरा कम ध्यान रहेगा। जब हम क्वेश्चन करेंगे ना तब मेरा कमेंट पर ध्यान रहेगा, ठीक है। चलिए तो अपनी फिर सभी के सभी बच्चे नोटबुक निकाल लीजिए, आज की डेट डाल लीजिए और लिख लीजिए आज का अपना पहला सिद्धांत जो कि है अब्राहम मैस्लो का।
सिद्धांत, थ्योरी ऑफ अब्राहम मैस्लो। अब इनके सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? तो इनके सिद्धांत को ना काफी नामों से जाना जाता है। पहला नाम जो कि इनका नाम दिया गया चैप्टर के अनुसार वो है अभिप्रेरणा का सिद्धांत, यानी कि थ्योरी ऑफ मोटिवेशन, पहला नाम है, ध्यान रखिएगा। दूसरा नाम है आवश्यकता का पदानुक्रमिक सिद्धांत, जिसको आप हेरिचल थ्योरी ऑफ नीड्स कहते हो। ओके, ये है इसका दूसरा नाम। तीसरा नाम क्या है अभी मैं आपको बता देता हूं, इसको अब्राहम मैस्लो के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। आप में से अधिकतर बच्चे जो हैं इसको इसी नाम से जानते होंगे, अब्राहम मैस्लो का सिद्धांत। लेकिन ये अब्राहम मैस्लो का सिद्धांत दिया गया है इसलिए इसको कभी-कभी बोल दिया जाता है। मेन है आपका आवश्यकता का पदानुक्रम, जो आवश्यकता होती है उसका कौन सा क्रम होता है वो इसका मेन नाम है। ठीक है, चलिए आगे चलें। <laughs> थैंक you dear Vikas ji. चलिए अब चलते हैं। पहला बात, ये थ्योरी कब दी गई थी? तो एनसीईआरटी बुक्स में कहा जाता है कि 1968 1970 के आसपास दी गई थी। डेट आपसे कभी भी नहीं पूछेगा कि ये कब दिया है कब नहीं दिया गया, ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन सीटेट में नहीं पूछे जाते हैं, तो डेट का आप कंफ्यूज मत होइएगा। हिस्ट्री की मत तरह से मत समझिए इसको, एज ए साइकोलॉजी के टर्म से अपने डेली लाइफ से जोड़कर समझिए इसको। ओके, तो पहला क्वेश्चन, ये आवश्यकता का पदानुक्रम किसने दिया है? तो अब्राहम मैस्लो ने दिया है। कब दिया है छोड़ दीजिए, स्किप कर दीजिए। आगे बोल रखा है कि मैस्लो के अनुसार आवश्यकता ही अभिप्रेरणा है। ये मेन इंपॉर्टेंट बात है। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से आवश्यकता को किस रूप में इंगित किया जा सकता है या फिर अभिप्रेरणा को किस रूप में इंगित किया जा सकता है। तो अभिप्रेरणा को आवश्यकता में, आवश्यकता को अभिप्रेरणा में, नीड को मोटिवेशन में, मोटिवेशन को नीड में, इन दोनों में से कुछ भी कहा जा सकता है। क्यों? क्योंकि जब तक आपको किसी चीज की आवश्यकता नहीं होगी तब तक आप उसके लिए मोटिवेट नहीं होगे। सीटेट की आपको आवश्यकता है, पास करके जॉब के लिए आपको अप्लाई करना है, इसलिए आप सीटेट के प्रति अभिप्रेरित हो। नहीं तो अगर आपके किसी काम का नहीं होगा तो आप उसके प्रति अभिप्रेरित कभी भी नहीं हो पाओगे। ठीक है, चलिए आगे बात करें तो आवश्यकता जो होती है वो पांच प्रकार की होती है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। फाइव टाइप ऑफ नीड्स, पांच प्रकार की आवश्यकता होती है जो कि कैसी होती है, एक सीढ़ी के रूप में व्यवस्थित होती है। जिस प्रकार की व्यक्ति की आवश्यकता होती है उसी प्रकार से उसको पूरा करने का व्यक्ति प्रयास करता है। ध्यान रखिएगा कैसे होती है, लैडर के रूप में, सीढ़ी के रूप में, वन बाय वन होती है ये। और जिस प्रकार की व्यक्ति यानी कि आपकी नीड होगी, आपकी आवश्यकता होगी, आप उसी तरीके से उसको पूरा करने का प्रयास करोगे। कैसे? तो ये देखो आपके सामने एक मैंने फिगर बना रखा है। फिगर में जो आपका सबसे नीचे आता है यानी कि जो शारीरिक क्रियात्मक अवस्था है, साइकोलॉजिकल नीड्स जो होती है, ये होती है पहले नंबर की, और आखिरी नंबर की होती है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड्स, ये होती है पांचवें नंबर की। तो ये पांच आपके ऐसे डिस्ट्रीब्यूट हो रखे हैं। इन्हीं हम पांचों को एक एक करके पढ़ेंगे और इनके कुछ और नाम भी हैं, उन नामों को भी जानेंगे। इस फिगर के अनुसार समझाने का बस मुझे एक ये प्रयास है आपका कि एक सीढ़ीदार के रूप में, एक पिरामिड के रूप में है, जो कि नीचे की दो शारीरिक क्रियात्मक और सुरक्षा, साइकोलॉजिकल एंड सेफ्टी, ये दोनों जो होते हैं वो निम्न स्तर के, कैसे होते हैं, निम्न स्तर की आवश्यकताएं होती हैं, लो लेवल की नीड्स होती हैं। और बाकी बची हुई तीन जो होती हैं वो उच्च स्तर की आवश्यकताएं होती हैं। कैसी होती हैं, हाई लेवल की नीड्स होती हैं। तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा चुका है आपसे, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को कि निम्न लो लेवल की कौन सी होती है और उच्च यानी कि हाई लेवल की कौन सी नीड्स होती हैं। तीन ऊपर वाली हाई, नीचे वाली दोनों छोटी यानी कि निम्न। जैसे देखा होगा ना, पहली पैड़ी दूसरी पेड़ी होती है, फिर आखिरी पेड़ी, जितनी आपने फ्लोर पर सीढ़ी बना रखी है बारह तेरह चौदह पंद्रह जितनी भी बना रखी होगी उसके अनुसार सबसे ऊंची वाली सबसे ऊपर होती है और सबसे नीचे वाली नीचे होती है। तो उसी प्रकार से आपको इसको समझना होगा, ठीक है। सभी को इतनी बात समझ में आ गई होंगी। आगे चलते हैं। चलिए, पहला है देखिए शारीरिक क्रियात्मक अवस्था, साइकोलॉजिकल नीड को क्या कहा जाता है, शारीरिक आवश्यकता भी क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, शारीरिक आवश्यकता भी कहा जाता है। ये क्या होता है, तो ये व्यक्ति की पहली आवश्यकता होती है जिसमें भोजन, जल और विश्राम की आवश्यकता शामिल होती है। देख सकते हो, आपने देखा होगा ना, एक डायलॉग सुना होगा, और व्यक्ति की जो बेसिक नीड्स होती है वो क्या होती है, रोटी कपड़ा मकान। अब देखो रोटी जो यानी कि भोजन, कपड़ा यानी कि अपने तन को ढकने के लिए या फिर ठंड से बचने के लिए या फिर आराम करने के लिए विश्राम, और रोटी चाहिए तो पीने के लिए पानी भी चाहिए। तो ये कुछ बेसिक नीड्स हैं जो कि आपको चाहिए ही चाहिए। जब तक आपकी ये नीड उत्पन्न नहीं होगी, ये पूरी नहीं होगी, जब तक आप आगे नहीं जा सकते हो। जैसे कि मैंने आगे लिख दिया है, जब तक व्यक्ति की यह आवश्यकताएं पूरी नहीं होगी और आवश्यकता उत्पन्न हो ही नहीं सकती है। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है जब तक आपके पेट में भूख है तो आप किसी भी चीज के बारे में सोच नहीं पाओगे। अगर आपके मन में क्या है, पानी पीने का गला सूख रहा है तो आप किसी और चीज के बारे में सोच ही नहीं पाओगे। जब आपका शरीर आपका साथ ही नहीं दे रहा होगा तो किसी चीज के बारे में आप सोच ही नहीं पाओगे। तो ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि बेसिक नीड्स हैं, जो कि आपके शारीरिक रूप से आपको जरूरी है। जब तक ये कंप्लीट नहीं होगी आप और आगे वाली आवश्यकता की ओर नहीं जा सकते। सिंपल है, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल रोटी कपड़ा और मकान, उसी को हमने यहां पर क्या कह दिया, भोजन जल और विश्राम, ठीक है। दूसरी, पहली आवश्यकता कंप्लीट हो गई तो दूसरी आवश्यकता आ जाएगी आपकी सुरक्षा की आवश्यकता, सेफ्टी नीड आ जाएगी, यानी कि शरीर को दुर्घटना एवं बीमारी से बचाने की आवश्यकता होती है ये। और ये जब वो कब का आएगी आपकी, जब तक आपकी शारीरिक कंप्लीट नहीं हो जाएगी, जब तक ये आएगी नहीं। इसमें आप फॉर एग्जाम्पल के रूप में शारीरिक आवश्यकता आपकी भोजन की थी, आपने भोजन जो है चाहिए था, आपको भूख लग रही थी, आपने रोड साइड से उठा के या साइड में नाले में से पानी पी लिया आपने, उस समय तो आपको गला गीला करना था, अपना पेट को शांत करना था, आपने खा लिया पी लिया। लेकिन बाद में जब आपका पेट भर जाएगा, गला सूख जा, गीला हो जाएगा, तब आप सोचोगे यार जो मैंने पिया है, जो मैंने खाया है, उसके कारण मैं कहीं बीमार ना हो जाऊं, क्या हो जाऊं, बीमार ना हो जाऊं। तो वो क्या होगी आपकी सुरक्षा की आवश्यकता। देखो पहली कंप्लीट हुई तो दूसरी आ गई, इसलिए कहा जाता है कि जब तक पहली कंप्लीट नहीं होगी दूसरी नहीं आएगी। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है स्नेह एवं संबंध की आवश्यकता। ध्यान रखिएगा, इसको दो नाम से जाना जाता है, एक तो स्नेह एवं संबंध के नाम से और दूसरा जाता है, जाना जाता है इसको सामाजिक आवश्यकता के नाम से। अब ऐसा क्यों कहा जाता है? देखो, स्नेह एवं संबंध नाम में ही पता लग जाता है कि मनुष्य को यहाँ पर संबंध बनाने की आवश्यकता होती है, स्नेह प्राप्त करने की या देने की आवश्यकता होती है। अर्थात ये समझ लीजिए कि यह आवश्यकता सुरक्षा की आवश्यकता पूरा होने के बाद, यानी कि दूसरे नंबर की आवश्यकता पूरे होने के बाद उत्पन्न होगी और व्यक्ति के अंदर परिवार और समाज का सदस्य बनने की आवश्यकता होती है। यानी कि आप कह सकते हो कि परिवार हो उसका, वो भी किसी के लिए क्या कुछ करे, कुछ किसी के बहाने से वो जिए। फॉर एग्जाम्पल के रूप में एक परिवार होता किस लिए, परिवार हम किस लिए बनाते हैं? क्योंकि परिवार यही होता है अपने सुख दुख को बांट सके, किसी के लिए हम जिए, किसी के लिए कुछ अपने गोल हो, अपना मोटिव हो। आप खुद ही सोचिए, अगर आपके आगे कोई ना हो, अगर आपके पीछे कोई ना हो, तो जीने का एक मकसद कैसा होगा आपका? कुछ होगा? सोचिए क्या करोगे आप। एक बार को सोचोगे कि मैं बहुत मौज मस्ती मारूंगा, पांच दिन मारोगे, दस दिन मारोगे, पंद्रह दिन बाद आप बोर हो जाओगे खुद ही। तो यहां पर क्या है, स्नेह एवं संबंध की आवश्यकता होती है ये, जिसमें व्यक्ति में परिवार या समाज का सदस्य बनने की आवश्यकता उत्पन्न होती है। समाज का सदस्य बनने की आवश्यकता उत्पन्न होती है, इसलिए सामाजिक आवश्यकता भी इसको कहा जाता है। ठीक है, बिल्कुल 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 ठीक है, समझ गए इस चीज को। आगे चलते हैं, आगे चलें तो आगे आ जाता है आपका सम्मान की आवश्यकता। ध्यान रखिएगा, यहां पर क्या बोल रखा है, होना चाहिए था आपका सम्मान का, यहां पर हो गया आपका वो वाला सम्मान। समझ जाइएगा जो मैं समझाना चाहता हूं, आप समझ गए होंगे उस चीज को, ठीक है। एस्टीम नीड्स की बात हो गई, ठीक है। यह आवश्यकता जो होती है वो किसकी होती है, स्नेह एवं संबंध के बाद उत्पन्न होती है। ध्यान रखिएगा, स्नेह एवं उत्पन्न के बाद होती है। और व्यक्ति में किसी भी चीज के लिए पद, सम्मान, जन या फिर आय प्राप्त करने की आवश्यकता उत्पन्न होती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप, मैं, हम सभी कहां पर हैं, इसी पर हैं, ठीक है। हमारी जो आवश्यकता है, देखो हमें भोजन भी मिल रखा है, जल भी मिल रखा है, पहनने के लिए कपड़े भी है, विश्राम करने के लिए भी, शरीर में जब कोई बीमारी होती है तो सुरक्षा के लिए हम डॉक्टर के पास भी जा सकते हैं। फैमिली हमारी है, आपकी भी है, तीनों के तीनों हमारी आवश्यकता उत्पन्न हो रखी है। लेकिन हम सभी के सभी जो है यहाँ पर है, क्या है, हम सभी के सभी जो है यहाँ पर है सम्मान की आवश्यकता में। आपको भी एक सीटेट क्रॉस करके एक अच्छी सी जॉब चाहिए, मुझे भी कोई आय चाहिए, मुझे भी सम्मान चाहिए, मुझे भी पद चाहिए, मेरे को भी क्या चाहिए, प्रतिष्ठा चाहिए। तो हम सभी के सभी कहाँ पर है, यहीं पर ही है। और ये एक ऐसी आवश्यकता होती है जो कि पूरे के पूरे जीवन भर चलती है। ध्यान रखिएगा, ये जो है पूरे के पूरे जीवन भर चलेगी। आपको जीवन भर सम्मान चाहिए, जीवन भर पद चाहिए, जीवन भर जन चाहिए, जीवन भर आय चाहिए, ये कभी भी खत्म नहीं होती है। और जिस व्यक्ति की ये खत्म हो जाती है उस व्यक्ति के अंदर क्या उत्पन्न हो जाता है? आत्मसिद्धि की आवश्यकता उत्पन्न हो जाती है। क्या उत्पन्न हो जाती है? आत्मसिद्धि की आवश्यकता उत्पन्न हो जाती है। अब ये होता क्या है? पहली बात, यह केवल 10% व्यक्तियों में ही आवश्यकता उत्पन्न होती है। क्या बोला मैंने आपका? यह केवल 10% व्यक्तियों में ही उत्पन्न होती है। यह आवश्यकता जो उत्पन्न होगी वो सम्मान की आवश्यकता पूरी होने के बाद उत्पन्न होगी, और इसको पूरा होने पर, यानी कि ये जब आप प्राप्त कर लोगे तो व्यक्ति के अंदर से, आपके अंदर से डर, लोभ, मोह, माया, इन सभी के प्रति आपकी क्या हो जाएगी? सारी की सारी चीजें समाप्त हो जाएगी। कहने का मतलब है आप अपनी अंतरात्मा को पहचान लोगे। फॉर एग्जाम्पल के रूप में गौतम बुद्ध, आप सभी को पता है गौतम बुद्ध ने इतने लंबे समय तक पीपल के पेड़ के नीचे क्या करा था? वो एक तप करा था। किस चीज को जानने के लिए? अपनी अंतरात्मा को ही जानने के लिए। अब उनके अंदर से जब उन्होंने पहचान लिया तो उनके अंदर से डर, आ, क्या हुआ? लोभ, क्या हुआ? मोह, माया, उन्होंने अपने परिवार को छोड़ दिया था। क्या हुआ? सारी की सारी चीजें समाप्त हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने एक सुना होगा ना, कर्नल बत्रा। कर्नल बत्रा ने युद्ध में क्या कर दिया था? अपनी जान दे दी थी। तो वो किस प्रकार की उनके अंदर थी? तो उनको अपनी जान की कोई लोभ मोह माया नहीं थी, उनके अंदर से डर खत्म हो गया था। तो वो किस पर थे? आत्मसिद्धि की आवश्यकता पर ही थे। तो यहां पर आकर जो व्यक्ति के अंदर होता है वो लोभ मोह माया सारी की सारी खत्म हो जाती है। ओके, बिल्कुल। तो यहां पर आकर आपके अंदर आप अपनी आप अंतरात्मा को पहचानने लगते हो, आप अपने आप को जानने लग जाते हो, ये फारूक बाकी जो सारी चीजें होती हैं उन चीजों का भुला देते हो, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये केवल दुनिया में 10% लोगों में ही उत्पन्न होती है। आजकल हमारे यहाँ पर लोग बहुत देखने को मिल रखे होंगे आपको, साधु बाबा ढोंगी वगैरह। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप सोचोगे बाबा रामदेव, बाबा रामदेव के बारे में आप सभी ने सोचा है। ध्यान रखिएगा बाबा रामदेव जो है वो मैं आपको बोलना चाहूंगा, बाबा रामदेव हर किसी की अपनी अपनी सोच हो सकती है। मैं ये बोलता हूं कि बाबा रामदेव के अंदर आत्मसिद्धि की आवश्यकता अभी उत्पन्न नहीं हुई है। वो भी कहां पर है? वो भी सम्मान की आवश्यकता पर ही है। वो भी अपने योगा से काफी बड़ा पैमाने पर इनकम को जनरेट करते हैं। अलग-अलग प्रकार की पतंजलियों का वो भले पतंजलि उनकी नहीं है, उनके शिष्य की है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका प्रमोशन या कोई जुड़ा तो जरूर होगा। या फिर किसी और प्रकार के भी देखोगे तो बाबा रामदेव की जो प्रॉपर्टीज है वो विदेशों में बहुत ज्यादा है। तो वो क्या कर रहे हैं? आए जन और यही तो कमा रहे हैं, तो वो क्या हो गया? सम्मान की आवश्यकता पर ही है वो भी। ओके, तो आजकल के जो है, मैं बाबा रामदेव वैसे तो कोई उनके खिलाफ कोई केस वगैरह उल्टा सीधा तो नहीं आया, जैसे बा, जैसे बाबा राम रहीम, उसने तो भाई चाड़े पाड़ दिए थे। क्या हो, हाँ क्या कहा, एकदम से पता नहीं क्या गुफा उफा बना रखी थी उसने। तो नाम नाम का वो आत्मसिद्धि की आवश्यकता दिखा रहा था, लेकिन था कहां पर? वो भी सम्मान की आवश्यकता पर ही था। ओके, तो ध्यान रखिएगा इन चीजों को। ये सारी की सारी चीजें क्या है, अलग-अलग चीजों की बात होती है, ये बहुत कम व्यक्तियों में उत्पन्न होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को।
आगे चलें, इतना समझ में आ गया। आगे आ जाता है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक छोटा सा पॉइंट, इसकी आलोचना की गई थी। क्या किया गया था, इसको क्रिटिसाइज किया गया था। और क्या क्रिटिसाइज किया गया था ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी उच्च नैतिक आदर्श प्राप्त करने के लिए निचली आवश्यकताएं पूरी हुए बिना आवश्यकताओं की जरूरत हो जाती है। मतलब मैंने इसका मतलब समझाने का क्या है, चलिए वापस चलते हैं हम यहां पर, कहां पर, इस फिगर पर। इस फिगर पर क्या था, तो इस फिगर पर ध्यान रखिएगा, ये मेन बात यहां पर ये समझने की बात है। मैंने आपको बोला एक चीज कि जब तक आपकी पहली आवश्यकता यानी कि शारीरिक आवश्यकता कंप्लीट नहीं होती, जब तक आप और वाली आवश्यकताओं पर नहीं जा सकते। मतलब जब तक आपकी ये कंप्लीट नहीं होगी आप इसके ऊपर नहीं जाओगे, जब तक आपकी ये कंप्लीट नहीं होगी आप इसके ऊपर नहीं जाओगे, जब तक ये कंप्लीट नहीं होगी इसके ऊपर नहीं जाओगे, जब तक ये कंप्लीट नहीं होगी इसके ऊपर नहीं जाओगे। मैंने आपको ये समझाया, लेकिन इसकी कई लोगों ने क्रिटिसाइज, आलोचना भी कर दी। क्यों आलोचना कर दी? उन्होंने कहा कि निम्न आवश्यकताओं को पूरे हुए बिना, यानी कि सुरक्षा और शारीरिक पूरे हुए बिना भी कई व्यक्ति जो होते हैं वो उच्च वाले पर प्राप्त कर लेते हैं, उस पर पहुंच जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपकी, हमारी, हम सब की क्या माँ, माँ जो है एक ऐसा शब्द है जिसमें अगर ये आवश्यकता पूरी उत्पन्न भी नहीं हुई होगी ना, इसका एक परसेंट भी नहीं होगा ना, तो माँ अपने आप ही उच्च स्तर पर पहुंच जाएगी। कैसे? फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप देख देखा होगा आपकी तबीयत खराब होती है या फिर आप किसी भी प्रकार का कोई दुर्घटना हो जाती है, आप हॉस्पिटलाइज हो, तो माँ देखा होगा ना भूखे प्यासे आपकी क्या कर रही होती है, सेल्फ मदद कर रही होती है, सेवा कर रही होती है। कई बार उनकी खुद की नींद पूरी नहीं होती, शारीरिक आवश्यकता पूरी नहीं होती, लेकिन वो आपका ध्यान रख रही होती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मेरे को जब मलेरिया हो गया था, मुझे आज भी याद है, मेरे को उस समय मैं ट्वेल्थ में था, मुझे आज भी याद है, मुझको उस समय मैं ट्वेल्थ में था, ट्वेल्थ के बोर्ड के एग्जाम चलने ही वाले थे, दिसंबर के आसपास की बात है। मुझे क्या हो गया था, डेंगू हो गया था। तो उस समय मेरी माँ ने मेरे को हॉस्पिटल में देखने के लिए रोज आती थी मेरे लिए खाना लेकर, और साथ ही साथ में कपड़ों पर प्रेस करके, कपड़े चेंज वगैरह करके। तो जब हम पता चला मुझे बाद में, तो मैंने देखा कि कई बार जो है माँ भूखे प्यासे बस खाना बनाई और निकल आई, मतलब अपने आप को उन्होंने खा नहाया भी नहीं, धोया भी नहीं, सुरक्षा नहीं थी उनके, लेकिन वो फिर भी आ रही थी। तो वो क्या होता है, माँ अपने आप में ही क्या होती है, निचला आवश्यकता उत्पन्न हुए बिना, पूरा हुए बिना वो ऑटोमेटिकली उच्च स्तर पर आ जाती है। तो यही बात यहाँ पर की गई थी नर्स के बारे में। तो वही वाली बात मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया किस चीज़ के बारे में, माँ के बारे में। उनकी आवश्यकता पूरी हुए बिना ही वो क्या कर लेती हैं, उच्च आवश्यकताओं पर पहुंच जाती, यही इसकी आलोचना की गई थी। ओके, और साथ ही साथ में अभिप्रेरणा को ही आवश्यकता कह दिया जाता है, जो कि ऑलरेडी मैं आप सभी को बता चुका हूं। ठीक है।
ओके डियर, चार दिन में आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए, जो मैराथन क्लासेस चल रही हैं आप वो ले लीजिए, पोएट्री विद शिवानी जी, आपको वो बेस्ट रहेगा। जो आपके लास्ट में चल रही हैं ये मैराथन क्लासेस, आप इनको देखिएगा, ठीक है। सभी बच्चों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अगर किसी बच्चे को यहाँ तक कोई डाउट है तो पूछिए, नहीं तो आगे क्वेश्चनों पर चलते हैं। चलिए, सभी को समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, देखिए। पहला क्वेश्चन क्या बोल रखा है क्वेश्चन में कि एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया। इस खबर को डैश के आधार पर अच्छी तरीके से समझा जा सकता है। ध्यान रखिएगा क्या है, the news of a woman selling her children to obtain food may be understood best on the basis of. तो इन चारों में से किसके अनुसार आपको यह समझा जा सकता है कि उस महिला ने उस भोजन को प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया? तो इस हिसाब से इसका सही आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। बिल्कुल डियर, बहुत अच्छी बात है, सभी बच्चों को समझ में आ गया। बच्चे कह रहे हैं इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए बिल्कुल डियर, ये क्या है आपका, ये आपकी हिरेचल थ्योरी है, पदानुक्रमिक सिद्धांत है, जिसमें आपको पहला सिद्धांत जो था शारीरिक आवश्यकता, साइकोलॉजिकल नीड या फिजिकल नीड जो भी होती है आपकी, वो वो पहली स्टेज का आपका पूछा गया, लेकिन यहाँ पर पहला स्टेज नहीं था, आपको यहाँ पर पूरा का पूरा सिद्धांत का नाम ही दे दिया था। तो इसके अनुसार ये खबर को हम अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, क्योंकि उस महिला को भोजन की जरूरत थी तो वो पहले भोजन लेना चाहती थी, वो अपने बच्चे के बारे में नहीं सोच रही थी। जब उसका पेट भर जाएगा तब वो अपने बच्चे के बारे में सोचेगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। हालांकि यह स्पष्ट रूप से उनकी सुरक्षा आवश्यकताओं के उल्लंघन में था, कैप्टन विक्रम बत्रा अपने देश को बचाने के दौरान कारगिल युद्ध में मारे गए, संभवतः उन्हें डैश था या फिर थी। देखो आप सभी को पता है कैप्टन को कहीं पर भी युद्ध में जाने की, सामने खड़ा होने की कोई जरूरत नहीं होती है, वो पीछे से क्या देते हैं, निर्देश देते हैं। लेकिन इन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं करी, अपना लो मोह माया खत्म कर लिया और कारगिल युद्ध में जाकर लड़ने लगे और वहां पर उनको क्या हुआ, वह शहीद हो गए। तो इनमें से आप क्या बताओगे किस आवश्यकता के अंदर थे? तो बिल्कुल वो आत्मसिद्धि की आवश्यकता के अंदर थे। क्या थे? सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के अंदर। क्यों? क्योंकि यहां पर व्यक्ति के अंदर लोभ मोह माया समाप्त हो जाता है, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, बताइए जल्दी से सही आंसर क्या होगा।
मानव आवश्यकताओं का पदानुक्रम किसने दिया है, यानी कि जो हेरचल थ्योरी दी गई है वो किसने दी है वो आपको बताना है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, वो किसने दी है? अब्राहम मैस्लो ने दी है। ध्यान रखिएगा, इंग्लिश में इसका सेकंड ऑप्शन है, हिंदी में इसका थर्ड ऑप्शन है। उल्टा सीधा प्रिंट हो गया है, कोई बात नहीं, ध्यान रख दे दीजिए एक बार, इंग्लिश में सेकंड, हिंदी में थर्ड। ओके, बिल्कुल जो हिंदी में थर्ड लगा रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, जो इंग्लिश में सेकंड लगा रहे हैं वो भी बिल्कुल ठीक है, बस मिसप्रिंट हो गया, इस चीज को आप समझ लीजिए। बिल्कुल मैस्लो ने सबसे सही बात है, आंसर मैस्लो ने दिया है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी शब्दावली अभिप्रेरणा के साथ इस्तेमाल की जा सकती है? देखो यहां पर क्या बोला, interchangeable with the term motivation. Motivation के स्थान पर आप किस चीज को इस, इस, इस्तेमाल कर सकते हो? तो मैं आपको कई बार बोल चुका हूं, आवश्यकता को ही मोटिवेशन यानी कि नीड को ही मोटिवेशन, आवश्यकता को ही अभिप्रेरणा कहा जाता है। जब तक आपको किसी चीज की आवश्यकता नहीं होगी तब तक आप किसी प्रति के अभिप्रेरित नहीं होगे। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए जिस जिस बच्चों ने लगाया है बिल्कुल सही आंसर लगाया, बिल्कुल डियर। चलिए आई थिंक यहां तक आपको सभी बच्चों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। सर जी एक बार कोलबर्ग भी करा दीजिए। डियर मिर्जा जी आपको सारे के सारे थ्योरीज होंगी आज, सारी की सारी थ्योरीज होंगी, बस आप सीट बेल्ट बांध लीजिए अपनी और आराम से देखिए, ठीक है। चलिए सही क्वेश्चन है सभी बच्चों के, ओके। पहली थ्योरी सभी बच्चों को समझ में आ गई। अब चलते हैं एल्बर्ट बंडूरा की थ्योरी के ऊपर, जिसको क्या कहा जाता है, थ्योरी ऑफ सोशल डेवलपमेंट, सामाजिक विकास का सिद्धांत, ध्यान रखिएगा, या फिर इसको लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन भी कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए दोनों में से सबसे ज्यादा तो यही पूछा जाता है कि अवलोकन करके सीखना किसने कहा है, लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन किसने कहा है, तो ये हमारे एल्बर्ट बंडूरा जी ने कहा है, ठीक है। चलिए इसमें क्या-क्या बातें की गई थी सभी की सभी वन बाय वन समझते हैं। पहला, समाज के नियम, आदर्श एवं मानक के अनुसार स्वयं को या अपने आप को ढालना ही क्या कहलाता है, सामाजिक विकास कहलाता है। कहने का मतलब ये है कि आपकी जो भी सोसाइटी के नॉर्म्स है, रूल्स है, रेगुलेशंस है, उसी के प्रति आप अपने आप में क्या कर लेते हो, चेंज ले आते हो, मॉडिफिकेशन ले आते हो, आप अपने आप को उस अनुसार ढाल लेते हो, तो क्या कहलाता है आपका, सामाजिक विकास कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मैं कई बार बोल चुका हूं, जिस बच्चों को क्लियर नहीं दिखाई दे रहा वो राइट हैंड साइड में से तीन डॉट पर क्लिक करो और 480 पर अपनी क्वालिटी को कर लो, आपको क्लियर दिखाई देने लगेगा। यहां से वीडियो फुल एचडी में चल रही है। ओके, चलिए अब इसके मैंने आपको कई बार एक एग्जांपल देता हूं कि आपके सामने एक मोटा थुलथुला हाथी जैसा आदमी चल रहा है और आप उसको क्या बोल देते हो, ओए मोटे साइड हो, पूरा रास्ता घेर के खड़ा है, ऐसे बोल देते हो, या फिर बोलते हो हाथी के बच्चे साइड हो जा। तो आप अगर ऐसा कर रहे हो तो आप में समाज के नियम की आदर्श मानकों को नहीं मान रहे हो। ऐसा करोगे तो आपके प्रति क्या होगी, नकारात्मक व्यवहार होगी उस मोटे थुलथुले आदमी में, वो सोचेगा पता नहीं कैसे संस्कार मिले उसको। या फिर आप अपने फायदे के लिए समाज में किसी का भी हित नहीं देखते हो, आप अपना फायदा देखते हो, जो कि एक डायलॉग भी बहुत मशहूर है, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। अगर आपकी ऐसी सोच है तो सामाजिक के नियम के आदर्श और मानकों के अनुसार आपकी सोच नहीं है, आपके अंदर ये डेवलपमेंट नहीं हुई है। या फिर अगर मैं कई बार बोल चुका हूं, जैसे कि देखा होगा आपने कि एक बच्चे के घर पर उनके मेहमान आए और मेहमान जब आए तो बारिश में भीगे हुए आए थे और उसने, यानी कि आपकी मम्मी ने, आपके फादर ने आपके कुछ अपने उन्होंने कपड़े दे दिए और उन्होंने कहा आप चेंज कर लो, गीले हो नहीं तो जुकाम तबीयत वबीयत खराब हो जाएगी। और जब उस वो कपड़े वपड़े पहनकर चले गए, उसी कपड़े में सेम आपके बच्चे ने, जो छोटा है बच्चा अभी, उसने देख लिया तो उसी टाइम उसके वो कपड़े खुलवाने लग जाएगा बाजार में। क्यों? क्योंकि वो कहेगा ये मेरे मम्मा के कपड़े हैं, मेरे पापा के कपड़े हैं। क्यों? क्योंकि उस बच्चे के अंदर सामाजिक विकास अभी नहीं है, उस बच्चे को ये पता नहीं है कि अगर ये कपड़े अभी खोल देगा तो बेचारी की पप्पी पप्पी सेम सेम हो जाएगी। ठीक है, तो इस बात की जानकारी अभी बच्चे को नहीं है, तो सामाजिक विकास बच्चे के अंदर नहीं हुआ है। तो वही बात आ जाती है यहां पर। सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा बिल्कुल। चलिए बिल्कुल डियर, ये एमपी टेट में भी काम आएगा, टेंशन मत लीजिएगा। MP TET, REET exam, super TET, UP TET, D triple S B सब में काम आएगा। चलिए सभी बच्चों को समझ में आ गया। यहां पर मेन बात, इस बात को ध्यान रखिएगा, लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन किसने कहा है? एल्बर्ट बंडूरा जी ने कहा है। चलिए अब इसके बारे में कुछ आवश्यक शर्तें पढ़ लेते हैं जो उन्होंने दी थी। पहला, किसी भी बच्चे को सामाजिक नियमों का ज्ञान होना चाहिए। जैसे कि वो बच्चा जो है भरे बाजार में कपड़े उतरवा रहा था उस मेहमान के, उस बच्चे को उस सामाजिक नियम की जानकारी नहीं थी, उसको ये नहीं पता था कि बेचारे की अभी यहाँ पर क्या हो जाएगी, बेइज्जती हो जाएगी। ठीक है, तो उसको सोशल रूल्स के बारे में नहीं पता था। जिस बच्चे के अंदर ये विकास होगा उसको रूल्स पता होने चाहिए। और नियम के प्रति क्या होनी चाहिए, हमेशा सकारात्मक सोच होनी चाहिए, पॉजिटिव थिंक होनी चाहिए कि उसे नियम को अपनाना है, मानना है, अपने हित के लिए किसी दूसरे का क्या करना है, गलत नहीं करना है। ठीक है, तीसरा है सामाजिक नियमों को निभाने के लिए उसको हमेशा क्या करना है, तैयार रहना है, रेडी रहना है। ये नहीं कि छोड़ना यार कुछ नहीं होने वाला, ऐसी है, हम तो अपना काम करेंगे, बाकी हो कि ना हो। नियम को निभाने के लिए हमेशा उसको तैयार रहना पड़ेगा। जिसके प्रति अल्बर्ट बंडूरा जी ने दो प्रयोग किए थे, एक गुड़िया के साथ करा था और एक जोकर की तीन मिनट वीडियो चलाकर करी थी। जो कि जोकर की तीन मिनट वाली वीडियो थी वो ज्यादातर मेन है, तो उसी को आप समझिए, गुड़िया वाली इतनी मेन नहीं है। जोकर की वीडियो तीन रूम में चलाई थी, room A, room B and room C. तीन में एक जोकर वाली वीडियो चलाई गई जिसमें एक तीन मिनट की वीडियो थी। पहले वाले में जोकर जो था वो क्या कर रहा था, खेल रहा था टॉय के साथ। दूसरे में उसको काट रहा था, फाड़ रहा था, उठा उठा के पटक रहा था। और तीसरे में जोकर उसमें कुछ भी नहीं कर रहा था। एक बच्चे को ये वीडियो दिखाई गई तो जो बच्चा जोकर खेल रहा था उस वीडियो में, बच्चे ने भी वही करा, बच्चा भी खेल रहा था उसके साथ, मतलब पॉजिटिव बिहेवियर हुआ।
जिस बच्चे ने उसको देखा काटते हुए, उठा उठा के पटकते हुए, तो बच्चे ने भी सेम करा उस किसके साथ, उस डॉल के साथ, उस टॉय के साथ। तीसरा जो बच्चा देख रहा था उस जोकर ने उसके साथ कुछ नहीं करा, तो बच्चे ने भी कुछ नहीं करा, तो बच्चे में भी कैसा हो गया, न्यूट्रल बिहेवियर हो गया। कहने का मतलब यहां पर क्या कर रहा है, देखो ऑब्जर्वेशन करके सीख रहा है, इसलिए इन्होंने अपनी थ्योरी में क्या कहा था, लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन। जब बच्चे ने देखा खेलते हुए तो बच्चे भी खेल रहा था, काटते हुए देखा तो बच्चे ने भी काटा, कुछ नहीं कर रहा था तो बच्चे ने भी कुछ नहीं करा, इसलिए इसको लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन कहा एल्बर्ट बंडूरा जी ने। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। ठीक है डियर, क्लियर नहीं दिख रहा तो राइट हैंड साइड में तीन डॉट है ना, उसके ऊपर क्लिक करके अपनी क्वालिटी को 480 पर करो। हमारे यहाँ से वीडियो फुल एचडी में चल रही है, मुझे बिल्कुल साफ दिख रहा है, मैं भी यहाँ पर तो देख रहा हूँ ना आपके कमेंट वगैरह, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। आप एक बार वीडियो की क्वालिटी को बढ़ाओ, हमारे यहाँ से 1080 पर चलता है ये, ठीक है, 720 इसके बीच में भी होता है, 480 के बाद 720, 180, इन तीनों में से आप कुछ भी कर लो क्लियर दिखाई देगा आपको। <laughs> Thank you Kanchana Kumari ji. अरे डियर, व्यू से कुछ नहीं होता, व्यू की बात नहीं है, व्यू को छोड़ो, व्यू कम है तो क्या कर सकते हैं, बच्चे हमारे साथ कम जुड़े हुए हैं, उनके साथ ज़्यादा जुड़े हुए हैं, इसलिए उनकी ज़्यादातर वीडियोस, वीडियोस पे व्यूज़ आते हैं। हमारे कम जुड़े हुए हैं बच्चे तो कम आएंगे, हमारा अभी धीरे धीरे जब मिलियंस के सब्सक्राइबर होंगे तो हमारी भी अच्छी चीज़ें दिखाई देंगी। ठीक है, टेंशन किस बात की। चलिए इतना नहीं सोचना, धीरे धीरे देखो काम अच्छा करना है, काम हमें क्या करना है, अच्छा करना है, लोग अपने आप ही जुड़ते चलेंगे। कहते हैं ना कि बस काम अच्छा करो, लोग अपने साथ अपने आप ही जुड़ते चलेंगे आपके पास। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। लर्निंग बाय डूइंग डियर ध्यान रखिएगा किसने दिया था, जल्दी से बताइए, लर्निंग बाय डूइंग किसने दिया था, लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन किसने दिया वो तो मैंने बता दिया, लर्निंग बाय डूइंग किसने दिया वो बताइए, कौन बच्चा बताएगा मुझे। ठीक है, बिल्कुल एक बच्चे ने बोला ला सर लर्निंग बाय डूइंग किसने दिया है। <laughs> बिल्कुल, चलिए कौन सा बच्चा बताएगा लर्निंग बाय डूइंग किसने दिया है। चलिए एक बच्चे ने कहा नाम आया, बिल्कुल सही है, एल्बर्ट ने नहीं दिया डियर। चलिए चलिए चलिए, thank you Shivani ji. Dear ध्यान रखिएगा इस बात का, अभी जो मैंने बताया ध्यान रखिएगा। कहाँ गया पेन यार, एक तो कई बार ये पेन नहीं मिलता ना तो। चलिए ध्यान रखिएगा, यहां पर मैंने बोला लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन, ये किसने दिया है, Albert Bandura. Learning by doing वो किसने दिया, तो वो जॉन डूवी ने दिया है। यानी कि करके सीखना और अवलोकन करके सीखना, दोनों चीज ध्यान रखिएगा।
करके सीखना कहा गया है आपका, लर्निंग बाय डूइंग कहा गया है जॉन डूवी के द्वारा। किसने? जॉन डीवी के द्वारा। और अवलोकन करके सीखना कहा है एल्बर्ट बंडूरा ने। दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, दोनों को कंप्लीट मत करिएगा एक दूसरे के साथ, ठीक है। बिल्कुल जॉन डूवी ने दिया, बहुत अच्छी बात है। आगे चलते हैं, यहां तक समझ में आ गया। अब अगला पॉइंट है, इस सिद्धांत की जो शैक्षणिक योग्यताएं हैं, एजुकेशन इंप्लीकेशन है, वो क्या है, उस चीज को समझिए। पहला, इसमें जो बच्चा होता है अनुकरण करके और अवलोकन करके सीखता है। मैंने अभी आपको बोला, जब आप किसी चीज का अवलोकन कर रहे हो तो वहां पर उसकी कॉपी तो कर रहे हो ना आप, जैसे कि वो जोकर को देखकर आप कॉपी कर रहे थे, तो बच्चे का ध्यान रखिएगा, मॉडल या फिर मॉडलिंग के द्वारा सीखने के ऊपर किसने जोर दिया है, तो एल्बर्ट बंडूरा ने दिया है, ठीक है, मॉडल या मॉडलिंग के द्वारा। थॉर्नडाइक ने क्या दिया, डियर टेंशन मत लो, वीडियो के एंड तक जुड़े रहो। थॉर्नडाइक ने क्या दिया, कोलबर्ग ने क्या दिया, सब आपको पता चलेगा। एकदम से ही आप लोड करोगे ना तो टेंशन हो जाएगी आपको। एक बार वीडियो के एंड तक देखिए, आपको सब पता चलेगा कि थॉर्नडाइक ने क्या दिया। पहला पॉइंट यहां पर ध्यान रखिएगा, अनुकरण करके या अवलोकन करके, मॉडल्स के द्वारा या मॉडलिंग के द्वारा कौन सीखता है, और एल्बर्ट बंडूरा ने कहा बच्चे सीखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अप्रत्यक्ष पुनर्बलन। अब यह अप्रत्यक्ष पुनर्बलन क्या है, जब बच्चा किसी व्यक्ति को काम करते हुए देखता है तो उसको देखकर ही तो क्या हो रहा है, वो मोटिवेट हो रहा है, उसको देखकर ही क्या हो रहा है, वो उसके अंदर वो रीइंफोर्समेंट आ रहा है, लेकिन वो उसको देना नहीं चाहता कोई, वो अप्रत्यक्ष रूप में आ रहा है, इनफॉर्मल में आ रहा है, इनडायरेक्ट आ रहा है, डायरेक्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, अप्रत्यक्ष पुनर्बलन। जब हम खुद किसी को मोटिवेट करते हैं, जैसे कि मैं आपको मोटिवेट करूं तो प्रत्यक्ष है, आप किसी से हो जाओ, कोई आपको कर नहीं रहा है तो अप्रत्यक्ष है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, यहां पर आ जाते हैं स्टेप ऑफ मॉडलिंग या फिर ऑब्जर्वेशन। पूरे के पूरे थ्योरी में बस यही एक मेन पॉइंट है जहां से आपका क्वेश्चन बनता है। इसी चीज को समझाने के लिए अब तक मैंने आपको इतने सारे भाषण दे दिए, ठीक है। चलिए, अवलोकन करके सीखना क्या मतलब अवलोकन के चरण क्या होते हैं, तो ये चार चरण होते हैं। पहला अटेंशन, दूसरा रिटेंशन, तीसरा रिप्रोडक्शन और लास्ट आपका आता है मोटिवेशन। ये चार है आपके, धारण, स्मरण, पुनरावृत्ति और अभिप्रेरणा। ये चार है, इन चारों के चारों स्टेप्स को समझिए। देखिए, एक बच्चे को जोकर की तीन मिनट की वीडियो दिखाई दी, दी देखने के लिए दी गई, तो बच्चा क्या करा वहां पर, अटेंशन होकर धारण कर रहा है, ठीक है। धारण करेगा तो अपने मन में क्या कर लेगा, अपने मेमोरी में क्या कर लेगा, उसको स्मरण कर लेगा, याद कर लेगा। याद कर लेगा तो उसी प्रकार का व्यवहार वो कर कर दिखाएगा, यानी कि पुनरावर्ती हो रही है। और जब वो करके दिखा रहा है तो उसके प्रति क्या हो रहा है, वो अभिप्रेरित हो रहा है, ठीक है। जैसे कि गुड्डे को देखकर खेलना सीख गया, गुड्डे को जोकर को देखकर काटना सीख गया, जो, जोकर ने कुछ नहीं करा तो उसने भी कुछ नहीं करा, तो क्या हो रहा है, मोटिवेट हो रहा है। तो ये चार स्टेप्स होते हैं। डायरेक्टली आपसे पूछ लिया जाएगा कि स्टेप्स ऑफ मॉडलिंग या फिर ऑब्जर्वेशन के चरणों को क्रम में लगाइए या इनमें से कौन सा नहीं है। तो रिकैप्चुलाइजेशन एक सेम बिल्कुल एज इट इज का एज इट इज दिया जाता है, रिकैप्चुलाइजेशन दे दिया जाता है। तो रिकैप्चुलाइजेशन जो होता है वो अवलोकन के चरण नहीं होते हैं, केवल ये चार चरण होते हैं। सभी को समझ में आ गया, ठीक है।
बिल्कुल, thank you dear. <laughs> Aarti Verma कह रहे हैं good job sir, thank you thank you. चलिए इतना समझ में आ गया सभी बच्चों को, मुझे लगता है यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। किसी बच्चों को कोई दिक्कत है यहां तक पहले बताओ मुझे, समझ में आ गया? बिल्कुल रिकैप्चुलाइजेशन इसका नहीं होता है। इतना समझ में आया कि नहीं आया मुझे बताइए, फिर क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। बिल्कुल सीटेट का फेवरेट क्वेश्चन है ये। चलिए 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 चलिए, बहुत अच्छा है। तो चलिए अब चलते हैं इसके क्वेश्चंस के ऊपर कि क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है। तो जल्दी से बताइए कि सोशलाइजेशन मींस क्या होता है, समाजीकरण से क्या तात्पर्य है। इन चारों में से कौन सा आपका आंसर होगा, कौन सा आपका सही होगा, जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा। सर जी क्लियर नहीं दिख रहा है डियर जी, मैंने आपको बताया है राइट हैंड साइड में तीन डॉट है, उस तीन डॉट के ऊपर क्लिक करके अपनी क्वालिटी को 480 पर कर लीजिए, क्वालिटी बिल्कुल सही दिखाई देगा आपको। चलिए बच्चे कह रहे हैं option number C, option number C, option number C, बिल्कुल सही है, क्योंकि समाजीकरण का मतलब ही क्या है, समाज के साथ तालमेल बिठाना, वातावरण के अनुकूल होना या अपने आप के अंदर क्या लेना, एडजस्टमेंट ले आना या फिर उसके प्रति समायोजन हो जाना, तो यही आपका समाजीकरण होता है। किसी मोटे को देखकर यह नहीं बोलना हो सांड साइड हो, <laughs> ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर बताइए क्या है, निम्न में से किसको विद्यालय में समाजीकरण की विशिष्ट क्या बोल रखा है, अवस्था माना जाता है। तो इन चारों में से किसको समाजीकरण की एक विशिष्ट आवश्यकता क्या अवस्था माना जाता है, तो जल्दी से बताइए कौन सा यूनिक एज माना जाता है सोशलाइजेशन का इन स्कूल स्टेज। चार है, शैशवा, बाल, प्रौढ़ और किशोर अवस्था। तो कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा, फटाफट बताइए। <laughs> थैंक यू डियर आप सभी का। चलिए बच्चे कह रहे हैं बाल अवस्था, बिल्कुल डियर बाल अवस्था क्या है कि अपने आप में ही यूनिक है। चाइल्डहुड को मैंने आपको बोला था दो भाग में बटे होते हैं, पूर्व और उत्तर। पूर्व में बच्चे के अंदर समाजीकरण का विकास नहीं होता है और उत्तर में आकर बच्चे के अंदर समाजीकरण का विकास हो जाता है। तो ये अपने आप में ही क्या है, यूनिक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया। जो आपके स्टेजेस होते हैं मैंने उसमें अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, निम्न में से किसका मिलान उचित है? तो इन चारों में से किसका मिलान उचित है, कौन सा आपका करेक्टली मैच है, जल्दी से बताइए सही आंसर। चलिए जिस जिस बच्चे ने इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया है। सोशलाइजेशन जो होता है, सोशल जो होता है वो कैसा होता है, वातावरण के साथ होता है, हमारे आसपास की चीजों से होता है। बिल्कुल ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। सामाजिक विकास जो होता है वो वातावरण से होता है। ओके, इमोशनल भी जो होता है वो किससे होता है आपका, वातावरण या फिर आपकी किससे होता है, परिवार के साथ तालमेल बिठाकर, वो भी एक तरीके का वातावरण ही होता है। शारीरिक जो होता है वो कैसा होता है, हेरिडिटी से होता है, वातावरण से नहीं होता है, ठीक है। और संज्ञानात्मक किससे होता है, तो ये आपका हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट दोनों से होता है। आपका मैच्योरेशन यानी कि परिपक्वता की बात नहीं होती है यहाँ पर, ठीक है।
चलिए ऑप्शन नंबर ए जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, बताइए क्या है। डैश एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मानव शिशु समाज के सक्रिय सदस्य के रूप में निष्पादन करने के लिए आवश्यक कौशलों का अर्जन करना प्रारंभ करता है। तो कौन सा है जल्दी से बताइए इसका सही आंसर। परिपक्वता यानी कि मैचुरेशन, विकास डेवलपमेंट, समाजीकरण सोशलाइजेशन, सीखना यानी कि लर्निंग। कौन सा बच्चा बताएगा सही आंसर? चलिए थर्ड, बिल्कुल डियर, जब हम चैप्टर ही समाजीकरण पढ़ रहे थे, सोशलाइजेशन पढ़ रहे थे, तो वही तो इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। इसी के द्वारा बच्चा समाज के साथ क्या करता है, एक सक्रिय सदस्य बनता है। तो option number third is the right answer. सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा इतना। चलिए <laughs> you are best teacher in UP, thank you dear J S Verma ji. चलिए समझ में आ गया सभी बच्चों को, बहुत अच्छी बात है। अब चलते हैं अगली थ्योरी के ऊपर, जो कि क्या है, संज्ञानात्मक विकास। क्या है? संज्ञानात्मक विकास। तो सबसे पहला क्वेश्चन मुझे ये बताइए कि संज्ञानात्मक विकास किसने दिया है। चलिए ये देखता हूं मैं कितने बच्चों को क्वेश्चन आता है, संज्ञानात्मक विकास किसने दिया है। ध्यान रखिएगा, चीटिंग मत करिएगा, जो मैंने पूछा उसका आंसर फटाफट दीजिए। संज्ञानात्मक विकास, कॉग्निटिव डेवलपमेंट किसने दिया है, कौन से साइकोलॉजिस्ट ने दिया है? ओके, बच्चे कह रहे हैं सेकंड क्वेश्चन का डी क्यों नहीं होगा। सेकंड क्वेश्चन क्या था? किशोर अवस्था। किशोर अवस्था ध्यान रखिएगा, ये तूफान, तनाव और संघर्ष की आवश्यकता होती है, जो होती है समाजीकरण का विकास इससे पहले ही हो जाता है। समाजीकरण यहां नहीं होता, बाल अवस्था में ही हो जाता है। मेन समाजीकरण की बात करी गई थी, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, सभी बच्चे कह रहे हैं जीन पियाजे, जीन पियाजे, जीन पियाजे, बिल्कुल ठीक है डियर। जीन पियाजे के द्वारा कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कि संज्ञानात्मक विकास दिया गया था। चलिए कुछ शाब्दिक अर्थ होते हैं, पढ़ लेते हैं क्या है, पढ़ते हैं। देखिए, क्या एक तीन वर्ष का बालक चीजों को उसी प्रकार से समझेगा जैसे कि एक आठ वर्ष का बालक? जीन पियाजे ने इसी बात पर बल दिया था। और बच्चे संसार के बारे में अपनी समझ की रचना सक्रिय रूप से करते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। ये किसने कहा है? बच्चे संसार के बारे में अपनी समझ की रचना सक्रिय रूप से करते हैं। तो ये किसने कहा है? जीन पियाजे ने कहा है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, एज इट इज का एज इट इज पूछा जा सकता है। तो ये किसने कहा है आपका? जीन पियाजे ने कहा है, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा इन्होंने क्या कहा है कि एक तीन वर्ष का बच्चा चीजों को उसी प्रकार से समझेगा जिस प्रकार से एक आठ वर्ष का बच्चा समझेगा। सीधी सी बात है यार, तीन वर्ष का बच्चा और आठ वर्ष के बच्चे में कितना अंतर हो सकता है, नहीं समझ सकता उन चीजों को। तो जीन पियाजे ने इसी के ऊपर प्रयोग करा, किन के साथ मिलकर? अपनी पत्नी के साथ मिलकर और अपने तीन बच्चों के ऊपर। अब आप सभी को पता है साइंटिस्ट लोग क्या होते हैं, पागल ही होते हैं। तो मनोवैज्ञानिक भी एक तरीके के क्या होते हैं, पागल ही होते हैं। अपने बच्चे के ऊपर ही प्रयोग कर दिया। बताओ यार, अपने बच्चों के ऊपर कौन प्रयोग करता है? <laughs> तो उसने अपने पत्नी के साथ मिलकर अपने बच्चों पर ही प्रयोग कर दिया और उनके विकास का उन्होंने क्या करा, अध्ययन करा। अध्ययन करने के बाद उनको जो परिमाण मिले, उनको जो रिजल्ट मिला, उन्हीं के आधार पर उन्होंने क्या दे दिया, संज्ञानात्मक सिद्धांत दे दिया, यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट दे दिया। ओके, यहां से आपको कुछ चीज नहीं निकली, बस इतना निकला कि बच्चे संसार के बारे में अपनी समझ की रचना सक्रिय रूप से करते हैं, एक्टिव होकर करते हैं। ये किसने कहा है? तो ये हमारे जीन पियाजे जी ने कहा है। बस एक बात यहां से इतनी निकली। दूसरा, संज्ञानात्मक विकास कॉग्निटिव डेवलपमेंट किसने दिया है? तो जीन पियाजे ने दिया है। तीसरी बात ये निकली, ठीक है। अब बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण संप्रत्यय की, यानी कि इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की, ठीक है। तो इसके ऊपर क्या कहा गया है, ये इन्होंने किन किन बातों के ऊपर ध्यान दिया था। तो पहले हम थ्योरी को समझेंगे, फिर उसकी स्टेजेस को समझेंगे। इन्होंने दो चीज दी है, ध्यान रखिएगा, पहले थ्योरी और फिर इन्होंने क्या दी है, उसकी स्टेजेस दी है। और साथ ही साथ में जीन पियाजे जी ने नैतिक विकास भी दिया है, लेकिन हम नैतिक विकास को नहीं पढ़ेंगे, ध्यान रखिएगा। इन्होंने नैतिक विकास भी दिया, लेकिन नैतिक विकास को हम नहीं पढ़ेंगे, बस इतना ध्यान रखिएगा। जीन पियाजे ने मॉरल थ्योरी भी दी है, नैतिक विकास भी दिया है, ठीक है। सर आप जेंडर बाइज कर रहे हैं, डियर मैं क्यों जेंडर बाइज करूंगा, मैं कभी भी जेंडर बाइज नहीं करता, मैं लड़का लड़की दोनों को इक्वल मौके देता हूं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। चार चरण हैं वो ठीक है, लेकिन आगे पढ़ेंगे उनके बारे में। लेकिन ये जो पहले पांच चरण है पहले वो समझ लेते हैं जो महत्वपूर्ण संप्रत्यय दिए गए थे। पहला संप्रत्यय क्या था? मानसिक संरचना, मेंटल स्ट्रक्चर। ध्यान रखिएगा, ये कहीं पर भी देख लो, आपको मेंटल स्ट्रक्चर कोई नहीं पढ़ाता, डायरेक्टली स्कीमा से पढ़ाना शुरू कर देते हैं। पहला जो होता है वो मानसिक संरचना होती है, मेंटल स्ट्रक्चर होता है। आपको डिटेल में पढ़ा रहा हूं, सारी की सारी चीजों को अच्छी तरीके से समझिएगा, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ओके। बिल्कुल कोलबर्ग ने नैतिक विकास दिया, लेकिन उस उनसे पहले जीन पियाजे ने दिया था, ठीक है, उनसे पहले जीन पियाजे ने दिया था और जीन पियाजे के आधार पर ही नैतिक विकास कोलबर्ग ने दिया है। चलिए छोड़िए उस चीज को, आगे चलते हैं। मेन इनकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, संज्ञानात्मक विकास है। पहला आ जाता है आपका मानसिक संरचना, मेंटल स्ट्रक्चर। ये क्या होता है? तो जन्म के बाद जो कुछ भी व्यक्ति देखता है, सुनता है, समझता है, उसकी उसकी मानसिक संरचना बनती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में जन्म के बाद आप क्या देखते हो? मनुष्य को देखते हो, आपके अपनी मम्मा को देखते हो, पापा को देखते हो कि किस प्रकार से दिखाई देते हैं। आप अपने आप को तो देख नहीं सकते जब तक आपको शीशा नहीं दिखाई दिया जाएगा, ओके। तो ध्यान रखिएगा इस बात को कि पहले जो मनुष्य जब जमीन धरती पे आता है तो आसपास की चीजों को जैसे वो देखता है, सुनता है, समझता है, उसी के अनुसार वो अपने मन में धारण कर लेता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप कोई नई चीज देखते हो तो आप उसको घूर घूर के देखने लग जाते हो, ओए होए कैसी है, अब यार मतलब क्या है वो चीज समझने की कोशिश कर रहे होते हो। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मैं जब मैं छोटा था तो मैं अपने ना ताऊ के लड़के के साथ स्कूल जाया करता था और मैं पहली बार गांव से शहर आया था और शहर में आकर आप सभी को पता है नई नई चीज़ें सीखने को मिलती है। तो जैसे ही मैं यहाँ पर आया तो स्कूल जाते समय मैं हर चीज़ को यूं यूं देखता हुआ चलता था और मेरा ताऊ का लड़का पीछे से मुझे मारता रहता था कि चलना देर हो रही है, चलना देर हो रही है। अब मुझे देर का तो कोई मतलब ही नहीं था, क्यों? क्योंकि मैं आसपास की सारी चीज़ों को देख रहा था कि आखिर होता क्या यार, वो चीज़ हमने कभी देखी नहीं थी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जन्म के बाद व्यक्ति जो भी देखता है, सुनता है, समझता है, उससे उसकी मानसिक संरचना बनती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में एक वाटर बोतल ऐसी होती है, कोई अलग प्रकार की शेप देखोगे तो उस प्रकार की देखने लग जाओगे, <laughs> तो अलग अलग चीजें होती है, ठीक है।
बिल्कुल, तो ये क्या होगी आपकी पहली स्टेज होगी मेंटल स्ट्रक्चर, मानसिक संरचना। आप जिस चीज को, जैसे कि ये पेन है, इस पेन को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा पेन इस प्रकार का होता है, तो आपकी मानसिक संरचना बन गई उस चीज से, ठीक है। दूसरा हो जाता है आपका स्कीमा। ध्यान रखिएगा, स्कीमा का नाम ही मेंटल स्ट्रक्चर है, यानी कि मानसिक संरचना है। मानसिक संरचना का नाम ही मेंटल स्ट्रक्चर है। आपको डायरेक्टली क्वेश्चन दे दिया जाएगा कि निम्नलिखित में से कभी-कभी स्कीमा को एक और नाम से बोल दिया जाता है, उसको क्या कहा जाता है, तो मानसिक संरचना ही बोला जाता है। क्यों? क्योंकि मानसिक संरचना के आधार पर किया गया व्यवहार स्कीमा कहलाता है। यानी कि जो भी आपने देखा, सुना, समझा, उसके अनुसार आपने जो बिहेव किया, जो आपने व्यवहार किया, वो आपका क्या कहलाया, स्कीमा कहलाया। ओके, इसलिए कहा गया कि स्कीमा को ही मानसिक संरचना बोल दिया जाता है, मानसिक संरचना को ही स्कीमा बोल दिया जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस बिंदु को, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तीसरा, अनुकूलन या फिर आत्मसातीकरण या फिर इसको एसिमिलेशन। ये तीनों के तीनों नाम ध्यान रखने आपको। आत्मसातीकरण या अनुकूलन, ज्यादातर आपको आत्मसातीकरण देखने को मिलेगा या फिर इंग्लिश में एसिमिलेशन देखने को मिलेगा। अब ये क्या होता है, तो जब व्यक्ति ने ज्ञान को अपनी मानसिक संरचना के आधार पर ग्रहण करता है, उसमें कोई सुधार नहीं करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, आत्मसातीकरण, अनुकूलन या फिर एसिमिलेशन कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपको सिखाया गया कि टू प्लस में टू, फॉर एग्जाम्पल के रूप में जब आप बच्चे थे तो बच्चों में आप में सिखाया गया कि टू ऐसे खींचो, टू ऐसे खींचो और गिनो एक दो तीन चार, और आपने लिख दिया चार, ऐसे करके आपको प्लस करना सिखाया और आप इसी तरीके से प्लस कर रहे हो, तो आपके सीखे हुए ज्ञान में आपने क्या करा, कोई सुधार नहीं करा। डायरेक्टली आप ऐसे भी तो गिन सकते हो, एक दो तीन चार, उंगलियों पे भी तो गिन सकते हो, लेकिन आपको ऐसे सिखाया गया, आपने ऐसे ही सीख लिया। मतलब जो भी चीज आपको जैसे सिखाई जाएगी एज इट इज की एज इट इज आप सीख लोगे, उसमें कोई भी चेंज नहीं लाओगे, तो वो क्या कहलाएगा आपका, अनुकूलन यानी कि एसिमिलेशन कहलाएगा। ओके, डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा आपसे कि सीखे हुए ज्ञान में कोई सुधार ना करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, तो आत्मसातीकरण कहा जाता है। ओके, और सीखने की प्रक्रिया में जब आप सुधार कर लेते हो उसको क्या कहा जाता है, तो समायोजन कहा जाता है, यानी कि एकोमोडेशन कहा जाता है। वही बात है, बस उसका थोड़ा सा चेंज हो गया कि जब व्यक्ति ने ज्ञान को प्राप्त करते समय अपनी मानसिक संरचना में परिवर्तन करता है या फिर सुधार करता है तो उसे हम समायोजन कहते हैं। ध्यान रखिएगा, आप अपने मेंटल स्ट्रक्चर में इंप्रूव कर रहे हो या फिर अपने नॉलेज में आप क्या कर रहे हो, मॉडिफिकेशन कर रहे हो, तो वो क्या कहलाएगा आपका, वो कहलाएगा समाविष्टीकरण, समायोजन या एकोमोडेशन। फॉर एग्जाम्पल के रूप में one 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 plus करना है तो वन टू थ्री फोर, कितना हो गया फोर। जरूरी थोड़ी है आपको ऐसे ही करना, आप उंगलियों पे कर लो वन टू थ्री फोर, नहीं तो मेरे जैसे कोई चालाक बच्चा होगा तो क्या करेगा, कैलकुलेटर निकाल के दो प्लस दो कर लेगा, कितना हो गया फोर। तो क्या कर लिया आपने, सुधार कर लिया। तो आप अपनी प्रक्रिया के अंदर जब सुधार करते हो, जो चीज आपको सिखाई गई है टू कॉपी उसका नहीं करते हो, अपने तरीके से करते हो, तो क्या कराएगा वो आपका एकोमोडेशन कहलाएगा। डायरेक्टली आपका ये पूछ लिया जाएगा कि मानसिक संरचना में परिवर्तन करना या सुधार करना क्या कहलाता है, तो वो एकोमोडेशन कहलाता है, समाविष्टीकरण कहलाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक है। अब चलते हैं लास्ट पॉइंट पर, इक्विलिब्रेशन यानी कि समय धारणा। अब ये क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा, चलिए ध्यान रखिएगा इस बात को कि जब बच्चे का मानसिक संतुलन अस्थिर हो जाता है, जिसे दूर करने के लिए या तो व्यक्ति अनुकूलन काम करता है या समायोजन काम करता है। करने से पहले निर्णय लेने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, समय धारण कहलाता है। तो ध्यान रखिएगा क्या बोला मैंने आपका, आपको आपको क्या दिया गया, टू प्लस टू करने के लिए दिया गया। क्या किया गया, टू प्लस टू करने के दिया, लिए दिया गया। आप या तो इसको इस प्रकार से करोगे या फिर इसको अपने फिंगर पर, उंगलियों पर करोगे। तो जिस पर भी आपको करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, या तो आप इस पर करोगे या फिर इस पर करोगे। आप इन दोनों पर आपका जो माइंड में चल रहा होता है, यार मैं ऐसे करूं कि ऐसे करूं, जब आप इसके बीच में रहते हो, सोच रहे होते हो यार मैं इसकी तरफ जाऊं या फिर मैं इसकी तरफ जाऊं, तो इन दोनों के बीच में जब आप रहते हो तो उसी को क्या कहा जाता है, समय धारणा कहता है। ओके, यानी कि आपको सीखे हुए ज्ञान में चेंज लाना है कि नहीं लाना है, इन दोनों के बीच में आप जब सोच रहे होते हो तो वो इक्विलिब्रेशन कहलाता है। ओके, सभी बच्चों को समझ में आ गई ये बिंदु? नहीं आया तो पूछ लीजिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट यहां पर तीन पॉइंट निकले। क्या निकले? पहला, स्कीमा को एक और नाम से जाना जाता है मेंटल स्ट्रक्चर, मेंटल स्ट्रक्चर को एक और नाम से जाना जाता है स्कीमा। पहला क्वेश्चन, किए हुए काम में कोई सुधार नहीं करना, कोई परिवर्तन क्या कहलाता है, नहीं करना, एसिमिलेशन। किए हुए काम में कोई परिवर्तन करना, सुधार लाना क्या कहलाता है, एकोमोडेशन। किए किए हुए काम में या सुधार लाना है कि नहीं लाना है, सोचने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, इक्विलिब्रेशन। ओके, समझ में आया सभी बच्चों को? बच्चे कह रहे हैं सर पीडीएफ दे दीजिएगा। बिल्कुल डियर, पीडीएफ दे दिया जाएगा। और बताइए क्या कर सकते हैं आपके लिए। बच्चे कह रहे हैं सीटेट का प्रीवियस ईयर पेपर करवा दीजिए। बिल्कुल डियर करवा देंगे, क्या टेंशन किस बात की। सर स्कीमा रिपीट कर दीजिए। चलिए स्कीमा रिपीट कर देते हैं। देखिए एक बच्चे ने पूछा स्कीमा क्या होता है। देखिए स्कीमा मैंने आपको ये बोला कि आप जो भी देख रहे थे, सुन रहे थे, समझ रहे थे, तो वो क्या कहलाता था आपका मानसिक संरचना। अब उसके अनुसार पर आपने जो भी सुना, समझा या फिर उस चीज को देखा, उसके अनुसार आपने व्यवहार किया, वो क्या कहलाया, इस आपका स्कीमा कहलाया। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने देखा कि एक पेन है ना जो इस प्रकार का होता है, कैसा होता है, इस प्रकार का होता है। ये क्या हो गया आपने, ये आपने देखकर बना लिया अपनी क्या, मेंटल स्ट्रक्चर। अब अगली बार जब भी आप पेन लेने के लिए दुकान पे जाओगे तो आपको जब वो पेन देगा तो आपको पता चल जाएगा पेन इस प्रकार का, यानी कि आपने व्यवहार किया तो आपको जब भी वो पेन लेने जाओगे तो आपको पता है पेन किस प्रकार का दिखता है, आप उस प्रकार का पेन लेकर निकल कर आ जाओगे। या फिर कई बार आपने देखा होगा ना, आपको कोई स्पेशल पेन चाहिए होता है तो स्पेशल पेन लेने के लिए आप ढूंढ रहे होते हो, तो जिस प्रकार का पेन चाहिए होगा आपको पता है वो कैसा दिखता है, तो वो क्या कहलाएगा, स्कीमा कहलाएगा। बस सिंपल सी बात।
सर सीटेट करवाने के बाद आप भी शादी कर <laughs> अरे वाह शाबाश सतीश भाई मेरे, फंसा दे तो मुझे, हैं। चलिए सभी बात समझ गए इस बात को, पांचों के पांचों। ये बताओ समझ में आया कि नहीं आया, पहले आप मुझे ये बताइए। बिल्कुल डियर प्रीवियस ईयर पेपर करवा देंगे, टेंशन ना लीजिए। और बताओ पीडीएफ कौन से चैनल पर मिलेगा डियर? वो टेलीग्राम पर मिलेगा। कहां पर मिलेगा? टेलीग्राम पर। सीटेट में कोई हेल्थ सर्टिफिकेट नहीं बनवाना, एक आपको फॉर्म दिया गया है सेल्फ डिक्लेरेशन का, वो भरकर ले जाना है आपको, ठीक है। चलिए सभी बच्चों को समझ में आ गया, तो चलिए आप चलते हैं इसकी स्टेजेस के ऊपर। अब ध्यान रखिएगा जो इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण संप्रत्य दिए थे जीन पियाजे ने, उसके बाद उन्होंने अपने स्टेजेस भी दिए थे, यानी कि स्टेजेस ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट कितने दिए थे, तो चार प्रकार के दिए थे, जन्म से लेकर किशोर अवस्था तक। चारों के चारों पढ़ेंगे, एक एक करके पढ़ेंगे। पहला आपका सेंसरी मोटर यानी कि संवेदी गामक। अब ये क्या होता है, तो इसकी एज ध्यान रखिएगा, जन्म से लेकर दो वर्ष। पहला बात सम पूछा जाए संवेदी गामक अवस्था की उम्र कितनी होती है, एजेस क्या होती है, तो जन्म से लेकर दो वर्ष तक होती है सेंसरी मोटर स्टेज की। अब यहां पर देखो क्या बोल रखा है, संवेदी गामक सेंसर, यानी कि जो आपके सेंसेस हैं उनके द्वारा, यानी कि आप जब अपने सेंसेस के द्वारा ज्ञान को अर्जन कर रहे होते हो तो वो क्या कहलाता है, संवेदी गामक कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में ज्ञान का आधार उसकी संवेदनाएं होती हैं। क्या होती है? उनके सेंसेस होते हैं, चाहे वो देखना हो, सुनना हो, छूना हो, निगलना हो, इस प्रकार की चीजें। तो इस सारे के सारा जो हमारा ज्ञान होगा वो क्या होंगे, हमारे सेंसेस होंगी, हमारी संवेदनाएं होंगी। जन्म से लेकर दो वर्ष का बच्चा होता ही क्या है, छोटा सा तो होता ही है बच्चा। नेक्स्ट है अनुकरण की प्रवृत्ति होती है। क्या होती है बच्चे के अंदर? कॉपी करने की प्रवृत्ति होती है, जो बच्चा देखता है उसी प्रकार से करने की कोशिश कर रहा होता है। साथ ही साथ में शारीरिक गति के द्वारा सीखता है। कैसे? आपने देखा होगा बच्चा जो है इस उम्र में हाथ पांव बहुत मार रहा होता है, हर चीज को है ना फिजिकल एक्टिविटी करके देख रहा होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा बच्चा यहां पर कैसा होता है, मोटर एक्टिव होता है, यानी कि शारीरिक गति के द्वारा सारी चीजों को सीख रहा होता है। देखा होगा ना हाथ पांव कितनी जोर जोर से मारता है, लिटा दोगे तो भी उसके पांव ऐसे चलते रहेंगे जैसे साइकिल चला रहा हो, ठीक है। नेक्स्ट है वस्तु स्थायित्व का ज्ञान नहीं होता है यहाँ पर। तो निम्नलिखित में से आपको पूछा जाए कि निम्नलिखित में से वह अवस्था कौन सी है जिसमें बच्चे के अंदर वस्तु स्थायित्व का ज्ञान देखने को मिलता है, तो ध्यान रखिएगा संवेदी गामक है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यही है कि बच्चे के अंदर वस्तु स्थायित्व का ज्ञान नहीं होता है। क्या होता है? वस्तु स्थायित्व का ज्ञान नहीं होता है। टेलीग्राम का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाकर आप ज्वाइन हो जाइए वहां पर, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखिएगा लैक ऑफ ऑब्जेक्ट परमानेंस, यानी कि देखा होगा आपने बच्चे किसी चीज को लेने की जिद कर रहे होते हैं तो आप क्या बोलते हो, ऐसे पीछे ले जाओगे और बोलोगे छू हाउ ले गया, या पता नहीं गायब हो गया, या पंछी ले गया, ऐसे बोलते हो ना। तो वहां पर बच्चे के आंखों के सामने से कोई चीज गायब हो जाती है तो बच्चा उसके बारे में क्या कर जाता है, भूल जाता है। जब तक उसकी आंखों के सामने वो चीज है तो है, और उसके आंखों के सामने से चीज वो गायब हो गई तो वो सोचता है वो चीज है ही नहीं। तो उसी को हम क्या कहते हैं, वस्तु स्थायित्व का ज्ञान कहते हैं, लैक ऑफ ऑब्जेक्ट परमानेंस कहते हैं। यही आपका सबसे मेन इंपॉर्टेंट है। ओके, बिल्कुल डियर सही कह रहे हो, पागल बनाते हैं हम बच्चे को, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, समझ में आ गया। पहला था आपका संवेदीगामक अवस्था, जिसमें सारी की सारी सेंसेस के द्वारा बच्चा ज्ञान ले रहा होता है जन्म से दो वर्ष तक। दूसरी स्टेज आ जाती है आपकी पूर्व संकीर्णात्मक अवस्था। अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन यहां से बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन, उम्र कितनी है, तो दो वर्ष से लेकर सात वर्ष है, जिसको दो भागों में बांटा गया है। पहला आपका पूर्व प्रत्यात्मक अवस्था, जिसको दो वर्ष से चार वर्ष में बांटा गया है, और दूसरा आपका अतः प्रत्यय अवस्था, जिसको चार वर्ष से सात वर्ष में बांटा गया है। ये दो उम्र है, ध्यान रखिएगा। पहला आपका दो से चार और दूसरा आपका चार से सात, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये दोनों की दोनों स्टेजेस इसी के अंदर आती हैं। अब इसके अंदर बच्चे के अंदर किस किस चीज का ज्ञान नहीं होता? पहला, बालक अधिक प्रश्न पूछता है। इस उम्र में जो होगा ना, वो बच्चा क्या करेगा, क्वेश्चन होगी धड़ी लगा देगा, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए, अपने बारे में या चीजों के बारे में जानने में बहुत उसमें क्या होती है, वो ज्यादातर क्यूरियोसिटी होती है। आप उनसे देख लोगे ना, बहस नहीं कर सकते हो, कोई भी चीज लेकर वो पूछ लेगा। जैसे कि मैं अपनी क्लास में एक एग्जाम्पल जरूर बताता हूं कि मैं एक बार जा रहा था मेट्रो में, तो मेट्रो में एक बच्चा इसी उम्र के आसपास था और उस बच्चे ने अपनी माँ से क्वेश्चन करने शुरू कर दिए, मम्मा ये जो आवाज आ रही है कौन आंटी बोल रही है? बेटा वो बोलता है बेटा एक आंटी है वो बोलती रहती है। क्यों बोल रही है? बच्चे ये दरवाजे से खतरा है, इससे दूर रहने के लिए, कोई ट्रेन ना छूट जाए, इस चीज के लिए। ओके मम्मा, फिर ट्रेन छूट क्यों जाती है लोगों की? तो मतलब क्वेश्चन के क्वेश्चन धड़ी लगा देता है बच्चे। तो यहां पर आकर बच्चा क्या करता है, प्रश्न ज्यादा पूछता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल डियर, सैनिटाइज लेकर जाना, टेंशन मत लीजिएगा क्या लेकर जाना है क्या लेकर नहीं जाना। तीस तारीख को एक वीडियो अपलोड करी जाएगी आपके लिए, आप बारह बजे जुड़ जाइएगा। तीस तारीख को हम कोई क्लास नहीं लेंगे, तीस तारीख को बिल्कुल रिलैक्स माइंड रहना है आपको, कोई क्लास नहीं लेनी आपको। अगर आपको अपना मन है तो लीजिए, लेकिन मेरा जो सजेशन होगा ये होगा कि आपने पहले जो तैयारी कर रखी है कर लो अच्छी तरीके से। तीस तारीख को एक इंपॉर्टेंट वीडियो डाली जाएगी आपके लिए, आप सभी जुड़िएगा, आपसे बातचीत करी जाएगी कैसी तैयारी चली और कैसी तैयारी नहीं चली। बाकी इकतीस को तो आंसर की आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। चलिए, तो बच्चा यहाँ क्या करता है, अधिक प्रश्न पूछता है। साथ ही साथ में बच्चे के अंदर जीवनवाद की भावना होती है। अब ये क्या होता है, तो देखा होगा ना आपने बच्चों को बोलते हो सात बजे के बाद बच्चा बाहर मत जाओ, आपको डर लगा रहता है बच्चा कहीं गुम ना हो जाए। इस चीज से बचने के लिए आप बच्चा प्रश्न अधिक पूछ लेगा, तो उस चीज से बचने के लिए आप क्या बोल देते हो कि बेटा बाहर मत जा, हाउ पकड़ लेगा। अब बच्चा हाउ का नाम सुन के पता नहीं डर जाता है, पता नहीं कौन है ये हाउ, कैसा दिखेगा कैसा नहीं दिखेगा। बच्चा बाहर जाना क्या कर देता है, बंद कर देता है। तो वो क्या होता है, वहां पर हाउ पकड़ लेगा। तो पीछे से बच्चे का जवाब क्या आता है, मम्मा मम्मा मेरी साइकिल भी बाहर खड़ी है, उसको भी अंदर ले आओ ना, नहीं तो उसको भी हाउ पकड़ लेगा। क्या कर लेगा, हाउ पकड़ लेगा, ठीक है।
ठीक है, तो बच्चे में क्या होगी, साइकिल में भी जीवनवाद की, वो ये सोच रहा है कि साइकिल को भी डर लग रहा है उसकी तरह, तो बच्चा साइकिल को भी कमरे में ले आता है अपने या घर में ले आता है। तो ये क्या होती है, जीवनवाद की भावना होती है। नॉन लिविंग थिंग में भी बच्चा क्या सोच रहा होता है, जान होती है। ठीक है, बिल्कुल फ्री माइंड, एकदम टेंशन फ्री रहो तीस तारीख को। तो इस तारीख को केवल बस हम ट्रिक के बारे में बात करेंगे, कैसे पेपर अटेंड करना है, कैसे नहीं करना, क्या लेके जाना है, क्या नहीं करना है। चलिए सभी बच्चों को पता चल गया ये सारी बातें। नेक्स्ट चलते हैं आपका अंतःप्रत्यय अवस्था। इसमें क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा, इसके अंदर बच्चे के अंदर विकेंद्रीकरण, पलटन, संरक्षण, डिसेंट्रलाइजेशन, रिवर्सिबिलिटी एंड कंजर्वेशन, इन चीजों का ज्ञान नहीं होता है। अब ये तीनों की तीनों चीज क्या होती है समझिए। विकेंद्रीकरण, ये विकेंद्रीकरण क्या होता है, तो विकेंद्रीकरण डिसेंट्रलाइजेशन, आपको एक इमेज दे रखी है मैंने साथ में, ये इमेज, इसको देखिए। बच्चे के हाथ में जो है एक लंबा गिलास है, एक चौड़ा गिलास है, उसके अंदर पानी भरा हुआ है। बच्चे से जब पूछा गया कि बेटा किस गिलास में ज्यादा पानी है, तो बच्चे ने देखा इस गिलास में ऊपर तक पानी भरा हुआ है। हम बच्चे ने बोला मैम इसमें पानी ज्यादा है, और था वैसे एक्चुअल किसमें पानी, इसमें। क्यों? ये भले छोटा है लेकिन चौड़ा गिलास बहुत था, पानी इसमें बहुत ज्यादा आ रहा था, या फिर जूस बहुत ज्यादा आ रहा था। क्वेश्चन आपका जूस से ही बनता है अधिकतर, ठीक है। तो यहां पर बच्चे ने जवाब क्या दिया, इस वाले गिलास में ज्यादा पानी है। क्यों? क्योंकि बच्चा जो सोचता है वो हाइट के अनुसार सोचता है। जिस चीज की हाइट ज्यादा होगी बच्चा सोचेगा उस चीज में ज्यादा चीज आती है। ओके, देखा होगा ना, एक बच्चे को जूस दिया पानी पीने के लिए, तो बच्चे ने कहा कि मैं कांच के गिलास में नहीं पीऊंगा, स्टील के गिलास में पीऊंगा। और जब उसको स्टील के गिलास में दिया गया तो कहा, उसने कहा मैं नहीं पी रहा। क्यों? क्योंकि कांच का गिलास बड़ा था और स्टील का गिलास छोटा था। उसने सोचा मुझे जूस कम मिला है इसलिए मैं ले नहीं रहा। तो उसके बच्चे में क्या ज्ञान नहीं था, विकेंद्रीकरण का ज्ञान नहीं था, डिसेंट्रलाइजेशन का ज्ञान नहीं था। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे बात करें पलटन का, रिवर्सिबिलिटी का। कहने का मतलब है बच्चे को अगर आप गिनती सुनाने के लिए बोलोगे एक से लेकर सौ तक तो वो सुना देगा। अब बच्चे से बोलोगे कि सौ से लेकर एक तक की गिनती यानी कि उल्टी गिनती सुना, तो बच्चा कहेगा अरे ये भी होता है क्या, बच्चे को पता ही नहीं। बच्चा उल्टी गिनती सुना ही नहीं पाएगा। सौ, निन्यानवे, अंठानवे, सत्तानवे, छियानवे, पंचानवे ऐसे करेगा। ऐसे करने की जगह बच्चा क्या बोलेगा, मम्मा सौ, नाइन्टी नाइन, कई बार 94 बोल देगा, कई बार 91 बोल देगा। तो बच्चा उस चीज को उल्टा नहीं कर पाता। मतलब सीधी चीज तो बता देगा लेकिन उल्टा चीज बताने के लिए बोलोगे तो बच्चा नहीं बता पाएगा। ओके, यानी किसी चीज को सीधा कर देना लेकिन उल्टा नहीं कर पाना। फॉर और नेक्स्ट आपका संरक्षण। अब संरक्षण क्या होता है, किसी भी चीज को देखा, सुना, करा और उस ज्ञान को अपने माइंड के अंदर संरक्षण करके रखना, सेव करके रखना, बच्चे यहां पर नहीं कर पाते। देखा होगा ना, बच्चे जल्दी जल्दी चीजों को भूल जाते हैं, तो वही संरक्षण कहलाता है। ठीक है, अगर वो भूलेगा नहीं तो वो उसको पता चल जाता है कि इस गिलास में कम पानी है ज्यादा है, इस गिलास में कम पानी है कि ज्यादा है। तो इस बच्चे को, बच्चे के अंदर ये ज्ञान नहीं होता है। तो इन चीजों को ध्यान रखिएगा। ठीक है, बच्चे कह रहे हैं कि सर वस्तु स्थायित्व ज्ञान पहली स्टेज में 18 से 24 महीने में। डियर ध्यान रखिएगा, जो कहा जाता है एनसीईआरटी के हिसाब से वो एनसीईआरटी में 18 से 14 महीने आपका कहीं नहीं बोल रखा। डायरेक्टली एनसीईआरटी में यह कहा गया है कि बच्चे में जो वस्तु स्थायित्व ज्ञान होता है वो 8 महीने या फिर 9 महीने तक का नहीं होता है। ध्यान रखिएगा 9 महीने नहीं होता है, लेकिन 9 महीने के बाद बच्चे के अंदर वस्तु स्थायित्व ज्ञान आ जाता है। लेकिन इसको रखा गया है संवेदीगामक अवस्था में, ओके, इसलिए हम ध्यान रखिएगा इस चीज को मानकर चलते हैं कि बच्चे के अंदर वस्तु स्थायित्व का ज्ञान कब तक नहीं होता, वो संवेदीगामक अवस्था में नहीं होता, ठीक है, 0 से लेकर 2 वर्ष तक नहीं होता। इस चीज को ध्यान रखिएगा। 18 से 24 कह रहे हो ना आप, वो आगे चलेंगे, यहां पर ध्यान रखिएगा इन सारी की सारी चीजों का ज्ञान नहीं होता है बच्चे में, और वस्तु स्थायित्व ज्ञान जो होता है यहां पर आकर बच्चे के अंदर हो जाता है, ठीक है। यहां पर सारी चीजें उसके आंखों के सामने हो कि ना हो तब भी उसको याद रहती है। समझ में आ गया होगा सभी बच्चों को। बिल्कुल डियर, इंग्लिश पैडागोजी का मनोज जी, अभी इंग्लिश पैडागोजी और ये दोनों डलवा दी जाएंगी। इंग्लिश पैडागोजी की पीडीएफ हमारे पास आ चुकी है, बस उस पर थोड़ा सा काम चल रहा है, आपको सेंड करवा दी जाएगी इंग्लिश पैडागोजी भी, ठीक है। चलिए सभी समझ को, सभी बच्चों को यहां पर समझ में आ गया। मेन बात आपकी यहां पर थी वस्तु स्थायित्व ज्ञान, मेन बात थी यहां पर विकेंद्रीकरण और पलटन का ज्ञान, मेन बात थी यहां पर जीवनवाद की भावना। ये तीन क्वेश्चन यहां से जरूर जरूर सबसे ज्यादा पूछने को मिलते हैं, ठीक है। बिल्कुल इंग्लिश पीडीएफ भी डलवा दी जाएगी, टेंशन ना लो। चलिए नेक्स्ट स्टेज यानी कि थर्ड स्टेज आ जाती है मूर्त संज्ञानात्मक कॉन्क्रीट। अब ये क्या होता है, तो पहली बात 7 से 11 वर्ष का बच्चा जो होता है वो इस अवस्था के अंतर्गत होता है, और यहां पर बच्चा जो होता है मूर्त तार्किक चिंतन स्टार्ट कर देता है, लॉजिकल थिंकिंग। कौन से लॉजिकल थिंकिंग? कॉन्क्रीट, जो उसके सामने होता हो, दिखता हो, उन चीजों के बारे में वो सोचने लग जाता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में उसके सामने कोई दुर्घटना घटी हो, उस दुर्घटना के बारे में वो वार्तालाप कर लेगा, उसके बारे में वो बता देगा, एक्सप्लेन कर देगा। उसको जो चीज दिख रही है उसके बारे में वो सोच लेगा, समझ लेगा, उसके बारे में जानकारी देने लग जाएगा, ठीक है। वो सारी का सारा ज्ञान बच्चे के यहाँ पर आ जाता है। जो चीज भी बच्चे को दिखेगा उसके बारे में वो सोच लेगा, लेकिन जो चीज नहीं दिखेगी, फॉर एग्जाम्पल के रूप में स्नेह, हवा, मन, इनके बारे में बच्चा नहीं सोच पाता है। या फिर किसी चीज का आंसर लेट सपोज करके मान लिया जाता है। देखा होगा आपकी छोटी क्लास में सपोज करने वाला क्वेश्चन नहीं दिया जाता, क्योंकि बच्चा यहां पर इस चीज को समझ ही नहीं पाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और लास्ट स्टेज आ जाती है आपकी औपचारिक औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था, फॉर्मल स्टेज। ध्यान रखिएगा कई बच्चे जो हैं इस वाले को, मूर्त वाले को औपचारिक समझ लेते हैं और लास्ट जो है औपचारिक इसको अनौपचारिक समझ लेते हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा, मूर्त वाला मूर्ति रहेगा और ये आपका औपचारिक रहेगा। लास्ट स्टेज होती है औपचारिक, जो कि एज बताई गई है इसकी 11 से लेकर 15 वर्ष। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, 11 से लेकर 15 वर्ष जो होती है इसकी स्टेज होती है। और यहां पर जो बच्चा होता है वास्तविक के साथ साथ संभावना में भी उत्तर देने लग जाता है। लेट्स सपोज, या एक मूवी देखी होगी आपने, कौन सी, कौन सी थी वो? क्रिश थी। जस्ट इमेजिन, यानी कि जब आप इमेज करने लग जाते हो, फॉर एग्जांपल के रूप में एक बच्चे को गिलास दिया गया तो वो गिलास क्या था, आधा भरा हुआ था, तो आप उसको आधा भरा भी बोल सकते हो या फिर आधा खाली भी बोल सकते हो, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको जो दिख रहा है यानी कि आधा भरा हुआ तो आप आधा भरा हुआ भी बोलोगे, लेकिन यहाँ पर बच्चा क्या बोलता है, खाली भी तो है तो आधा खाली भी बोलता है। मतलब जो चीज़ नहीं दिख रही है यानी कि भरा हुआ हमें ज़्यादा चीज़ ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी ना, खाली थोड़ी अट्रैक्ट करती है। तो वो क्या कर रहा होता है बच्चा यहाँ पर जस्ट इमेजिन में भी आंसर दे रहा होता है। ओके, ध्यान रखिएगा बिल्कुल। तो ये था आपका जीन पियाजे की थ्योरी, इंपॉर्टेंट टर्म्स और उसके साथ साथ में कॉग्निटिव डेवलपमेंट की स्टेजेस। चारों समझ में आई कि नहीं आई? सबसे ज्यादा ध्यान आपको किस चीज का रखना है, संवेदी गामा की अवस्था जीरो से दो वर्ष, इसमें वस्तु स्थायित्व ज्ञान बच्चे के अंदर नहीं होता है। दूसरी अवस्था पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था दो से सात वर्ष, जिसमें दो स्टेज रखी गई हैं, जिसमें से पूछ लिया जाता है कि अतः प्रत्यय अवस्था जो होती है निम्नलिखित में से किस अवस्था के अंतर्गत आती है, तो पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था के अंतर्गत आती है, क्योंकि इसी का ही भाग है। या फिर पूछ लिया जाएगा कि बच्चे में जीवनवाद की भावना कहाँ होती है, तो पूर्व प्रत्यात्मक हो या पूर्व संज्ञानात्मक हो, ये दोनों हो तो आप इसके ऊपर टिक करोगे, ये ना हो तो आप इसके ऊपर टिक करोगे, ठीक है। या फिर आपसे पूछ लिया जाए कि विकेंद्रीयकरण का ज्ञान, पलटन का ज्ञान या संरक्षण का ज्ञान बच्चे को नहीं होता, कौन सी स्टेज हो, तो अतः प्रत्यावस्था हो तो उसको टिक करोगे, पूर्व संज्ञानात्मक हो तो आप उसको टिक करोगे, ठीक है। या फिर आपसे पूछ लिया जाए बच्चे के अंदर तार्किक चिंतन शुरू कर देता है, वो कहां कर देता है, तो मूर्त तार्किक चिंतन हो तो आप इसके ऊपर टिक करोगे, तार्किक चिंतन हो तो औपचारिक पर और टिक करोगे, ठीक है, क्योंकि इसमें बच्चा जो होता है संभावना में भी उत्तर देने लग जाता है, अब्स्ट्रैक्ट लॉजिकल थिंकिंग स्टार्ट कर देता है यहाँ पर, ठीक है। चारों स्टेज अच्छी तरीके से समझ में आई कि नहीं आई ये बताइए, आ गई हो तो नेक्स्ट थ्योरी के ऊपर चलते हैं। जी सर, जी सर, जी सर, जी सर, आ गया। कुलदीप जी, अली जी आपका नाम ले लिया, और बताइए। बिल्कुल समझ में आ गया गुरुजी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलिए आ गया तो आगे चलते हैं। आगे चलें तो नेक्स्ट थ्योरी आ जाती है आपकी नैतिक विकास, मॉरल डेवलपमेंट। अब नैतिक विकास ध्यान रखिएगा, जीन पियाजे ने भी दिया है, कोलबर्ग ने भी दिया है, लेकिन हम जो पढ़ने वाले हैं वो कौन सा पढ़ने वाले हैं, तो हम कोलबर्ग वाला पढ़ने वाले हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। पूछा जाए कि पहले किसने दिया है, तो पहले जीन पियाजे ने दिया था, फिर कोलबर्ग ने दिया था, ठीक है। चलिए बात करते हैं इनके बारे में। क्या बोला गया कि बच्चे जिस तरह से सही एवं गलत के बीच में अंतर करना या फिर अपराध बोध की अनुभूति करना या फिर स्वयं को दूसरे व्यक्तियों के स्थान पर रख कर देखना तथा जब दूसरे लोग कठिनाई में होते हैं तो उनकी मदद करना सीखते हैं, तो ये क्या कहलाता है, नैतिक विकास के घटक कहलाते हैं या नैतिक विकास कहलाता है। कहने का मतलब ये है कि आपके पास एक सेब है, उस सेब को आप अकेले खा सकते हो या दोस्तों के साथ मिल बांट कर खा सकते हो। अगर अकेले खाते हो तो आपके अंदर मॉरल डेवलपमेंट नहीं है, नैतिक विकास नहीं है। अगर मिल बांट के खाते हो तो आपके अंदर नैतिक विकास है। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। इतना लंबा चौड़ा प्रश्न पढ़ने का जरूरत नहीं था, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। जल्दी से बताइए, आगे चलते हैं। चलिए आगे बोले तो कोलबर्ग ने 10 से 16 वर्ष के लड़कों के सामने, ध्यान रखिएगा, कोलबर्ग ने 10 से 16 वर्ष के लड़कों के सामने कहानी के माध्यम से नैतिक दुविधा प्रस्तुत की। क्या बोला मैंने आपको, कितनी उम्र के? 10 से 16 वर्ष। ये ध्यान रखिएगा, पूछ लिया जाता है किन के सामने, लड़कों के सामने। किस माध्यम से? कहानी के माध्यम से। और कहानी क्या थी? तो कहानी ये थी, एक हिंस नाम का व्यक्ति था जिसकी वाइफ हॉस्पिटलाइज थी, काफी भयंकर बीमारी से ग्रसित थी। उस व्यक्ति, उस महिला को बचाने के लिए एक दवाई चाहिए जो कि हॉस्पिटल में थी नहीं, बाहर केमिस्ट से लेने गया तो केमिस्ट की किसी भी दुकान पर नहीं थी, एक दुकान पर थी। और उस केमिस्ट वाले ने उस दवाई की कीमत 5 गुनी ज्यादा मांग रहा था। कितनी? 5 टाइम्स ज्यादा मांग रहा था। उतने पैसे उसके पास, हिंस के पास थे नहीं। उसने रात में जाकर चोरी कर ली उस दवाई की और वो अपनी बीवी को बचाने के लिए ले गया। ये कहानी थी। और बच्चे से पूछा गया कि हेंस ने सही करा कि गलत करा। तो इस अनुसार बच्चे के जो नैतिक विकास थे वो 3 स्तर और 6 अवस्थाओं में पूर्ण होते हैं, यानी कि 3 स्तर होते हैं और हर स्तर में दो-दो अवस्थाएं होती है। इंपॉर्टेंट है, 3 लेवल्स एंड 6 स्टेजेस। डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि ये कौन से लेवल में होगा, कौन सी स्तर में होगा, ये कौन से स्टेजेस या कौन सी अवस्थाओं में होगा। अवस्था अलग होती है, अवस्थाएं 6 हैं, लेवल स्तर 3 है। दोनों चीज को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, इसका पीडीएफ कब कब मिलेगा? तो डियर शाम तक मिल जाएगा आपको, 5-6 जैसी क्लास खत्म होगी उसके एक डेढ़ घंटे के अंदर अंदर मिल जाएगा। 5 तो बज चुके हैं, क्लास जैसी खत्म होगी वैसे मिल जाएगा आपको, ठीक है। चलिए, सभी बच्चों को इतना समझ में आ गया होगा, आगे चलते हैं। देखिए, अब इन्होंने बोला कि 3 लेवल और 6 अवस्थाओं में होती है, तो हर लेवल में दो-दो अवस्थाएं आएंगी। तो पहला जो होता है वो आ जाता है आपका पूर्व परंपरागत स्तर, प्री कन्वेंशनल, जो कि उम्र कितनी रखी गई है, जन्म से लेकर 9 वर्ष के जो बच्चे होते हैं वो इसके अंतर्गत रखे गए हैं। इस अवस्था में बच्चे को नैतिक नियमों की कोई ज्ञान नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। इस अवस्था में बच्चे के अंदर नैतिक नियम जो सोशल रूल्स होते हैं उसकी बिल्कुल भी नॉलेज नहीं होती है। और इस अवस्था को दो भाग में, यानी कि इस लेवल को, इस स्तर को दो अवस्थाओं में बांटा गया है। This level is divided into 2 stages. कौन कौन सा? पहला आपका दंड आज्ञा पालन अभिमुखता, क्या है? दंड आज्ञा पालन अभिमुखता। और दूसरा आपका साधनात्मक संपेक्ष अभिमुखता। ध्यान रखिएगा, इनके बीच बीच में मैं कुछ टैग वर्ड्स भी बताऊंगा, उन टैग वर्ड्स को ध्यान रखना है कि क्वेश्चन डायरेक्टली आपके वहां से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। चलिए, दंड आज्ञा आज्ञा पालन अभिमुखता क्या होती है? तो ध्यान रखिएगा, इस उम्र में बच्चा जो है वो दंड से बचने के लिए आज्ञा पालन करता है। ध्यान रखिएगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल के रूप में एक टीचर जो है बच्चे को पिटाई के डर से काम करवा लेता है, या फिर आपकी कनपट्टी पर कोई बंदूक रख दे और आपके बोले कि ये काम करो, तो आप अपनी जान बचाने के लिए काम तो करोगे ना। तो वही वाली बात होगी कि किसी को भी गन पॉइंट पर रखकर काम करवाया जाता है तो वो दंड आज्ञा पालन अभिमुखता के अंतर्गत आएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। दंड से बचने के लिए वह उसका आज्ञा पालन कर देता है। जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि एक बच्चे ने अपने दोस्त की पेंसिल चुरा ली और दंड से बचने के लिए उसने अपनी पेंसिल को वापस जाकर वहीं पर ही रख दिया, तो उस बच्चे में किस प्रकार की आवश्यकता थी? तो वो यहीं पर ही था। वो बेचारा दंड के मारे, उसको पता था कि मैं अगर दंड अगर मैं चोरी कर लूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, दंड मिलेगा। तो यहां पर उस चीज से बचने के लिए वो दंड आज्ञा पालन मुक्ता वो वापस वहां पर रख देता है। या किसी भी चीज के लिए मार पिटाई से, गन पॉइंट से अपनी जिंदगी बचाने के लिए कोई काम कर देते हो तो दंड आज्ञा पालन अभिमुखता के अंतर्गत आएगा वो। ओके, चलिए आगे चलते हैं। दूसरा, इसी के अंदर दूसरी अवस्था है साधनात्मक संपेक्ष अभिमुखता, जिसको क्या कहा जाता है, गिव एंड टेक की प्रवृत्ति भी कहा जाता है। यानी कि इस अवस्था के अंतर्गत जो बच्चा होगा उसको कोई चीज दी जाएगी काम के बदले तो वो काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में यदि किसी कार्य के बदले में कुछ लाभ प्राप्त होता है तो कार्य क्या होता है, नैतिक होता है। जैसे कि आप ये इमेज देखिए, एक पिताजी ने एक पिताजी ने बोला अपने बेटे से, ले बेटा ये पैसे ले और जा सामने वाली दुकान से मेरा ये काम करके ले आ। तो बच्चे ने छूटते क्या करा, अपना हाथ आगे फैला दिया, मुझे क्या मिलेगा। तो बच्चे ने कहा मुझे क्या मिलेगा, मुझे कुछ मिलेगा तो करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा। दोनों बाप बेटे एक जैसे हैं, देखो इसने भी चश्मा पहन रखा है, इसने भी चश्मा पहन रखा है, देख लो इमेज कितनी बढ़िया लेके आया हूं मैं आपके लिए। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा गिव एंड टेक, अगर आपसे कोई काम करवाना चाहते हो किसी से तो उसके बदले में उसको क्या मिलेगा। अगर किसी बच्चे को उसके बदले में कुछ मिलता है, टिट फॉर टैट भी कहा जाता है इसको, सही कहा आपने, तो उसी प्रकार के वो कहेगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। तुरंत हाथ फैला दिया बच्चे ने कि मुझे क्या मिलेगा। चलिए इतनी बात समझ में आ गई। ये था आपका पहला स्तर, पहला लेवल और दो अवस्थाएं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आ जाता है आपका परंपरागत स्तर। अब यहां पर देखो स्तर लिखना था, स्थल लिख दिया, कोई बात नहीं, चेंज कर लीजिएगा इसको। जो कि उम्र कितनी होती है, 9 से 12 वर्ष होती है। कितनी होती है, 9 से 12 वर्ष होती है। इसमें भी आपकी दो अवस्थाएं होती हैं, कौन कौन सी, एक है आपकी परस्पर एक रूप अभिमुखता और दूसरा आपका अधिकार संरक्षण अभिमुखता। अभी दोनों के दोनों क्या है समझिए। इसको कहा जाता है nice boy and nice girl की प्रवृत्ति। अगर आपसे पूछा जाए कि nice boy and nice girl की प्रवृत्ति कहां देखने को मिलती है, तो वो देखने को मिलती है स्टेजेस थर्ड में, यानी कि अवस्था तीसरे में, या फिर लेवल यानी कि स्तर दूसरे में।
कुछ भी देखने को मिले तो ध्यान रखिएगा। इसमें होता क्या है, तो बच्चे की नैतिकता बड़ों के आशाओं के अनुरूप कार्य करने की होती है। कैसे होती है? बड़ों के आशाओं के अनुरूप कार्य करने की होती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने देखा कि एक छोटा बच्चा जो होता है ना, वो देखा होगा ना आपने उस काम, अगर एक जो है माता या पिता अपने एक बच्चे से ये बोलते हो अरे मेरा बेटा कितना प्यारा है, बाकी बच्चे तो किसी की बात भी नहीं मानते लेकिन मेरा बच्चा मेरी सारी बात मानता है, और ऐसे आप पुचकार के उसे बहला फुसलाकर उसे बाद में बोलोगे बेटा ये मेरा काम कर दियो, तो वो काम कर देगा आपका। क्यों? क्योंकि उसको ये पता है कि मेरे पिताजी ने, मेरी माता ने मेरी इतनी तारीफ करी है, नाइस बॉय नाइस गर्ल की प्रवृत्ति लाई है उसके अंदर, अगर मैं ये काम नहीं करूंगी तो मेरे पिताजी मेरे को क्या मानने लगेंगे कि मैं अच्छा लड़का या अच्छी लड़की नहीं हूं। पहले आपने उसको चने के झाड़ पर चढ़ा दिया और फिर उसको आपने काम बता दिया। तो ये क्या तरीका निकला? ये निकला आपका बड़ों का काम करे करवाने का तरीका। आपने अपने ज़रूर देखा होगा, आपने अपने बच्चों के साथ या फिर अपने भाया भतीजे के साथ ज़रूर ऐसा करा होगा क्या कि पहले आप उसको चने के झाड़ पर चढ़ा देते हो और फिर बच्चा अच्छी प्रवृत्ति को बचाने के लिए आपका वो काम कर देता है। तो क्या होता है, nice boy and nice girl की प्रवृत्ति होती है। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट है आपका अधिकार संरक्षण अभिमुखता। ये क्या होता है? तो समाज का नियम सर्वव्यापी है, हमें मानना ही पड़ेगा, किसी भी हाल में पालन करना ही पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में चोरी करना गलत बात है, झूठ बोलना गलत बात है, तो ये सारे के सारे काम क्या है, गलत है, ये समाज के नियम के विपरीत है। तो यहां पर जो बच्चा होगा ना, वो क्या मानेगा, समाज के नियमों को सर्वव्यापी मानेगा। चोरी करने से भले ही किसी की जान बचती हो, झूठ बोलने से भले ही किसी की जान बचती हो, उसको उससे कोई मतलब नहीं है। उसका नियम यही है कि समाज ने नियम बना रखा है, गलत है तो गलत है। इस बात को ध्यान रखिएगा दोस्तों, नियम जो होते हैं वो मनुष्य के लिए बनते हैं, मनुष्य नियम के लिए नहीं बनता है। यहां पर बच्चा जो ये सोच लेता है मनुष्य क्या है, नियम के लिए है, उसके लिए नियम ही सब कुछ है और कुछ नहीं है। तो इस उम्र में आकर बच्चा जो होता है वो नियमों को सर्वव्यापी मानता है। ठीक है, जैसे कि चोरी कर रहा है, चोरी करनी गलत बात है, झूठ बोलना गलत बात है, बड़ों का आदर करना अच्छी बात है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या होती है, अधिकार संरक्षण अभिमुखता के अंदर आती है। सभी बच्चों को समझ में आ गया? चलिए आगे चलते हैं। बिल्कुल डियर, हमारी संस्कृत की वीडियो भी अगर आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो। नेक्स्ट आ जाता है लास्ट आपका उत्तर परंपरागत स्तर, जो कि 12 वर्ष के आगे के बच्चे इसके अंतर्गत आते हैं। इसमें भी आपकी दो अवस्थाएं हैं, कौन कौन सी? पहला आपका सामाजिक संपर्क अभिमुखता और दूसरा आपका सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिमुखता। अब ये दोनों में क्या है एक बार समझ लीजिए कि व्यक्ति का नैतिक निर्णय जो होता है वो बहुमत की विचार पर प्रभावित होता है। जैसे कि देखा होगा ना आपने कि जब आपकी वोटिंग होती है तो जिसकी ज़्यादा बहुमत होती है वो जीत जाता है। या फॉर एग्जांपल के रूप में आपने देखा कि पांच दोस्त है ना घूमने का प्लान बना रहे हैं, तो पांच दोस्तों में से तीन दोस्त कह रहे हैं यार इधर चलो, दो दोस्त कह रहे हैं इधर चलो, तो तीन दोस्त जो बोलते हैं कि उधर चलना है तो वहीं पर ही आखिरी में फाइनल होता है कि चलो यार उधर ही चलते हैं। क्यों? क्योंकि बहुमतता जो है तीन लोगों की उधर है, तो जिस लोगों की बहुमतता ज़्यादा होगी उनके विचार से आप क्या होगे, प्रभावित हो जाओगे। कई बार ऐसा होता है ना कि कुछ लोग जो होते हैं ग्रुप में ज़्यादा होते हैं लेकिन गलत होते हैं, और आपको भी ऐसा लगता है यार ये ग्रुप में ज़्यादा है तो शायद सही ही होगा। या फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप यूट्यूब को ही ले लो, यूट्यूब पे आप पढ़ रहे हो तो यूट्यूब का ही एग्जाम्पल ले लो। यूट्यूब पे आप क्या मान लेते हो, ये मान लेते हो कि जिसके सब्सक्राइबर ज़्यादा है, एक मिलियन दो मिलियन है तो वो सही पढ़ा रहा होगा, और जिसके सब्सक्राइबर बेचारे पाँच हज़ार भी नहीं है तो उससे हम क्यों पढ़ें, क्या पता वो गलत पढ़ा रहा हो। गलत क्या पढ़ा रहा हो, आपको ऐसा लगता है कि वो गलत ही पढ़ा रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है डियर। क्या पता कोई बच्चा जो है वो कम सब्सक्राइबर हो लेकिन पढ़ाने का तरीका उसका वेल एंड गुड हो। तो वही वाली बात है, यहां पर आप बहुमतता की तरफ चले जाते हो। ओके, यहां पर कहां चले जाते हो आप, ज्यादा जिसके होंगे उसी के ऊपर मान लेते हो कि उसने सही पढ़ाया या उसने गलत कराया। ठीक है, तो यहां पर आपका किसके ऊपर जाएगा आपका जजमेंट, वो आप इन्फ्लुएंस हो जाओगे मेजोरिटी के ऊपर। और यहां पर क्या होगा, यहां पर इसके विपरीत होगा। बच्चे का नैतिक निर्णय जो होता है उसकी आत्मनिर्भर पर निर्भर करता है। अब भले ही यहां पर जो बच्चा हो पचास एक तरफ हो जाए और वो अकेला एक तरफ हो जाए, पूरी दुनिया एक तरफ हो जाए, वो अकेला एक तरफ हो जाए, अगर उसको लगता है कि मैं सही हूं तो वो सही हो मानेगा अपने आप को, वो दूसरे की तरफ झुकेगा ही नहीं। तो यहां पर वही वाली बात हो गई कि बच्चे ने अपने आप को मान रखा है, ठान रखा है कि मैं सही हूं तो सही हूं, बाकी कोई भी जाए तेल लेने, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को, वो क्या है, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिमुखता कहलाता है। ठीक है, तो ये थे आपके किसके, तो आपके ये थे आपके नैतिक विकास कोलबर्ग की थ्योरी। 10 से लेकर 16 वर्ष के बच्चों के बीच में कहानी दी उन्होंने, जिसको उन्होंने बांटा तीन स्तर और छह अवस्थाओं, यानी कि six level and six stages में, sorry three level and six stages में। ठीक है, इनको भी क्रिटिसाइज किया गया था। क्या क्रिटिसाइज किया गया था, तो ये देखिए, इनकी आलोचना की गई थी कि कोलबर्ग ने जो नैतिक उत्तर लिए हैं वो केवल लड़कों से लिए हैं, जो कि मैंने अभी आपको बोला 10 से 16 वर्ष के लड़कों से इन्होंने लिए थे कहानी के माध्यम से। यही इनको क्रिटिसाइज किया गया। क्यों? क्योंकि लड़कियां जो इन्होंने जो ज्ञान जो उत्तर लिए थे वो लड़कियों से नहीं लिए थे, और कहा जाता है लड़कियां जो होती हैं वो अपनी नैतिकता को, अपने फॉर एग्जाम्पल इंडिपेंडेंस को, अपनी काफ़ी चीज़ों को नियंत्रित कर लेती हैं। फॉर एग्जांपल के रूप में आप कई बार देखा होगा कि कईयों घर में कि लड़कियों को बोल दिया जाता है कि सात बजे के बाद घर आ जाओ, ये सात बजे के बाद घर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। या फिर कई बार आपको देखा होगा कि यार तू तो लड़की है, तुम तो समझ जाओ, ये तो लड़का है, बेवकूफ़ है, करने दे इसको, ऐसा करके टाल दिया जाता है। और लड़कियां जो होती हैं वो अपने आप को कंट्रोल भी कर लेती हैं। इसलिए कहा गया था कोहलबर्ग ने केवल लड़कों से उत्तर लिए, अगर वो लड़कियों से उत्तर लेते तो क्या पता उत्तर अलग मिलते। पहला क्रिटिसाइज ये किया गया। और दूसरा क्रिटिसाइज ये किया गया कि कोहलबर्ग ने जो अपने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था वो कौन से कल्चर पे दिया था, तो यूरोपियन कल्चर यानी कि यूरोपीय संस्कृति के ऊपर दिया था। अगर ये अफ्रीकन या भारतीय संस्कृति पर देते तो क्या पता उत्तर दूसरे मिलते। तो यही इनका क्रिटिसाइज किया गया, दो क्रिटिसाइज आलोचना, और मेन आलोचना ये लड़कियों वाली है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे तो ध्यान रखिएगा इस बात को। सभी बच्चों को यहां पर समझ में आया इतनी बात कि नहीं आया, पहले ये बताओ। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई, पहले मुझे आप सब ये बताओ बच्चों। समझ में आई तो आगे चलते, नहीं आई तो बताइए। चलिए समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है। देखिए तीसरी थ्योरी आ जाती है आपकी सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत, सोशल कल्चर डेवलपमेंट। किसने दी है? तो ये हमारे वाइगोत्स्की साहब ने दी है। किसने दी है? वाइगोत्स्की साहब ने, जो कि क्या बोलते हैं कि भाषा जो होती है वो कैसे सीखता है बच्चा, अंतरक्रिया करके, कम्युनिकेशन करके, इंटरेक्शन करके सीखता है। साथ ही साथ में इन्होंने ये बोला है कि बच्चे जो होते हैं अपने से बेहतर की संगति में अच्छा सीखता है। क्या बोला इन्होंने? अपने से बेहतर की संगति में अच्छा सीखता है। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे को स्वयं सीखने देना चाहिए, जब बच्चा कार्य करने में असमर्थ हो तब उसकी सहायता करनी चाहिए। ये इनकी बात कही गई थी कि बच्चे को पहले खुद कार्य करने देना चाहिए, जब बच्चा किसी कार्य में असफल हो या फिर कर ना पा रहा हो तब आप उसकी हेल्प करो, मदद करो। तो ये तीनों चीज को ध्यान रखिएगा कि भाषा अंतरक्रिया से सीखता है, किसने कहा है? ली वाइगोत्स्की से, ये सामाजिक अंतरक्रिया के द्वारा, हिंदी में बहुत पूछा जाता है, ठीक है। दूसरा, अपने से बेहतर की संगति में बच्चा सीखता है, किसने कहा है? ली वाइगोत्स्की ने कहा है। या बच्चे को स्वयं कार्य करने देना चाहिए और जब वो कार्य में असफल हो, असमर्थ हो, तब उसकी हमें मदद करनी चाहिए, किसने कहा है? तो ये भी ली वाइगोत्स्की ने कहा है। ए, ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। डियर, किसी को मैथ्स की पेडागोजी चाहिए? बिल्कुल, जिसको मैथ्स की पेडागोजी चाहिए वो एप्लीकेशन पर, एप्लीकेशन पर जाकर ले लीजिएगा। डियर, आज 12 बजे वाली क्लास हुई तो थी, मैम ने अपनी इंग्लिश की मैराथन क्लास ली थी, आपने ली नहीं होगी, आपको पता नहीं होगा। चलिए, इतनी बात समझ में आ गई। पहला क्वेश्चन सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत किसने दिया है? दूसरा क्वेश्चन भाषा अंतरक्रिया के द्वारा सीखा जाता है, किसने कहा है? तीसरा क्वेश्चन बच्चे अपने से बेहतर संगीति में सीखते हैं, किसने कहा है? या बच्चे को स्वयं सीखे देना चाहिए और जब वो असमर्थ हो तब उसकी सहायता करनी चाहिए, किसने कहा है? तो ली वाइगोत्स्की ने कहा ये सब कुछ, ठीक है। Sir please tell me is necessary to do Pavlov Bruner theory. Pavlov और ब्रूनर, ब्रूनर की थ्योरी से तो कम ही क्वेश्चन आते हैं और शायद आते भी नहीं है कई बार। और पेवलव की थ्योरी से केवल आपका एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है, तो पेवलव महाराज ने दिया, और अब तक कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। अगर पूछा भी जाएगा तो क्वेश्चन मैंने आपको करवा रखा है, देख लीजिएगा, लेकिन कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं पेवलव की थ्योरी से, ठीक है। नेसेसरी तो डियर सब कुछ है, ईशा जी, पढ़ना तो सब कुछ ही है, क्वेश्चन कहां से पूछ लिया जाए क्या पता। ये मत पूछिए कि नेसेसरी है कि नहीं है, ये पूछिए कि इंपॉर्टेंट क्या है, और इंपॉर्टेंट जो है वो हम आपको पढ़ा रहे हैं। चलिए अब इनमें कुछ फैक्ट बताए गए थे, तीन फैक्ट क्या है। पहला, आत्मसातकरण करना। अब ये आत्मसात क्या होता है, यानी कि अपना कार्य अपने स्वयं से करके सीखा गया, उसी को हम आत्मसात कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के रूप में बच्चे के द्वारा स्वयं अपने प्रयास से सीखा गया ज्ञान क्या कहलाता है, आत्मसातकरण कहलाता है, या आत्मसातीकरण कहलाता है, या आत्मसात जिसे आप क्या कहते हो, इंटरलाइजेशन कहते हो। ओके, कुछ भी देखने को मिले तो बस बात को ध्यान रखिएगा। ये कहा गया है कि बच्चे ने जो पूरा का पूरा कार्य सीखा है वो अपने प्रयासों से सीखा है, अपने आप से सीखा है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में बच्चे की क्या मदर टंग, मातृभाषा, आपने देखी होगी बच्चे की मातृभाषा जो है उसको कोई सिखाता नहीं है, वो अपने बलबूते पे सीखता है। ठीक है, तो अपने द्वारा सीखा गया ज्ञान क्या कहलाता है, आपका आत्मसातकरण कहलाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका सहारा देना। क्या है सहारा देना, स्कैफोल्डिंग। अब ये क्या होता है, तो बच्चे के विकास में बड़ों के द्वारा दिया गया सहयोग अस्थायी सुधार कहलाता है। क्या कहा मैंने आपका, सहारा देना, अस्थायी सुधार, स्कैफोल्डिंग, ये सारे के सारे नाम इसी के ही हैं। बच्चों के विकास में आप कुछ सीख रहे होते हो और सीखने में आप कहीं ना कहीं दुविधा में फंस गए, असमर्थ हो गए, आपकी किसी बड़े ने सहयोग किया, मदद किया, वो क्या कहलाया आपका स्कैफोल्डिंग, अस्थायी सुधार कहलाया। जो कि कैसे हो सकता है, संकेत यानी कि हिंट के रूप में हो सकता है, प्रशंसा के रूप में हो सकता है, सहायता के रूप में हो सकता है, कैसे भी हो वो क्या कहलाएगा आपका स्कैफोल्डिंग कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मैंने आपको बोला कि आप कुछ कार्य कर रहे हो, कार्य करते समय आप फंस गए, वहां पर आप बीच में अटक गए, आपके टीचर ने, आपके पेरेंट्स ने, आपके बड़े बुजुर्ग ने हल्का सा हिंट दिया और आपने उस काम को करा और करके आप उस काम को निकल गए, वहां से हो गया सॉल्व। तो क्या कहलाया वो आपका अस्थायी सुधार कहलाया। ये दो चीजें में बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं, स्कैफोल्डिंग में और ZPD में। नेक्स्ट आ जाता है आपका ZPD यानी कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, समीपस्थ विकास का क्षेत्र। क्या होता है तो ध्यान रखिएगा, बड़ों के सहयोग से विकसित होने वाला क्षेत्र समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहलाता है। अब फॉर एग्जाम्पल के रूप में ये एग्जाम्पल मेरा मुंह पे रटा हुआ है और आपको भी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। कैसे सीटेट की आप तैयारी कर रहे हो, कैसे सीटेट की आप तैयारी कर रहे हो, आपने अपने प्रयास से सीटेट में कितने नंबर लेकर आए, सीटेट में आप अपने अपने प्रयास से सत्तर नंबर लेकर आए। कितने, सत्तर नंबर लेके आए, वो क्या कहलाया आपका आत्मसातकरण कहलाया। फिर आपने किसी बड़े से कोचिंग से मदद ली और मदद लेने के बाद आप क्या लेकर आए, 120 नंबर लेकर आए। कितने नंबर लेकर आए, 120 नंबर लेकर आए। ये जो 120 नंबर होगा वो क्या कहलाएगा, सहारा देना यानी कि स्कैफोल्डिंग कहलाएगा। अब इन दोनों मार्क्स के बीच में जो डिफरेंस होगा, 120 और 70 के बीच में जो 50 नंबर का डिफरेंस है, ये 50 नंबर जो आए हैं आपके, वो क्या कहलाएगा आपका ZPD D, zone of proximal development, यानी कि आपके अपने प्रयास से और आपके बड़े के सहयोग से, दोनों के सहयोग में जो आपका अंतर देखने को मिलता है वो क्या कहलाया आपका ZPD, यानी कि 50 नंबर। बड़ों के सहयोग से विकसित होने वाला क्षेत्र, आपका अपना प्रयास तो था ही, बड़ों के सहयोग से जो 50 नंबर ज्यादा आए वो ZPD कहलाया। समझ में आ गया सभी बच्चों को? ये बिल्कुल सिंपल सी बात थी। कई बच्चे ये समझ नहीं पाते स्कैफोल्डिंग क्या होता है या जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या होता है, दोनों बच्चे बेचारे मिक्स मैच कर देते हैं। अब मुझे लगता नहीं है किसी बच्चे को कोई डाउट होगा, दोनों चीज अलग अलग है, दोनों चीज को साफ समझ में आ गया होगा। अगर क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है तो राइट हैंड साइड में दिया तीन डॉट होते हैं, इन तीन डॉट के ऊपर क्लिक करके वीडियो की क्वालिटी को 480 पर करो, सारी चीजें साफ दिखाई देने लग जाएंगी। इतना सा समझ में आया कि नहीं आया पहले मुझे ये बताइए, एक बार बता दीजिए। चलिए बता देते हैं। देखिए आत्मसात क्या होता है, तो आत्मसात जो होता है आप अपने प्रयास से, जब आप अपने खुद के प्रयास से कोई चीज़ सीख रहे होते हो तो आत्मसात कहलाता है। सहारा देना, किसी की आपने मदद लेकर कोई चीज़ सीखी तो वो सहारा हो गया। समीपस्थ विकास का क्षेत्र, जो आपने अपने आप सीखी थी और जो आपने सहारा लेकर सीखा था उसके बीच में जो अंतर आया वो समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहलाया। बस यही बात समझा रहा था आपको, सिंपल सी। बिल्कुल डियर, पीडीएफ आपको व्हाट्सएप टेलीग्राम पर शेयर कर दिया जाएगा। चलिए अब समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है, सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चनों के ऊपर कि इन तीनों थ्योरी से कौन कौन से थ्योरी से, जीन पियाजे, कोलबर्ग एंड वाइगोत्स्की, 5 से 6 नंबर के क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं आपके Exams में। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, इन तीनों थ्योरी को क्वेश्चन आपको मिक्स मैच मिलेंगे। पहला, संज्ञानात्मक विकास के स्वकेंद्रित यानी कि इकोसेंट्रिज्म का अर्थ होता है, तो जीन पियाजे ने ही ये शब्द दिया इकोसेंट्रिज्म, अहम केंद्रित। तो क्या होगा जल्दी से बताइए। मैंने आपको बोला था कि बच्चा जो होता है वो दुनिया के बारे में सक्रिय रूप से अपने ही सोच बना लेता है, उसी को हम क्या कहते हैं, स्वकेंद्रित, अहम केंद्रित, इकोसेंट्रिज्म, इसी को कहा जाता है। तो जिस जिस बच्चे ने इसका ऑप्शन नंबर सेकंड लगाया यानी कि फर्स्ट का बी, यह मान लेना कि दूसरे व्यक्ति भी संसार को वैसे ही देखते हैं जैसे कि वो व्यक्ति देखता है, तो वही आपका क्या कहलाता है, इकोसेंट्रिज्म कहलाता है। थ्योरी के पहले ही पॉइंट में मैंने आपको लिखवाया था, देखिए थ्योरी कहाँ गई, ये रही जीन पियाजे की थ्योरी। जीन पियाजे ने इस बात पर बल दिया है कि बच्चे संसार के बारे में अपनी समझ की रचना सक्रिय रूप से करते हैं। तो बच्चा यही मान लेता है कि जैसे मैं सोच रहा हूं वैसे ही बड़े सोच रहे होंगे, ठीक है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, वर्तमान स्कीमा में नए अनुभवों के आधार पर परिवर्तन लाना या जाना जाता है, तो किस नाम से जाना जाता है जल्दी से बताइए। क्या करा? न्यू इंफॉर्मेशन यानी कि नए अनुभव के आधार पर परिवर्तन लाना। तो जल्दी से बताइए, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, अब तक तो आंसर आ जाना चाहिए था। इकोसेंट्रिज्म किस स्टेजेस में होगा? तो डियर वो पहले स्टेज में होगा, फर्स्ट में, संवेदी गामक में। ओके चलिए बच्चे कह रहे हैं सेकंड का डी, सेकंड का डी, सेकंड का डी। बिल्कुल डियर, एकोमोडेशन यानी कि समायोजन उसको कहा जाता है। बच्चे सीखे हुए ज्ञान में क्या ले आता है? परिवर्तन ले आता है, यानी कि मॉडिफिकेशन ले आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था में एक बालक शुरू करता है। तो पूर्व संज्ञानात्मक मैंने आपको बताई थी दूसरी स्टेज होती है, तो उसमें बच्चा क्या शुरू करता है, इन चारों में से बताइए। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल सामने इसका उत्तर दिख रहा है। कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा? बिल्कुल डी इसका सही आंसर है। इसका मैंने आपको बोला था दो भागों में बटा है, दो से चार एक, चार से सात एक, तो ये क्या है? चार से सात वाली स्टेज है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया। हाँ जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, वस्तु स्थायित्व का संप्रत्यय पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में से संबंधित है? तो वस्तु स्थायित्व का जो ज्ञान होता है उसका जो होता है संबंध वो इन चारों स्टेजेस में से किस स्टेजेस में होता है? ऑब्जेक्ट परमानेंस पहली स्टेज बताई थी, जन्म से दो वर्ष बताया था, संवेदी गामक अवस्था बताया था जिसको इंद्रिय जनित गामक अवस्था भी कहा जाता है, और इंग्लिश में एक ही नाम है इसका, सेंसरी मोटर स्टेज, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था का समय है, क्या है? Time period of concrete operational stage. कई बार स्टेजेस के बारे में पे पूछ लिया जाता है कि कौन सी अवस्था किस उम्र तक की है, तो जल्दी से बताइए मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था यानी कि तीसरी अवस्था, तीसरी अवस्था बोले तो कितनी उम्र की थी? कौन बच्चा बताएगा? फटाफट बताइए, फटाफट फटाफट फटाफट। दो से सात अगर एक थी तो अगली स्टेज क्या हो जाएगी, जल्दी से बताइए, बिल्कुल जल्दी से बताइए। बिल्कुल बी, सात से ग्यारह, जब दो से सात एक थी तो सात से ग्यारह अगली होगी, तो ऑप्शन नंबर थर्ड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया। ठीक है, पांचवे का सी नहीं होगा डियर, दो से सात तो आपका मूर्त थोड़ी होता है, वो तो पूर्व संज्ञानात्मक होता है। अरे यार कैसी कैसी बातें कर रहे हो यार आप सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था के बच्चे किस की मुख्य विशेषता, क्या बोल रखा है? पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था के बच्चे की मुख्य विशेषता, तो कौन सा बच्चा सही आंसर बताएगा? चलिए B second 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 second, बच्चा आत्मकेंद्रित होता है। क्या होता है? आत्मकेंद्रित होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया। क्यों? देखिए संसारी ज्ञान उसके गति क्रिया, ये तो ये तो अलग ही बात होगी, संसारी ज्ञान जो होता है वो नेक्स्ट में आ जाता है, तीसरे में आ जाता है। केवल अगनात्मक यानी कि तर्क शोध कर करता है, यानी कि इंडक्टिव सोच होती है, लेकिन वो किस में होती है? फोर्थ में होती है, ये भी गलत हो गया।
अमूर्त होती है, ये भी फोर्थ में हो गया, ये भी हो गया। अभी एक बच्चे ने मुझे क्वेश्चन पूछा था कि सर अहम केंद्रित या आत्म केंद्रित या इकोसेंट्रिज्म कहाँ होता है, तो मैंने उसको बोला पहली स्टेज में होता है। अब यहां पर क्वेश्चन देखो क्या बोल लिया, पूर्व संज्ञानात्मक कहाँ होता है। अब देखो पूर्व संज्ञानात्मक जो होगा वो सेकंड स्टेज में भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहां पर जो बच्चा होता है वो प्रश्न बहुत पूछ रहा होता है। क्या पूछ रहा होता है? प्रश्न बहुत पूछ रहा होता है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए, हर चीज को जानने की प्रवृत्ति उसके अंदर होती है। तो क्या होता है? इकोसेंट्रिज्म ही होता है, अहम केंद्रित ही होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया, ठीक है, बहुत बढ़िया सर, थैंक यू डियर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही क्रम है? तो कौन सा सही क्रम है जल्दी से बताओ, कौन सा सही आंसर बताएगा बच्चा इसका, कौन सा बच्चा बताएगा इसका सही आंसर बताइए। बिल्कुल इंडक्टिव लॉजिकल स्टेजेस जो होता है वो तीसरे में होता है, बिल्कुल सही कहा, जो बच्चा तार्किक रूप से सींचना सोचना शुरू कर देता है मूर्त रूप से। बिल्कुल कविता जी हो जाओगे, टेंशन ना लीजिए। चलिए जल्दी से बताइए, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही क्रम है? कौन सा सही क्रम है, यानी कि पहली स्टेज कौन सी होती है और आखिरी स्टेज कौन सी होती है? जल्दी से बताइए सही आंसर। बच्चे कह रहे हैं सेवंथ का बी, सेवंथ का बी, सेवंथ का बी, सेवंथ का बी। चलिए चेक कर लेते हैं बी को। पहले वस्तु स्थिति का ज्ञान यानी कि पहली स्टेज बिल्कुल सही है। तत्पश्चात अत्यप्रज्ञ चिंतन यानी कि दूसरे का दूसरा स्टेज, जो कि हमने क्या बोला था, चार से सात वर्ष पढ़ा था, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आ जाता है विलोमीय विचार प्रक्रिया। विलोमीय विचार प्रक्रिया समझ में नहीं आ रही, हमने पढ़ा तो था लेकिन क्या था समझ में नहीं आ रहा। चलिए इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, रिवर्सिबिलिटी। अब ये भी क्या था, दूसरे का दूसरा ही था जिसमें बच्चा रिवर्सिबिलिटी नहीं कर पाता, चलिए ये भी सही है। और अंत में अमूर्त चिंतन, क्या है अंत में अमूर्त चिंतन। Okay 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 okay, reversibility of thoughts, यानी कि बच्चा जो होता है वो रिवर्स करने लग जाता है। पहले जो था वो नहीं कर रहा था, जो कि किसमें था, वो दूसरे की दूसरी स्टेज में था, लेकिन यहां पर बोल रखा है कर रहा है, तो कर रहा है तो क्या हो जाएगा, तीसरे में आ जाएगा। तीसरे में बच्चे के अंदर सारा ज्ञान हो जाता है। तो ये हो गया पहला स्टेज, ये हो गया दूसरे का दूसरा स्टेज, ये हो गया तीसरा और ये हो गया चौथा। बिल्कुल सही है, क्रम में है, ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया, ठीक है, बिल्कुल। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट किलो, वो मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। मानसिक विकास के औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था एक महत्वपूर्ण विशेषता है। क्या बोल रखा है मैंने? मानसिक विचार विकास के औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था एक महत्वपूर्ण विशेषता है। तो कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा, फटाफट लगाइए। बच्चे कह रहे हैं सी, बच्चे कह रहे हैं सी, एट्थ का डी, <laughs> तार्किक, ओके, लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन, मानसिक विकास के औपचारिक संक्रियात्मक, औपचारिक संक्रियात्मक। चलिए तार्किक मैंने आपको बोला था चिंतन कहां करता है, वो तीसरे में करता है। कहां करता है? तीसरे में करता है, लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन। यहां पर बात रख रही है औपचारिक यानी कि फोर्थ के बारे में बात करी गई है। तो यहां पर मुख्य विशेषता मूर्त चिंतन तो होगा ही नहीं, आत्मकेंद्रित विचार तो होगा ही नहीं, तो ये तीनों तो वैसे ही गलत हो गए। तो परिकल्पनाओं के मूल्यांकन की क्षमता, यहां पर क्या होती है, बच्चे के अंदर एबिलिटी आ जाती है इवेलुएट करने की, मूल्यांकन करने के लिए। मूल्यांकन करने की बात है लेट सपोज या फिर जस्ट इमेजिन, याद आया शब्द मैंने बताया था। मूल्यांकन क्या होता है, देखना हो ना क्या सीखा क्या नहीं सीखा और क्यों नहीं सीखा, इन चीजों के बारे में पता करना। तो ये सारी चीजें कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, बच्चा जो है वास्तविक के साथ साथ रूप में क्या कर रहा है, संभावना में भी उत्तर दे रहा है। बिल्कुल, ओ ये इसका सही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, निम्न में से कौन सी विशेषता पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था के लिए सत्य है? जल्दी से बताइए, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था के लिए कौन सा इन चारों में से सत्य है? कौन सा बच्चा बताएगा इसका, फटाफट बताइए, फटाफट। बिल्कुल एट्थ का ये जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया। सेवंथ का सी ऑप्शन समझा दीजिए, सेवंथ का सी ऑप्शन समझाना है, कोई दिक्कत नहीं है, समझा देंगे अभी। बताइए पहले नाइन्थ का क्या होगा। चलिए बच्चे कह रहे हैं नाइन्थ कहाँ होगा, सी। सी क्या है? बिल्कुल पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था की दूसरी स्टेज क्या बताई थी मैंने आपको, अतः प्रज्ञा चिंतन बताई थी, चार से सात वर्ष बताई थी, बताई थी ना आपको। चलिए सभी बच्चों का बिल्कुल सही है, आगे चलते हैं। नाइन्थ का टू लॉजिकल थिंकिंग कहां से हो गया, ये तो दियर पूर्व संज्ञानात्मक की नहीं है, ये मूर्त संज्ञानात्मक की है। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे ने कहा सेवंथ का थर्ड ऑप्शन समझा दीजिए, पहले वस्तु स्थायित्व का ज्ञान, चलिए सही है। तत्पश्चात विलोमीय यानी कि रिवर्सिबिलिटी, रिवर्सिबिलिटी जो होती है वो थर्ड स्टेज में आती है, सेकंड में नहीं आती। देखा होगा ना, किसी भी चीज को एक से लेकर सौ तक की बच्चा गिनती सुना देगा, लेकिन सौ से लेकर एक की गिनती सुनाने के लिए बोलोगे तो बच्चा नहीं सुना पाएगा सेकंड स्टेज में। ये करता है बच्चा थर्ड स्टेज में, जो मूर्त रूप से बच्चा सोचना शुरू कर देता है। क्या कर देता है? मूर्त तार्किक चिंतन वहां पर होता है। तो थर्ड स्टेज के बाद, पहले के बाद तीन थोड़ी आता है, पहले के बाद तो दो आता है, इसलिए थर्ड ऑप्शन गलत था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, प्याजे के अनुसार बच्चे प्रयास एवं त्रुटियों द्वारा सीखते हैं। ये तो बिल्कुल क्या बोला, प्याजे के अनुसार बच्चे जो होते हैं प्रयास एवं त्रुटियों द्वारा सीखते हैं। अब ये तो थॉर्नडाइक महाराज जी ने कहा है, तो ये जीन प्याजे इसमें क्या बोलना चाहते हैं?
तो ये बोलना चाहते हैं कि बच्चे जो होते हैं वो भी प्रयास एवं किसके द्वारा सीखते हैं, त्रुटियों के द्वारा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में पहले बच्चा जो है वो बता नहीं पा रहा था कि किस गिलास में ज्यादा पानी है, तो एक त्रुटियां कर रहा है, लेकिन नेक्स्ट स्टेज में जो है वो बच्चा बताने लग जाता है मूर्त संज्ञानात्मक में। तो ये कौन सी स्टेज इसमें बच्चा प्रयास एवं त्रुटि कर रहा होता है, मतलब गलतियां करके सीख रहा होता है। जल्दी से बताइए, टेंथ का सी, टेंथ का सी, टेंथ का सी, टेंथ का सी। अरे डियर, ये सीख रहा होता है पूर्व संज्ञानात्मक में, गलतियां तो पहले पूर्व में कर रहा होता है ना, ना ही इसमें ज्ञान होता है किस चीज का, रिवर्सिबिलिटी का, ना ही इसमें ज्ञान होता है किस चीज का, डिसेंट्रलाइजेशन का, ना ही इसमें ज्ञान होता है कंजर्वेशन का, तो गलतियां कर रहा है। तो प्रयास एवं त्रुटियों के द्वारा नेक्स्ट स्टेज में तो गलतियां करता ही नहीं है, उसमें तो सारी चीजें उसको पता हो जाती हैं, तो गलतियां कहां से हुई? तो पूर्व संज्ञानात्मक होगा इसका सही आंसर सेकंड। ठीक है, बिल्कुल टेंथ का बी सही आंसर लगाया। चलिए आगे चलते हैं। कुछ सीखने और सीखी गई बातों को प्रयोग में लाने की प्रक्रिया डैश के रूप में जानी जाती है। देखिए, पहले आप कुछ सीख रहे हो और सीखी गई बातों को आप प्रयोग में लाने की प्रक्रिया कर रहे हो, तो उसको क्या कहा जाता है? तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बता देना चाहिए था अब तक आपको कि कुछ सीख रहे हो और सीखे को बिल्कुल वैसी ही प्रक्रिया में ला रहे हो तो आत्मसातकरण यानी कि एसिमिलेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ऑप्शन नंबर बी सेकंड। बिल्कुल आपकी क्लास बहुत बेस्ट होती है, थैंक यू डियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह फेज जहां पर बच्चा उपयुक्त सहायता एवं सहयोग दिए जाने पर किसी में दक्ष प्राप्त कर सकता है कहलाता है। क्या बोला मैंने? देखिए कि उपयुक्त सहायता एवं सहयोग दिए जाने पर, क्या बोला? वह फेज जिसमें सहायता एवं सहयोग दिए जाने पर। तो आपको कहीं कहीं हल्की हल्की सी किस चीज की बू आ रही है? जेड पी डी की बू नहीं आ रही। देखिए सहायता दी जा रही है और साथ ही साथ में सहयोग यानी कि क्या कहलाया था मैंने उसको, स्कैफोल्डिंग। ये दोनों चीज की हल्की हल्की बू नहीं आ रही है। अब इन दोनों में से आपको चुनना पड़ेगा कि किसकी बात करी जा रही है। देखो वह फेज जब बच्चा उपयुक्त सहायता एवं सहयोग दिए जाने पर किसी में दक्षता प्राप्त कर रहा है। अब किसी चीज में आप सहयोग या या फिर सहायता दे रहे हो, दक्षता प्राप्त कर रहे हो, तो वो सहयोग नहीं होता, जेडपीडी होता है। क्या होता है? जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया, और सहयोग यानी कि स्कैफोल्डिंग था भी नहीं यहां पर। ठीक है, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। यह दृष्टिकोण की बच्चे स्वयं निर्देश हेतु स्वयं के साथ वार्तालाप करते हैं दिया गया है। ये तो सिंपल सी बात है, अपने आप से बात करना बच्चा शुरू शुरू में करता है, और ये किसने कहा है, कौन सा बच्चा बताएगा? वैसे तो क्वेश्चन यहाँ पर नहीं होना चाहिए था ये वाला, लेकिन आ गया है तो पूछ लिया गया, कोई बात नहीं। जल्दी से बताइए, अपने आप से अंतर्वाक, Hindi Pedagogy का क्वेश्चन है ये। क्या है? Hindi Pedagogy का क्वेश्चन है। Hindi Pedagogy में मैंने आपको ये बात बताई थी, किसमें? Hindi Pedagogy में बताई थी। अंतर्वाक किसमें आता है, जल्दी से बताइए। चलिए जल्दी से बताइए।
चलिए बहुत अच्छी बात है, बी वाइगोत्स्की महाराज ने कहा था। किसने? वाइगोत्स्की महाराज ने। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के अनुसार समीपस्थ विकास का क्षेत्र है। वाइगोत्स्की के अनुसार समीपस्थ विकास का क्षेत्र क्या होता है? अपने सीखे गए प्रयास में बड़ों की सहायता से लिए गया जो परिवर्तन आता है उसको हम क्या कहते हैं? समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहते हैं। बिल्कुल ए क्या है? बच्चों के द्वारा स्वतंत्र रूप से किया जा सकने वाला तथा सहायता के साथ किए जाने वाले कार्य के बीच में अंतर। अपने आप से 70 नंबर ला रहे थे, बड़ों की मदद से 120 लाए, दोनों के बीच में आया 50, यानी कि अंतर। ये अंतर क्या कहलाया? ZPD, ZPD zone of proximal development, बीच के अंतर। तो ऑप्शन नंबर ए सही लगाया जिस जिस बच्चों ने इसका ए लगाया, ठीक है, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे डैश चिंतन करते हैं। तो जल्दी से बताइए इसमें कौन सा सही होगा कि सही और गलत के बारे में, जैसे कि आपके 3 लेवल और 6 स्टेजेस के बारे में बात करी गई थी और हर स्टेजेस में हर लेवल में बच्चा जो है वो हिंस को कभी गलत मान रहा था और कभी सही मान रहा था। तो ये क्या होगा, अलग अलग आयु में अलग अलग तरीके से कर रहे थे बच्चे, क्योंकि बच्चों की कहानी के माध्यम से रखा गया था। तो जिस जिस बच्चे ने ए लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। ओके, बच्चे कह रहे हैं इलेवंथ का एकोमोडेशन होगा। चलिए इलेवंथ एक बार चेक कर लेते हैं क्या था क्वेश्चन। एकोमोडेशन, अरे यार कहां से एकोमोडेशन होगा? कुछ सीखे और सीखी गई बातों को प्रयोग में लाने की प्रक्रिया। आपको सिखाया गया ऐसे प्लस करना, 1 2 3 4, आपने लिख दिया 4। आपके सामने जब 3 जमा 3 आया तो आपने क्या करा, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 हो गया 6। आपने हूबहू जो सीखा वैसा का वैसे ही कर दिया, तो वो क्या कहलाता है, एसिमिलेशन कहलाता है। और ऑप्शन में तो एकोमोडेशन कहीं पर है ही नहीं मेरे डियर, तो जो जो बच्चा एकोमोडेशन कह रहा है वो गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सावधिक उचित तरीका है। देखिए नैतिक मूल्यों का क्या करना है, आपको विकसित करना है, तो उचित तरीका क्या होगा इसका जल्दी से बताइए। विनीत वर्मा जी आपकी बात सुन ली गई है, आपकी क्वेश्चन का आंसर आपने गलत बताया है, बाकी आपको सही करवा दिया गया, करना है तो देख लीजिए आप। <laughs> ऑप्शन ही में नहीं है बिल्कुल। चलिए जिस जिस बच्चों ने इसका ऑप्शन नंबर सी लगाया, क्या है, शिक्षकों एवं बड़ों के द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना। देखो पहला है कि सभा में बच्चों को नैतिक उपदेश देना। मैंने आपको बोला, एनसीएफ ने बोला किसी भी चीज को सिखाने के लिए उपदेश भाषण नहीं देना है हमें, ठीक है। क्या करना है, उसको माहौल देना है। नेक्स्ट है विद्यार्थियों के सामने एक परिस्थिति रखना और उस पर निर्णय लेने के लिए कहना। देखो क्या कहा गया, एक परिस्थिति रखी गई है। अब यहां पर हर बार परिस्थिति रख के तो नहीं करवा पाओगे ना, तो ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इसमें। बाकी शिक्षक और बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों का प्रदर्शन, आपको याद है ईवीएस जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो वहां पर एक गुड़िया मतलब चार पांच अपने जो बच्चे थे वो दादी के साथ गए थे किस चीज के लिए, सॉरी सात बच्चे थे, सात बच्चे गए थे अपनी दादी के साथ बीच पर घूमने के लिए, कुल्फी खाई और कुल्फी खाने के बाद कुल्फी वाले ने केवल पांच कुल्फी के पैसे लिए, दो के लेना वो भूल गया। तो बच्चे सोचने लगे चलो ठीक है यार हमारे तो दो के पैसे तो बचे, अच्छी बात है। लेकिन उस दादी ने उस कुल्फी वाले को सही से हिसाब बताया और बोला भाई आपने केवल पांच के लिए और हमने लिए सात कुल्फी, और दो कुल्फी उनके पैसे और कटवाए। तो यहां पर जो नैतिक मूल्य प्रदर्शित किया गया था वो बच्चों ने ज्ञान कभी भी उनके माइंड से नहीं भूला जाएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। ओके दादी थी, मामी थी, दादी नहीं थी। ओके डियर मेरे हिसाब से दादी ही थी, अब ध्यान नहीं है मुझे कहानी उसके बारे में, बाकी जो मेन बात थी वो ध्यान हो, दादी हो, चाची हो, मामी हो, फूफी हो, समझना है मेन, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को कहा जाता है। देखिए क्या बोल रखा है, कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। इन चारों में से बताइए क्या कहा जाता है। नैतिक तर्कण, नैतिक यथार्थवाद, नैतिक दुविधा। तो इन ध्यान रखिएगा, पहली बात क्या बोला गया है कि सही और गलत के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन को, आप सही है या गलत है उसके बारे में निर्णय ले रहे हो, ठीक है, निर्णय ले रहे हो, इस चीज को ध्यान रखिएगा। बिल्कुल क्या कहलाएगा, मॉरल रीजनिंग कहलाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने सही लगाया, बिल्कुल नैतिक दुविधा में, आपका मॉरल डिलेमा में हम दुविधा में बच्चों को डालते हैं, जैसे कहानी के माध्यम से कोलबर्ग ने डाला था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के पर, लॉरेंस कोलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालय में बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं। ध्यान रखिएगा कहां की बात करी गई है, प्राथमिक विद्यालयों में बात करी गई है, एक से लेकर पांचवी तक की बात करी गई है। तो जल्दी से बताइए सही आंसर कौन सा बच्चा बताएगा। ओके बच्चे कह रहे हैं सिक्सटीन्थ का बी होगा। चलिए एक बार मैं सिक्सटीन्थ को भी देख लेता हूं, पहले आप यहां पर बताइए इसका क्या होगा सही आंसर। प्राथमिक स्तर पर बोल रखा है और इन चारों में से बोल रखा है दो कौन से होंगे। अब मैंने आपको जो इमेज बताई, स्टेज बताई थी, जीरो से नौ बताई थी, नौ से बारह और बारह से आगे, ये तीन बताई थी मैंने आपको। अब नौ, एक से पांच जो होगी वो कहाँ आएगी आप सभी को पता है। बच्चा जो होता है पहली बार कितने पे आता है, छह से जाता है, छह सात आठ नौ, चार यहीं पर ही बीत गई। तो यहाँ पर सीधी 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 बात है, पहला और दूसरा आएगा। पहला क्या था, आज्ञा पालन एवं दंड अभिमुखता था, और दूसरा क्या था, किसी चीज के बदले कोई चीज मिलेगी तो कार्य करेगा, नहीं तो नहीं करेगा, यानी कि बी हो गया और ए हो गया, यानी कि कुछ चीज मिलेगा एक्सचेंज करेगा तो वो, तो ऑप्शन नंबर ए जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया। एटीन्थ का सी, सी कहां से लगा रहे हो डियर, सामाजिक अनुबंधन व व्यक्तित्व अधिकार। यहां पर जो होता है वो बच्चे का क्या होता है, अपने किसके ऊपर निर्भर करता है, वो करता है आपका ये था आई थिंक एज बारह, चौथी, तीसरी, चौथी, पांचवी, पांचवी है तो बारह से आगे में था, तो बारह में प्राथमिक में थोड़ी होता है यार, वो तो दसवीं उम्र तक प्राइमरी में रहते हो आप, बस बारह में थोड़ी होगा, ये तो गलत है, प्राइमरी में नहीं आता ये, ठीक है। चलिए सोलह पूछ रहे हैं बच्चे, अरे डियर सही तो है, बिल्कुल सही है, जिस जिस बच्चों ने इसको ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया हो। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रखा है, कोलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। तो अभी अभी बात बोली हमने कि कोलबर्ग ने क्या करना है, शिक्षकों में बच्चों में क्या करना है, नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। तो कैसे कर सकता है, कौन सा बच्चा बताएगा इसका? चलिए सी, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। बिल्कुल देखो क्या कर रहे हो आप, किसी नैतिक प्रकार की दुविधाओं में उसको क्या कर रहे हो, शामिल कर रहे हो। कोई भी आपको कठोर निर्देश नहीं देने होते हैं, कोई भी नियम बनाना नहीं होता है, या किसी भी प्रकार के धार्मिक शिक्षकों को महत्व, एक धार्मिक शिक्षकों को महत्व देकर नहीं करना होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, रोहित ने अजय की डेस्क से ली हुई पेंसिल वापस रख दी क्योंकि उसे पकड़े जाने पर सजा मिलने का डर था। यह कोलबर्ग के किस स्तर को बताता है या जताता है या दिखलाता है? तो जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा। पहले उसने पेंसिल चुराई और पेंसिल चुरा के उसने वापस रख दी, तो यहां पर वो क्या कर रहा है, तो यहां पर बच्चा वो दिखा रहा है क्या, तो यहां पर बच्चा दिखा रहा है कि अगर चोरी करेगा तो उसको दंड मिलेगा, और दंड मिलना, चोरी करना वो किस में आता है, तो वो आता है आपका किस में, ऑप्शन नंबर ट्वेल्थ का ए, पूर्व परंपरागत। <laughs> नहीं डियर, पूर्व परंपरागत नहीं होगा, इसका होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। देखिए समझिए, मैंने आपको एक स्टोरी बताई थी कि बच्चे को एक पेंसिल ली गई और पेंसिल लेकर बच्चे ने क्या करा, अपने दोस्त के बैग में वापस रख दी। किस चीज के लिए? दंड से बचने के लिए। लेकिन वो मैंने आपको बोला था एज ए एग्जाम्पल के रूप में दंड आज्ञा पालन अभिमुखता। लेकिन दंड आज्ञा पालन अभिमुखता में होता क्या है, कोई भी काम जो होता है वो दंड से बचने के लिए, अब यहां पर दंड से बचने के लिए किया जाना हो तो वो पूर्व परंपरागत स्तर में तो आएगा पहली स्टेज के अंतर्गत, लेकिन यहां पर बोला गया ध्यान रखेगा, ली थी पेंसिल लेकिन वापस उसने रख दी, यानी कि चोरी करी थी। अब चोरी करने वाली बात किसके ऊपर होती है, और चोरी करने के बाद उसको क्या करा गया, वापस रख दी, किस चीज से, सजा से बचने के लिए। तो बी इसका बेस्ट ऑप्शन है। क्यों, चलते हैं वापस थ्योरी पर। कहां गई मेरी थ्योरी, आजा मेरे भाई, ये रहा। क्या है, ये व्यक्ति चोरी कर रहा है और चोरी करना क्या माना जाता है, गलत माना जाता है, समाज का नियम सर्वव्यापी माना जाता है। ओके, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जिस जिस बच्चे ने बी लगाया था, B is the right answer. ठीक है, ये रहा, यही है ना, हाँ यही है, B is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। कोलबर्ग के अनुसार वह स्तर जिसमें बालक की नैतिकता भय व दंड के कारण नियंत्रित होती है। ये देखो क्या बोल रखा है, भय एवं दंड के कारण नियंत्रित होती है। तो इसका क्या होगा, तो इसका आप सही आंसर बताइए। जो पहले आप आंसर बता रहे थे वो इसका आंसर होगा, जिसको हम पूर्व नैतिक क्या बोलते हैं, प्रीमोलर या फिर अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो पूर्व नैतिक, इसके अंदर बच्चा क्या है, दंड एवं भय के कारण उस गन पॉइंट पर रखकर उसको काम करवाया जा रहा है। क्या, गन पॉइंट पर रखकर उसको काम करवाया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर जिस जिस बच्चों ने फर्स्ट लगाया वो बिल्कुल, हाँ जी, इसका फर्स्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए यहां पर बोल रखा है कर्नल। अब इंग्लिश में जो है वो कर्नल की स्पेलिंग गलत हो गई है, कोई बात नहीं, वैसे कॉर्नल की स्पेलिंग, चलिए कोई कौन बच्चा बताएगा कर्नल की स्पेलिंग क्या होती है। कर्नल की स्पेलिंग ये नहीं होती है, क्या होती है कर्नल की स्पेलिंग वो बताइए। कर्नल सिंह कानूनी कार्यवाही तथा खर्च के बावजूद आयकर नहीं देते हैं। वह सोचते हैं कि वह एक भ्रष्ट सरकार को समर्थन नहीं दे सकते हैं जो अनावश्यक बांधों के निर्माण पर लाखों रुपए खर्च करती है। वह संभवतः कोलबर्ग के नैतिक विकास के किस आवश्यकता में है, तो किस आवश्यकता में है, कौन सा बच्चा बताएगा। I N I A L नहीं आता डियर, एन ई एल आता है। ठीक है, कर्नल की स्पेलिंग सही में लिखी है जिस जिस बच्चों ने लिखी है, C O N O N E L, ये होती है कर्नल की स्पेलिंग। ठीक है, चलिए तो किस किस अवस्था में बच्चे कह रहे हैं लास्ट वाली में होगी, बिल्कुल ऑप्शन नंबर फोर्थ, जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया, पोस्ट में। क्यों? क्योंकि यहां पर उनका अपना खुद का निर्णय है, चाहे पूरी की पूरी सरकार एक तरफ हो जाए, लेकिन उनका निर्णय क्या है कि वो इनकम टैक्स देकर वो जो सरकार बांधों में निर्माण कर रही है, लोगों को अपनी जमीन खाली करनी पड़ रही है, उसके लिए वो तैयार नहीं है। तो पूरी दुनिया एक तरफ, वो एक तरफ। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को कहा जाता है। तो कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन को, ये तो क्वेश्चन तो दोबारा सेम ही हो गया, हमने बात कर ही ली थी, छोड़ दीजिए इस क्वेश्चन को, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्न आवश्यकताओं में लोगों की आस तथा इच्छाएं पूरी करने के संदर्भ में सही या गलत का निर्णय लेता है। ध्यान रखिएगा, लोगों की आस और इच्छाओं को पूरी करने के लिए सही और गलत का निर्णय ले रहा है। इसका बताइए मुझे कौन सा बच्चा सही आंसर बताएगा, कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा। चलिए एक चीज मैं बता देता हूं आपको, nice boy and nice girl की प्रवृत्ति पूछी गई है। चलिए nice girl and nice girl की प्रवृत्ति पूछी गई है, कौन सा बच्चा बताएगा इसका? ट्वेंटी फोर्थ का डी, अरे हट गंदे बच्चे। ऑप्शन नंबर सी, अवस्था थर्ड में है, स्टेज पूछी गई है ना कि लेवल पूछा गया है। तीसरी अवस्था में nice boy and nice girl की प्रवृत्ति नहीं होती।
तो क्या कर रहा है? आशा तथा इच्छाओं के अनुसार। अरे मेरा बाबू कितना प्यारा है, मेरा बच्चा सबसे अच्छा है, सारी बात मानता है, तो ये करवाकर आप अपनी आशा और इच्छाओं बच्चों के सामने प्रकट कर रहे हो और उसके अनुसार जब बच्चा कार्य करेगा तो अवस्था तीन में होगा। बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत एवं उनके विभिन्न स्तरों के अनुसार निम्न में से कौन सा सोपान उनके द्वारा प्रतिपादित नहीं है? तो कौन सा उनके द्वारा प्रतिपादित नहीं है, जल्दी से बताइए। इन चारों में से लॉरेंस कोलबर्ग के अनुसार कौन सा बच्चा बताएगा? देखते ही लगा लेना चाहिए था, ये जीन पियाजे के द्वारा दिया गया है, ना कि लॉरेंस कोलबर्ग के अनुसार। तो ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल डियर ए जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया है, ठीक है। नेक्स्ट सिद्धांत क्रिया प्रसूत अनुबंधन। क्या नाम है? क्रिया प्रसूत अनुबंधन नाम है, जो कि एक और नाम से जाना जाता है इंस्ट्रूमेंटल। अब क्या बोला है? इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग। अब दोनों में से कोई भी नाम, कई बार ये डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि नैमित्तिका यानी कि इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनर जो है वो किसने दी है, तो ये भी ध्यान रखिएगा किसने दी है, बी एफ स्किनर ने ही दी है। ओके, अब इसमें क्या कहा गया है, तो इस तरह के अनुबंधन का अन्वेषण स्वयं प्रथम किसने करा है, बी एफ स्किनर ने करा है। पहला बिंदु ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा, ऐच्छिक अनुक्रियाओं के घटित होने का अध्ययन किया जो प्राणी द्वारा अपने पर्यावरण में सक्रिय होने पर होती है, यानी कि अपने पर्यावरण में जो बच्चा एक्टिव है, जो चीज सीख रहा है, उसका अध्ययन कर रहा है, वही क्या कहलाता है आपका क्रिया प्रसूत अनुबंधन। आगे बोल रखा है जो जानवर और मन मानव या मनुष्य द्वारा ऐच्छिक रूप से प्रकट की जाती है और उनके नियंत्रण में रहती है उसे क्रिया प्रसूत अनुबंधन कहा जाता है। कहने का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी जानवर, कोई भी व्यवहार कर रहा हो, कोई भी कार्य कर रहा हो जिस पे उसका पूरा का पूरा नियंत्रण हो, उसको हम क्या कहेंगे, क्रिया प्रसूत अनुबंधन कहेंगे। ओके, यहां से बस आपको इतना पता होना चाहिए क्रिया प्रसूत अनुबंधन क्या होता है। इसी का दूसरा नाम इंस्ट्रूमेंटल किसने दिया है, बी एफ स्किनर ने दिया है। बस इससे ज्यादा जान, जानने की जानकारी नहीं है आप में, इतना ही आपके लिए बहुत है यहाँ पर, ठीक है। सुजी, सुनील जी कह रहे हैं कि सर आप है ना सीडीपी के पेपर कब करवाओगे? डियर सीडीपी के पेपर आप एक बार प्लेलिस्ट चेक करो, ऑलरेडी करवाए हुए हैं, ठीक है। आप शायद लेट जुड़े हो इसलिए आपको पता नहीं है, आप एक बार जाकर प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, स्किनर ने जो है वो किसके ऊपर प्रयोग करे थे? चूहे और कबूतरों पर प्रयोग करे थे। डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन से किसने करे थे, लेकिन सीटेट में नहीं, यूपी टेट वगैरह में पूछ लिए जाते हैं, रिट वगैरह में पूछ लिए जाते हैं, तो आप ध्यान रख सकते हो। स्किनर जो थे उन्होंने चूहे के ऊपर भी और कबूतरों के ऊपर भी, दोनों पर प्रयोग करे थे, लेकिन चूहे पर किया हुआ प्रयोग ज्यादा सफल रहा था, कबूतर वाला प्रयोग इतना सफल नहीं रहा था। इसलिए इन्होंने जो चूहे पर प्रयोग किया था और इसके लिए जो बॉक्स बनाया था, जो कि आप नीचे फिगर में देख रहे हो, इसको क्या कहा जाता है? स्किनर बॉक्स कहा जाता है।
अब इस बॉक्स में था क्या? तो देखो इस बॉक्स में था एक डिस्पेंसर लगा हुआ बाहर जिसमें फूड था, एक पाइप की नली थी जो कि अंदर आ रहा था किसमें, उस डब्बे में। ऑक्सीजन लेने के लिए छेद थे डब्बे में, अंदर एक लीवर था जिसको दबाने से भोजन जो था वो डिस्पेंसर के अंदर आ जाता था निकल के, ठीक है। अब ये भोजन जो खा लेता था, इसी चीज को चूहे ने एक घंटा इधर उधर प्रैक्टिस करने के बाद उसने एक बार दबा दिया, गलती से उसको भोजन मिल गया। फिर उसने दो घंटे में क्या करा, इसको चार बार दबाया। फिर तीन घंटे में उसने इसको क्या करा, पचास बार दबाया। चार घंटे में इसने इसको कितनी बार दबाया, पांच सौ बार। मतलब हर बार उसकी जो कार्य करने की तीव्रता थी वो क्या हो रही थी, तेज हो रही थी। क्यों? क्योंकि उसको लीवर दबाने पर बार बार क्या मिल रहा था, भोजन मिल रहा था, यानी कि उसको क्या मिल रहा था, पुनर्बलन मिल रहा था। बस यहां से क्वेश्चन यही पूछ लिया जाता है कि फादर ऑफ रीइंफोर्समेंट यानी कि पुनर्बलन के जनक किसको माना जाता है, तो वो स्किनर साहब को ही माना जाता है। ये पूरा का पूरा जो प्रयोग था वो स्किनर के ऊपर ही था। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सर इंटेलिजेंस एंड पर्सनैलिटी की थ्योरी इंपॉर्टेंट है? हाँ जी बिल्कुल डियर, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे चलें। अभी इस पूरे के पूरे प्रयोग करने के बाद इंपॉर्टेंट जो टर्म दिए गए थे, महत्वपूर्ण संप्रत्यय दिए गए थे, क्या थे महत्वपूर्ण संप्रत्यय? तो तीन महत्वपूर्ण संप्रत्यय थे, जिसमें पहला आ जाता आपका पुनर्बलन यानी कि रीइंफोर्समेंट, यानी कि पूरा का पूरा जो प्रयोग था वो किसके ऊपर था, रीइंफोर्समेंट के ऊपर ही था। अब क्या बोला रीइंफोर्समेंट यानी कि पुनर्बलन को, वह वस्तु, घटना अथवा सूचना जो कार्य करने की पुनरावृत्ति या व्यवहार की पुनरावृत्ति बढ़ा दे उसे हम क्या कहते हैं, पुनर्बलन कहते हैं। कहने का मतलब यहां पर यह है कि वह वस्तु, घटना अथवा सूचना जो आपके कार्य करने में क्या ले आए, तीव्रता ले आए, तेजी ले आए, उसको हम क्या कहते हैं, पुनर्बलन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के रूप में चूहा ने जो देखा चौथे घंटे में पांच सौ बार उस लीवर को दबाया। क्यों? क्योंकि उसको भोजन मिल रहा था। भोजन किस रूप का कार्य कर रहा था, पुनर्बलन का कार्य कर रहा था। अगर आपसे पूछा जाए कि पुनर्बलन कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक होता है सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव और दूसरा होता है नकारात्मक यानी कि नेगेटिव। ओके, ध्यान रखिएगा, पुनर्बलन पूछा जाए कितने प्रकार के होते हैं तो दो प्रकार के, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। अब दोनों में क्या डिफरेंसेस है, चलिए समझ लेते हैं। यदि कार्य का परिमाण सुख, संतोष, आनंद प्रदान करने वाला हो तो क्या कहलाएगा आपका, वो सकारात्मक कहलाएगा। ध्यान रखिएगा, मैंने क्या बोला आपका, यदि किसी भी कार्य का परिमाण जो होता है वो आपको सुख देता है, संतोष देता है, आनंद प्रदान करता है, तो कार्य क्या कहलाता है, अच्छा। जैसे कि आपने कोई कार्य करा, उसके बदले में आपको शाबाशी मिली या फिर कोई चॉकलेट मिली, प्राइज मिला, पुरस्कार मिला, इनाम मिला, कुछ भी मिला हो, क्या है, संतोषजनक है वो कार्य, तो वो क्या कहलाएगा, सकारात्मक कहलाएगा। उसी के विपरीत किसी भी कार्य के प्रति करने पर आपको जुर्माना, कष्ट या शोरगुल, इन तीनों चीजों को मिलता हो और उससे बचने के लिए आप कोई व्यवहार करते हो तो वो क्या कहलाता है? नकारात्मक। ध्यान रखिएगा, जुर्माना, कष्ट, शोरगुल किसी भी प्रकार का पुनर्बलन नहीं है। इनसे बचने के लिए आप जो व्यवहार कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने एक रेड लाइट क्रॉस कर दी और आपको पुलिस वाला पकड़ने वाला है फाइन काटने के लिए, लेकिन आपने बचने के लिए क्या करा, उसकी आड़ी टेढ़ी भगाकर अपनी बाइक भगाकर ले गए आप। तो क्या करा आपने, उस दंड से बचने के लिए जो व्यवहार करा ना, वो आपका नकारात्मक पुनर्बलन था। ओके, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, दंड, जुर्माना, कष्ट, शोरगुल ये किसी प्रकार का पुनर्बलन नहीं होता है। इनसे बचने के लिए आप जो व्यवहार करते हो वो पुनर्बलन होता है। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसका पीडीएफ डियर मैं आपको बता चुका हूं, इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा इसका पीडीएफ, ठीक है। Thank you Shivani ji, Shivanji जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो यहां तक पता चल गया पुनर्बलन क्या है, दो प्रकार के होते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक, नकारात्मक, ठीक है। आगे चलें तो पुनर्बलन का समय, यानी कि आपसे पूछा जाए कि पुनर्बलन आखिर दिया कब जाना चाहिए, उसका टाइमिंग क्या होना चाहिए, तो पुनर्बलन का जो समय होता है वो दो प्रकार का होता है। पहला सतत यानी कि कॉन्टिन्यूअस, दूसरा आंशिक यानी कि पार्शियल, यानी कि कभी-कभी किसी विशिष्ट कार्य के लिए, ठीक है। अब सतत क्या होता है, देखिए सतत का मतलब कॉन्टिन्यूअस का मतलब लगातार, यानी कि जब पुनर्बलन जो होता है लगातार प्रत्येक कार्य के लिए, चाहे वो कोई सा भी कार्य हो, हर कार्य के लिए आप क्या कर रहे हो, शाबाशी दे रहे हो, उसको प्राइज दे रहे हो, उसको उसकी पीठ थपथपा रहे हो, कैसा भी हो सकता है पुनर्बलन, मतलब हर कार्य के लिए आप क्या कर रहे हो, पुनर्बलन दे रहे हो उसको, ठीक है। तो वो क्या कहलाएगा, सतत कहलाएगा। और इस पुनर्बलन के बंद करते ही व्यक्ति क्या करना कर बंद कर देता है, कार्य करना बंद कर देता है। ध्यान रखिएगा, अगर आप प्रत्येक कार्य के लिए बच्चे को रीइंफोर्स करोगे, पुनर्बलन दोगे, तो बच्चा एक समय के बाद जब आप उसको पुनर्बलन देना बंद करोगे तो वो कार्य करना भी बंद कर देता है, जैसे कि सतत में होता है। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे बोल रखा है कि आंशिक पुनर्बलन, आंशिक पुनर्बलन क्या होता है, तो ये कभी-कभी विशिष्ट कार्यों के लिए दिया जाता है। देखो मैंने पहले बोला था आंशिक मतलब वो पुनर्बलन जो कभी-कभी किसी हम खास कार्य के लिए देते हैं, किस, किसके लिए, किसी विशिष्ट कार्य के लिए, किसी स्पेसिफिक वर्क के लिए देते हैं। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने देखा होगा, आपके फादर ने बोला होगा कि बेटा अगर तू बोर्ड के एग्जाम में अच्छा नंबर लाएगा तो मैं तुझे बाइक दिलाऊंगा या फिर साइकिल दिलाऊंगी, कुछ भी हो सकता है। तो वो क्या था, हम किसी विशिष्ट कार्य के लिए क्या दे रहे थे, हम उसको पुनर्बलन दे रहे थे, ठीक है। इसके जारी रखने पर या फिर रोक देने पर व्यक्ति कार्य करना जारी रखता, बंद नहीं करता। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आप काम करते हो किसी कंपनी के लिए, किसी व्यक्ति के लिए, तो वो आपको मंथली सैलरी देता है और अच्छा काम करते हो तो इंसेंटिव देता है। तो अगर आपको सैलरी और इंसेंटिव देना बंद कर देगा तो आप उसके लिए काम करोगे? नहीं करोगे। तो वो प्रकार का पुनर्बलन कैसा होता है, सतत पुनर्बलन होता है। लेकिन कुछ ऐसे कार्य जैसे कि आपकी मदर, आपकी मम्मा, आप कई बार ऐसे काम कर देते, आपकी मम्मा, आप अपने, अपनी मम्मा के लिए क्या करते हो, स्पेशल गिफ्ट वगैरह दे देते हो या कुछ और भी दे देते हो कई बार। तो आपकी मम्मा आप गिफ्ट दोगे या नहीं दोगे तब भी वो आपके लिए काम करेंगी, तब भी वो आपकी सहायता करेंगी, आपकी रख रखाव करेंगी। तो वो ऐसा काम है जारी रहेगा, दोगे तब भी, नहीं दोगे तब भी जारी रहेगा पुनर्बलन। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। यह पुनर्बलन जो होता है वो सतत की तुलना में क्या होता है, अधिक प्रभावी होता है, अधिक उपयोगी होता है। अगर आप हर किसी कार्य के लिए पुनर्बलन देते रहोगे तो बच्चे को एक प्रकार के बाद आदत हो जाएगी, नहीं दोगे तो कार्य करना बंद हो जाएगा। ओके, इसलिए कहा जाता है कि इन दोनों में से कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सतत पुनर्बलन की तुलना में आंशिक पुनर्बलन जो होता है वो बहुत बेटर होता है, मोर सफिशिएंट होता है उससे। ओके, जो कि कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के। आंशिक पुनर्बलन ध्यान रखिएगा, सतत प्रकार के कोई प्रकार नहीं है। आंशिक पुनर्बलन जो होता है वो दो प्रकार के होते हैं, जो कि एक समय के अनुपात पे दिया जाता है और जो एक आधार के रूप में यानी कि रेशो के रूप में दिया जाता है। तो आंशिक पुनर्बलन कितने प्रकार के हो गए, एक अंतराल, जो दूसरा अनुपात। ध्यान रखिएगा, अंतराल यानी कि किसी समय के आधार पर देते हो तो उसको अंतराल पुनर्बलन कहा जाता है। जैसे कि हर महीने सैलरी मिलती है तो समय के आधार पर मिल रहा है, तो क्या है वो आपका अंतराल पुनर्बलन है। और अनुपात की बात मानी जाए तो अनुपात जो होता है, ध्यान रखिएगा, अगर अनुपात के आधार पर देते हो आप, यानी कि वेटेज जितनी ज्यादा दोगे उतना ही, ओके, तो अनुपात के आधार पर देते हो तो क्या कहलाएगा, अनुपात पुनर्बलन कहलाएगा। अब ध्यान रखिएगा, अनुपात पुनर्बलन जो होता है वो अंतराल पुनर्बलन की तुलना में क्या होता है, बेहतर माना जाता है। आप सभी को पता है, अगर मैं आपको सौ रुपये दूंगा और आपसे बोलूंगा या आपको सौ रुपये चाहिए कि आपको हजार रुपये चाहिए, तो सीधी सीधी सी बात है, आप बोलोगे मुझे हजार रुपये चाहिए, सौ रुपये मैं क्यों लूं, वो तो कम है। तो अनुपात जिसकी ज्यादा होती है वही तो बेहतर माना जाएगा आपका पुनर्बलन। तो वही यहाँ पर बात है कि अनुपात जो होता है वो अंतराल पुनर्बलन की जो माकिफ उसके मुताबिक क्या होता है, बेहतर माना जाता है। ओके, और अनुपात पुनर्बलन जो होता है वो अंतराल पुनर्बलन की तुलना में, ये तो दोबारा रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए इस पॉइंट को। अनुपात पुनर्बलन आपको ध्यान रखना है कि बेटर होता है इन दोनों में से। लेकिन बी एफ स्किनर जो थे उन्होंने क्या कहा, ना ही अनुपात बेहतर है ना ही अंतराल बेहतर है, इन दोनों का जो मिश्रण होगा, इन दोनों का जो मिश्रित पुनर्बलन निकलेगा वो सबसे बेटर होगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। अगर पूछा जाए कि अंतराल और अनुपात में से कौन सा बेटर है तो अनुपात बेटर है। अगर आपसे पूछा जाए कि स्किनर किसको बेटर मानते हैं तो इसके मिश्रित रूप को पुनर्बलन को बेटर मानते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस बिंदु को। <laughs> सभी को समझ में आ गया होगा।
चलिए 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 चलिए, बहुत अच्छी बात है, आगे चलते हैं। आगे चलें तो पुनर्बलन की मात्रा यानी कि अमाउंट, ध्यान रखिएगा, मात्रा में अधिक पुनर्बलन कम की तुलना में अच्छा माना जाता है। जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बताया कि अगर मैं आपको सौ रुपये दूंगा और आपसे बोलूंगा आपको हज़ार चाहिए कि सौ चाहिए, तो आप सीधी सीधी बोलोगे कि मुझे हज़ार चाहिए। तो सीधी सीधी सी बात है, मात्रा में अधिक पुनर्बलन कम की तुलना में क्या होता है, अच्छा माना जाता है। लेकिन तुरंत दिया गया पुनर्बलन कम की या फिर अधिक की तुलना में ज्यादा प्रभावी होगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मैंने आपको दिया कि आपको सौ रुपये चाहिए कि हजार रुपये चाहिए, और मैंने आपको यह भी शर्त रख दी कि जिस जिस बच्चे को सौ रुपये चाहिए उसको अभी मिलेंगे, और जिस जिस बच्चे को हजार रुपये चाहिए वो जो बच्चे को मिलेगा कब, सीटेट में अगर आप पास हो गए तब मिलेगा। तो यहां पर क्या होंगे, सारे के सारे बच्चे कहेंगे कि नहीं सर हमें सौ ही रुपये दे दो, सीटेट के बाद हमें पता नहीं मिले ना मिले तो सौ ही रुपये ले लेते हैं। तो वही वाली बात है कि पुनर्बलन जो होता है वो कम या अधिक की तुलना में ज्यादा प्रभावी तब होगा जो तुरंत पुनर्बलन दिया जाए, जो ऑन द टाइम दिया जाए। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक है। बच्चे कह रहे हैं सर कोहलर की क्वेश्चन की थ्योरी भी करवा दीजिए। इनसाइड थ्योरी डियर आपने देखी नहीं है, आप एक बार देख लीजिएगा। कोहलर और कोफ्का दोनों की थ्योरी करवा रखी है, सिगमंड फ्रायड की भी थ्योरी करवा रखी है मैंने, एक बार जाकर देख लीजिएगा आप, ठीक है। तो वही वाली बात है कि मात्रा में अधिक पुनर्बलन जो दिया जाता है वो कम की तुलना में बेहतर तो माना जाता है, लेकिन कल परसों नरसों देने की बजाय तुरंत जो पुनर्बलन दोगे वो ज्यादा प्रभावी होगा, चाहे वो मात्रा में कम हो या ज्यादा हो, उसके ऊपर निर्भर नहीं करता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। चलिए, पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा आप सभी को, पुनर्बलन। दूसरा पॉइंट आ जाता है आपका ढालना यानी कि शेपिंग। ये क्या होता है कि किसी भी विषय या फिर विदेशी भाषा को छोटे-छोटे भागों में बांटकर जब आप सिखाते हो तो उसको क्या कहा जाता है, ढालना कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के रूप में जैसे कि कोई भी आप सीखते हो कोई चीज, जैसे कि आपको पहले प्लस सिखाया जाता है, माइनस, फिर मल्टीप्लाई, फिर डिवाइड, ऐसे करके सिखाया जाता है छोटे-छोटे भागों में। ऐसा क्यों है? क्योंकि बच्चे के ऊपर एक बार में ही बर्डन ना आ जाए, बच्चे धीरे-धीरे सारे कार्य को सीखे, आसानी से सीखें, इसलिए ऐसा किया जाता है। तो किसी भी विषय या विदेशी भाषा को, लैंग्वेज को अगर आप छोटे-छोटे रूप में भाग में तोड़-तोड़ कर सिखाते हो तो उसको क्या कहा जाता है, शेपिंग कहा जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और लास्ट आ जाता है आपका श्रृंखलन यानी कि चेनिंग, यानी कि जो भी आप सिखा रहे थे छोटे-छोटे भागों में उसको क्या कर रहे हो, एक दूसरे से जोड़ते हुए सिखाते हुए चल रहे हो। क्या कहा आपका, एक दूसरे, जैसे कि आपको प्लस सिखाया, फिर माइनस सिखाया, फिर मल्टीप्लाई जब सिखाओगे तो प्लस और माइनस दोनों का ज्ञान आपको रिपीट किया जाएगा। जब आपको डिवाइड सिखाया जाएगा, जब मल्टीप्लाई प्लस माइनस तीनों का ज्ञान रिपीट किया जाएगा, एक दूसरे से जोड़ते हुए चला जाएगा। ओके, इसी के अनुसार जो स्किनर थे उन्होंने कबूतर को किस पर चलवाना सिखा दिया था, आठ के आकार पर चलना सिखा दिया था, यानी कि कबूतर से आठ बनवा दिया था उन्होंने। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक दाना यहां रखा, एक दाना यहां रखा, एक दाना यहां रखा, एक दाना यहां, एक दाना यहां, एक दाना यहां, ऐसे करके आठ के आकार में दाना रखा उसने, और कबूतर जो दानों को खाता रहा। आखिर में जाके कबूतर को प्रैक्टिस होगी आठ बनाने की। तो ये क्या है, टुकड़े टुकड़ों में उसको खाना दिया, यानी कि टुकड़े टुकड़े में सिखाया और आखिरी में उनको एक दूसरे से जोड़ते हुए चले। इसलिए कबूतर वाला प्रयोग इत-, इनका इतना सफल नहीं रहा था, इतना इनकी मान्यता नहीं मिली थी। ठीक है Heena ji, previous year paper करवा रहा हूं, आप एक बार प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए। कई बच्चों को तो यही नहीं पता मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा भी रहा हूं कि नहीं करवा रहा हूं। <laughs> चलिए इतना समझ में आ गया आप सभी को आई थिंक। चलिए इससे एजुकेशन इंप्लीकेशन क्या निकलता है एक बार वो समझ लेते हैं। पहला, व्यक्ति को या फिर बच्चे को पुरस्कार देकर हम क्या करते, कर सकते हैं, अच्छी आदत उत्पन्न की जा सकती है। और स्किनर ने कभी भी दंड को फोकस नहीं किया है, महत्वपूर्ण नहीं माना है। उन्होंने कहा है कि बच्चे को जो भी आदत उत्पन्न करानी है वो हम कैसे उत्पन्न कर सकते हैं, पुरस्कार देकर या फिर किसी अच्छे बिहेवियर को देकर, ना कि उनको दंड से, मारपीट से, किसी भी चीज से हम नहीं करना चाहिए। ओके, साथ ही साथ में स्किनर के अनुसार किसी भी विषय को क्या करना चाहिए, छोटे-छोटे भागों में बांटकर एक दूसरे से जोड़ते हुए सिखाया जाना चाहिए, यानी कि चेनिंग या और ढालना, शेपिंग, इन दोनों की बात करी जा रही है। तो आपको यहां से पूरा का पूरा जो क्वेश्चन निकल के आया, आपको यहां से ये निकल के आया कि पुनर्बलन जो था, फादर ऑफ रीइंफोर्समेंट किसको कहा जाता है, बी एफ स्किनर को। वो पुनर्बलन कब दिया जाता है, कौन सा बेस्ट है, साथ ही साथ में टुकड़ों में सिखाना चाहिए, आपस में जोड़कर सिखाना चाहिए, दंड को महत्व नहीं दिया जाना चाहिए। ये सारे के सारे पॉइंट निकल के आए आपके बी एफ स्किनर के थ्योरी से। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से सभी को। डियर केवीएस के फॉर्म लास्ट ईयर ही निकलने थे लेकिन अब तक नहीं निकले, वो कोविड नाइनटीन की वजह से। ये ईयर जो होगा ना, ध्यान रखिएगा, ये 2021 जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अपने आप में ही बहुत सारी वैकेंसीज निकलेंगी, जैसे कि डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसीज निकलेंगी, या फिर आप यूपी में हो तो सुपर टेट की वैकेंसीज निकलेंगी, या फिर केवीएस की वैकेंसीज निकलेंगी, एनवीएस की वैकेंसीज निकलेंगी, साथ ही साथ में राजस्थान की यानी कि रिट की वैकेंसीज तो निकल चुकी ही है। तो ये साल अपने आप में ही इंपॉर्टेंट है, काफी सारी वैकेंसीज निकल कर आएंगी इस साल में। तो सीटेट आप अपना क्रॉस कर लीजिएगा, सीटेट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला इन सभी में, बस रिट को छोड़कर। रिट में किसी भी प्रकार का टेट नहीं चाहिए होता है। D triple S B, super TET, KVS, NVS, इन सब में आपका अपने आप में ही सीटेट चाहिए होता है। तो बहुत सारी वैकेंसीज निकलेंगी, लेकिन जैसी कोई ऑफिशियल न्यूज आएंगी तभी आपके सामने देखने को मिलेगा। ठीक है, सुपर टेट कब तक निकलेंगे डियर? अगस्त से पहले मुझे लगता नहीं है निकलेंगी। क्यों? क्योंकि इस मार्च में आपके पंचायत के इलेक्शन है, तो पंचायत के इलेक्शन में तो कुछ होगा नहीं, और नेक्स्ट ईयर इलेक्शन है, और इलेक्शन से पहले आप सभी को पता है हमारी गवर्नमेंट सो के जग जाती है, वैकेंसीज निकालती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट थ्योरी आ जाती है आपकी किसकी, तो ई एल थॉर्नडाइक की, जो कि क्या नाम है, प्रयास एवं भूल का सिद्धांत, जिसको एक और नाम से जाना जाता है उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत। ये दोनों के दोनों इन्हीं के नाम है, जिसको इंग्लिश में ट्रायल एंड एरर थ्योरी कहा जाता है। किसने दी है? तो ये ई एल थॉर्नडाइक जो थे उनके द्वारा दिया गया था। इन्होंने क्या कहा? तो इन्होंने कहा कि व्यक्ति जैसे जैसे प्रयास करता है उसकी गलतियों की मात्रा कम होती जाती है, और अंत में व्यक्ति जो है विषय को सीख लेता है। इसी तरीके से उद्दीपन अनुक्रिया का संबंध जो होता है वो मजबूत होता है। क्या बोला इन्होंने कि प्रयास करने से जो गलतियां होती हैं वो धीरे-धीरे कम होती है और आखिरी में जो है हम विषय को या काम को सीख लेते हैं। जैसे कि इन्होंने एक प्रयोग करा बिल्ली के ऊपर, बिल्ली को इन्होंने डाल दिया पिंजरे में और पिंजरे के बाहर रख दिया खाना। अब पिंजरे के अंदर एक लीवर लगा हुआ था जिसको दबाने से गेट खुल जाता था पिंजरे का और बिल्ली बाहर आकर खाना खा सकती थी। ये पूरा का पूरा प्रयोग करा इन्होंने। काफी देर बाद बिल्ली भटकने के बाद उस लीवर को दबाती है और अपना जो पिंजरे का जाल था वो खोलकर बाहर आकर खाना खा जाती है। ओके, तो यहाँ पर तीन चीजें निकल के आई महत्वपूर्ण। क्या क्या तीन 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 चीजें निकल के आई? तो थॉर्नडाइक के अनुसार सीखने के लिए निम्नलिखित परिस्थिति का होना आवश्यक है। किस किस का? पहला ड्राइव यानी कि चालक, दूसरा गोल यानी कि लक्ष्य, तीसरा बाधा यानी कि हर्डल। अब देखो चालक यहां पर कौन था? तो बिल्ली थी। गोल क्या था उसका यहां पर? खाना खाना। और बाधा क्या थी यहां पर उसकी? पिंजरा। तो ये तीन चीजों का होना आवश्यक है। अगर ये तीनों चीजें हैं तो व्यक्ति जो है प्रयास एवं भूल के सिद्धांत का अनुपालन करता है। ओके, इतनी बात समझ में आ गई। आगे चलते हैं। लॉ जो थे इनके यानी कि सीखने के जो नियम थे वो आपके वैसे तो बहुत सारे नियम हैं लेकिन हम केवल आठ को पढ़ेंगे जिसको दो भागों में बांटा गया है। एक है आपका मेन नियम यानी कि मेन रूल्स, दूसरा आपका सहायक नियम जिसको आप सेकेंडरी लॉ या फिर आपको अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, मुख्य नियम और दूसरा सहायक नियम। मुख्य नियम में आपके तीन नियम आते हैं। पहला तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम। ये ही तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलते हैं। Law of readiness, law of effect, law of exercise. बाकी सहायक नियम में ये पांच इंपॉर्टेंट है। बहु अनुक्रिया का नियम, आंशिक अनुक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, सहदक्षता का नियम और सहचारकता स्थानांतरण का नियम। यानी कि ये पांच नियम हम सहायक में पढ़ेंगे और ये तीन नियम हम मुख्य में पढ़ेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि निम्नलिखित में से मुख्य नियम कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के नियम होते हैं। बस इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए अब चलते हैं, इनको एक एक करके पढ़ते हैं। पहला, सीखने के मुख्य नियम, मेन रूल्स ऑफ लर्निंग क्या है? पहला, तत्परता का नियम यानी कि लॉ ऑफ रेडीनेस। ये क्या होता है? तो किसी भी कार्य को करने की शारीरिक और मानसिक क्षमता यदि बच्चा सीखने के तत्परता है तो व्यक्ति या बच्चा कार्य को जल्दी सीखता है और आसानी से सीखता है। कहने का मतलब यहां पर यह है कि किसी भी कार्य को करने से पहले बच्चे को शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से क्या करना चाहिए? तत्पर करना चाहिए, तैयार करना चाहिए, उसके अंदर रुचि उत्पन्न करना चाहिए। अगर बच्चे को हमने तैयार कर दिया, उसके अंदर रुचि उत्पन्न कर दी किसी कार्य को सीखने के प्रति, तो व्यक्ति जो होगा, बच्चा जो होगा, उस कार्य को जल्दी सीखेगा और आसानी से सीखेगा। अगर बच्चे को सीखने के प्रति कोई रुचि नहीं है, वो तत्पर ही नहीं है, तो किसी भी काम में आप कितनी भी उसको डंडा करते रहो वो सीखेगा ही नहीं। ओके, तो हम उसको क्या कहते हैं? तत्परता का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस कहते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
राहुल कुमार जी, आपके ऑलरेडी पेपर टू की जो है पूरा का पूरा क्लास लगा रखी है, आप एक बार जाकर देखिए प्लेलिस्ट में। अब बच्चे सोचते हैं कि यार अब बच्चे हैं ना एक दो दिन पहले जुड़े हैं और उनको कुछ पता ही नहीं है इन चीज़ों के बारे में, तो बार-बार परेशान हो रहे हैं। तो राहुल एक बार जाकर आप प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि क्या हुआ और क्या नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए दूसरा आ जाता है आपका प्रभाव का नियम, यानी कि लॉ ऑफ इफेक्ट। ये क्या होता है? तो किसी भी कार्य का परिमाण संतोषजनक होता है या सुखद होता है तो कार्य उस व्यक्ति को या व्यक्ति उस कार्य को सीख लेता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में सीटेट, सीटेट का आप सभी को पता है, पास करने के बाद आपको टीचिंग जॉब मिलेगी। अब इसके रिजल्ट के ऊपर निर्भर करता है कि इस कार्य को आप दोबारा करोगे कि नहीं करोगे। यानी कि अगर आप सीटेट का रिजल्ट अच्छा आता है, पास हो जाते हो, तो आप नेक्स्ट डी ट्रिपल एस बी या किसी और Exams की तैयारी करोगे। अगर इसी का ही एग्जाम आपका गलत निकला, एक बार दिया, दो बार दिया, तीन बार दिया, तो कहीं ना कहीं उसका परिमाण जो है संतोषजनक या सुखद नहीं होगा। आप उसके बारे में नेगेटिव सोचने लग जाओगे कि कुछ नहीं होता यार, फालतू में पास वास होते नहीं है। तो यहाँ पर वो निर-, वो निर्भर करता है उसके रिजल्ट के ऊपर, उसके परिमाण के ऊपर। परिमाण जितना अच्छा होगा उतना ही आपको वो संतोष देगा, उतना ही आप उस चीज को अच्छे से सीख पाओगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट और लास्ट आ जाता है मेन नियम में आपका अभ्यास का नियम, यानी कि लॉ ऑफ एक्सरसाइज। इसमें मैंने सिंपल एक लाइन लिख रखी है कि practice makes the man perfect. आप सभी को पता है किसी भी कार्य के प्रति आप उसको कितना अभ्यास करते हो उसी के ऊपर निर्भर करती है आपकी कौशल। किसी भी कार्य को आप जितना ज्यादा प्रयास करोगे, जितना ज्यादा अभ्यास करोगे, आपके अन-, अंदर उस कार्य के प्रति क्या मिलेगा, कौशल उत्पन्न होगा। ओके, इसलिए कहा जाता है कि अभ्यास जितना ज्यादा करोगे उतना ही आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा, सीख पाओगे आप उस चीज को, ठीक है। चलिए ये तीन समझ में आ चुके हैं आपको सीखने के मुख्य नियम, मेन रूल। चलिए आप चलते हैं बाकी पांच नियम जो कि आपके सहायक नियम थे। पहला आ जाता है आपका बहुअनुक्रिया का नियम, मल्टीपल रिस्पॉन्स। ये क्या होता है? तो आप जब भी कोई कार्य कर रहे होते हो ना, या फिर व्यक्ति कोई भी कार्य सीख रहा होता है, तो एक साथ उसको बहुत सारे कार्य सीखने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आज जो आप सीटेट की तैयारी कर रहे हो तो केवल सीटेट की तैयारी कर रहे हो नहीं, यूपी टेट की भी कर रहे हो। ये केवल यूपी टेट की कर रहे हो नहीं, कई बच्चे जो है वो रिट की भी तैयारी कर रहे होंगे, कई बच्चे जो है वो अपने आप में केवीएस की भी तैयारी कर रहे होंगे। तो अपने आप में ही आप बहुत ज़्यादा Exams की तैयारी कर रहे हो, यानी कि सीखते समय व्यक्ति को बहुत सारे कार्य करने चाहिए क्योंकि उसको पता नहीं है कि आप किस एग्जाम में या किस कार्य में सफल होगे। ओके, तो अगर आप एक साथ कई सारे कामों को कर रहे हो तो बहुअनुक्रिया का नियम कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आंशिक अनुक्रिया का नियम। अब ये क्या है? तो जिस कार्य में व्यक्ति को सफलता मिलती है, फॉर एग्जांपल के रूप में आप ये चार चीजों की तैयारी कर रहे थे, अब मान लीजिए आपको के सीटेट में आपको क्या मिल गया, आपको ये मिल गया सफलता, आपने बाकी कामों को क्या कर दिया, परे कर दिया। अब आप क्या करोगे, सीटेट से रिलेटेड जैसे कि डी ट्रिपल एस बी, जैसे कि एनवीएस, जैसे कि केवीएस, ये क्या है, ये सारे के सारे इसी से रिलेटेड Exams हैं। यानी कि इसके बाद आप इसी की लाइन में चलोगे, इधर उधर नहीं भटकोगे, जैसे यूपी टेट में नहीं भटकोगे, रिट में नहीं भटकोगे, या तो आप सुपर टेट की तैयारी करोगे क्योंकि वो भी क्या है, सी टेट की लाइन की है। यानी कि जिस कार्य में व्यक्ति को सफलता मिल जाती है, व्यक्ति जो है उसी कार्य को दोहराएगा या दोहराना चाहिए, बाकी कामों को क्या कर देना चाहिए, उनको परे कर देना चाहिए, साइड कर देना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हो तो क्या निभाया आपने, आंशिक अनुक्रिया का नियम इस्तेमाल करा। ठीक है, चलिए थ्योरी का पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा डियर, टेंशन ना लीजिए, मैं कई बार बता चुका हूं तब से बच्चों को तो यही टेंशन हो रही है। चलिए नेक्स्ट है आपका तीसरा मनोवृत्ति का नियम, लॉ ऑफ मेंटल सेट। अब देखो आप सभी को पता है कि कभी भी आप जो भी काम करते हो उस काम को करते समय हमेशा आपको अपने अंदर क्या रखनी चाहिए, सकारात्मक सोच, पॉजिटिव थिंक रखनी चाहिए। जैसे कि अगर आप सीटेट की तैयारी कर रहे हो तो सीटेट की तैयारी करते समय आपको नेगेटिव नहीं होना है। आपको आपके आसपास के बहुत सारे लोग आपको नेगेटिव, नेगेटिव करेंगे, लेकिन होना नहीं है। आप हमेशा पॉजिटिव रखिए कि आई कैन डू इट, ठीक है, मैं कर सकता हूं, क्यों नहीं कर सकता, मेरे पास सारे साधन है, मेरे पास मेरा दिमाग है जो सबसे अच्छा है, किसी के पास ऐसा दिमाग नहीं है, अपने आप में ही यूनिक है। तो सीखते समय या फिर कार्य करते समय हमेशा क्या रहना है, आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। अगर आपने अपने मन में ही ठान लिया कि नहीं यार मुझसे नहीं होगा, तो वो नहीं ही होगा। कहा जाता है ना, मन के जीते जीत, मन के हारे हार, तो वही वाली बात है। सीखते समय कभी भी आपको नेगेटिव नहीं होना है, सकारात्मक होना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका क्या है, लॉ ऑफ एनालॉजी, सदृशता का नियम। ये क्या होता है, तो यदि नया ज्ञान जो होता है वो पुराने ज्ञान के समान होता है, यहां पर हल्का सा मिसप्रिंट हो गया, कोई बात नहीं। If new knowledge is same as old knowledge, यानी कि जो नया नियम ज्ञान है वो पुराने ज्ञान के बिल्कुल समान है, तो व्यक्ति जल्दी सीखता है और आसानी से सीखता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आज जो आप सीटेट की तैयारी कर रहे हो, अलग है क्या वो कोई बीएड से, जब आप बीएड की तैयारी कर रहे थे या फिर डीएलएड की तैयारी जब आप कर रहे थे उससे अलग है? नहीं, उसी की प्रकार का, उसी में भी आपकी स्किनर की थ्योरी थी, उसमें भी थॉर्नडाइक की थ्योरी थी, आज भी आप वही पढ़ रहे हो। तो आज का ज्ञान पहले के ज्ञान के समान है, तो आप क्या करोगे, आसानी से सीखोगे, जल्दी से सीखोगे। बस हम जब ये तैयारी कर रहे थे, या तो हमने किसी प्राइवेट कॉलेज से कर लिया या फिर पैसे देकर हमने पास करवा लिया, बस सर्टिफिकेट ले लिया, डिप्लोमा ले लिया। लेकिन जिसने ध्यान से पढ़ा होगा तो उसको अपनों अपने आप में ही सारी की सारी चीजें क्या होगी होंगी, रिकॉल हो गई होंगी। ठीक है, कई बार जो है हम डिस्टेंस एजुकेशन में ले लेते हैं और वहां पर पढ़ाई होती नहीं है, घर बैठे बैठे बस पेपर देने चले जाते हैं, तो इनके बारे में हमें जानकारी नहीं होती। तो नया ज्ञान पुराने ज्ञान के समान होता है, तो हम जल्दी सीखते हैं, आसानी से सीखते हैं। और लास्ट आ जाता है आपका लॉ ऑफ एसोसिएटिंग शिफ्टिंग, यानी कि स्थानांतरण का नियम। अब ये क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा, जब दो या दो से अधिक उद्दीपक एक साथ प्रस्तुत किए जाते हैं तो एक का सीखा हुआ ज्ञान क्या हो जाता है, दूसरे में आंतरिक हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको हमेशा एक बार बोलता हूँ, नियम बन, एक नियम बताता हूँ कि तीन दोस्त आपस में दोस्त हैं। क्या है? तीन दोस्त आपस में दोस्त हैं, एक दोस्त की जो है इससे लड़ाई हो जाती है, तो ये दोस्त जो है अपने आप में ही इन दोनों से क्या हो जाता है, अलग हो जाता है, अलग हो जाता है। देखो अब यहां पर देखो लड़ाई हुई थी इस वाले की इससे, अब ये जो दो, ये दोनों जो थे एक तरफ हो गए, ये अब बेचारा अकेला हो गया, तो ये वाला भी जो है ना इससे बात करना, इससे मिलना जुलना बंद कर देगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों की आपस में है, तो इसकी ये सोचेगा जब इसकी होगी तो मेरे मेरी भी हो गई इससे, मतलब लड़ाई हुई थी एक की और दूसरे पर भी असर पड़ने हो गया। तो यही वाली बात है, एक का सीखा हुआ ज्ञान दूसरे में स्थानांतरण हो जाता है, तो हम उसे लॉ ऑफ एसोसिएटिंग शिफ्टिंग कहते हैं। और आज तक यहां से क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। ठीक है, समझ में आ गया सभी बच्चों को? <laughs> चलिए सभी आ गया, सभी बच्चों को समझ में आ गया। तो ये थे आपके दोस्तों कौन से, ये थे आपके ये तीन मेन नियम और पांच सहायक नियम, जिसे आप सेकेंडरी लॉ भी कहते हो। इतना समझ में आ गया। चलिए अब इन दोनों थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, एक एक करके क्वेश्चन को लगाइए। पहला क्वेश्चन देखो, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उनका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। यह विचार डैश के द्वारा दिया गया है। तो किसके द्वारा यह दिया गया है, क्या बोला है कि जब बच्चा एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। तो आप क्या कर रहे हो, कम काम कर रहे हो, बार बार अभ्यास कर रहे हो और त्रुटियां धीरे धीरे आपकी क्या हो रही है, कम हो रही है। यानी कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी की बात कर रहा है, यानी कि option number third E L Thorndike ji ने ये दिया है। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी जिस जिस बच्चों ने लगाया है बिल्कुल सही आंसर लगाया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, थॉर्नडाइक के अनुसार निम्न में से कौन सा नियम सीखने का प्राथमिक सिद्धांत नहीं है। देखिए सीखने का क्या है, प्राथमिक यानी कि मेन लॉ नहीं है इन चारों में से। अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, समीपता का नियम या तत्परता का नियम, यानी कि law of exercise, effect, proximity या फिर रेडीनेस। तो अभी मैंने आपको बताया था तीन नियम होते हैं मेन, इसमें से एक नियम नहीं है जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी। जिस जिस बच्चे ने ऑप्शन नंबर सी लगाया वो बिल्कुल सही लगाया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, प्रयास एवं भूल का सिद्धांत के प्रतिपादन यानी कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी किसने दी है, तो ये तो सिंपल सी बात है, थॉर्नडाइक जी ने दी है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल फर्स्ट जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए सीखने की तत्परता डैश की ओर संकेत करती है। तो किसी भी कार्य के प्रति आप सीखने के लिए तैयार हो, तत्पर हो, रुचि है, तो उसको हम क्या कहते हैं, सीखने में तत्परता कहते हैं। तो इसके अनुसार क्या होगा आपका सही आंसर बताइए। सीखने की सत्यता में विद्यार्थियों का वर्तमान संज्ञानात्मक स्तर या कार्य की प्रगति को संतुष्ट करने या थॉर्नडाइक का तत्परता का नियम या शिक्षार्थियों का सामान्य योग्यता स्तर। तो कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा, जल्दी से बताइए।
ओके, बच्चे कह रहे हैं सर थॉर्नडाइक का तत्परता का नियम। ओके, ध्यान ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन में पूछ रखा है कि सीखने की तत्परता डैश की ओर संकेत करती है। यहाँ ये नहीं पूछा है कि सीखने की तत्परता किसके द्वारा दिया गया है। ये बात सही है कि थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया है। पूछा क्या गया है क्वेश्चन में वो सोच, वो समझो। इसने पूछा है कि सीखने की तत्परता की ओर किसकी ओर संकेत करता है, तो ये संकेत करता है बच्चे के संज्ञानात्मक स्तर की ओर, बच्चे की रुचि की ओर, बच्चे की जिज्ञासा की ओर, बच्चे के शारीरिक और मानसिक योग्यता की ओर। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल ए इसका सही आंसर था। ठीक है, ये तो थॉर्नडाइक जी ने दिया है, इसमें कहा क्या गया है वो पूछा गया है क्वेश्चन में। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है। तो सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम तीन नियम थे, उस तीन नियम जो है वो संबंधित है इन तीनों चारों में से वो कौन कौन सा है। देखिए तत्परता का यानी कि लॉर्ड लॉ ऑफ रेडीनेस जो था वो मैंने आपको बताया ही बताया था, था। प्रशंसा की कहीं पर भी बात नहीं की गई है, परिमाण की अपेक्षा से नहीं की गई है, अभ्यास के कार्य से, तो ये आपका अभ्यास जो है वो कहां पर आता है, लॉ ऑफ एक्सरसाइज वाले में आता है। तो ये दो है, लेकिन सीखने की प्राथमिक मूलभूत है वो पहला आता है तत्परता, अभ्यास तो बाद में आता है, तो तत्परता को हम लगाएंगे यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाएंगे। बिल्कुल फोर्थ जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया है। ओके सर, ब्लूम के टॉपिक को भी जरूर बता दीजिए। प्रियंका जी आप लगता है मुझे काफ़ी लेट जुड़े हो इसलिए आपको ये पता नहीं है, थोड़े दिन पहले, हफ्ता भर पहले ही ब्लूम टैक्सोनॉमी करवाई है मैंने आपको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, थॉर्नडाइक के अनुसार निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन अधिगम प्रक्रिया के लिए सत्य नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा, नहीं है पूछ रखा है, तो कौन सा कथन सही नहीं है थॉर्नडाइक के अनुसार। पहला, अधिगम जो है एक क्रमिक प्रक्रिया है, लर्निंग क्या है, क्रमिक है, law of readiness, law of effect, exercise, ये क्या है, क्रम में है। प्रयत्न एवं त्रुटियों के द्वारा, ये भी सही कहा गया है। केवल अंतर्दृष्टि, ये तो कोलर कोफका ने कहा है, इनसाइट थ्योरी, तो ऑप्शन नंबर थर्ड नहीं है थॉर्नडाइक के अनुसार, तो ऑप्शन नंबर सी जिस जिस बच्चों ने लगाया था, अभ्यास एवं भूल का सिद्धांत तो इन्होंने दिया ही है, तो ऑप्शन नंबर सी जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही। बिल्कुल लक्ष्मण कह रहे हैं सर आप मेरी बात नहीं सुनते हो, डियर सुन रहे हैं बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रयत्न एवं त्रुटि विधि द्वारा सीखना किसमें सर्वाधिक, ध्यान रखिएगा क्या बोल रखा है, प्रयत्न एवं त्रुटियां विधि द्वारा जो सीखते हो, learning trial and error method, वो एनरिच्ड यानी कि क्या है, परिवृत्त होता है, किसमें होता है वो आपको बताना है। तो जल्दी से बताइए कौन सा सही होगा, रोल प्ले में, अभिक्रमित में, स्वदृश्य में या स्वतंत्र अध्ययन में, इंडिपेंडेंट स्टडीज में। तो जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा सही बताएगा। चलिए बच्चे कह रहे हैं सेवंथ का कौन सा बच्चा बताएगा, जल्दी बताओ यार, इतनी देरी। ओके डी, बिल्कुल डियर, स्वतंत्र अध्ययन में आप किसी भी चीज का इंडिपेंडेंट स्टडी कर रहे होते हो तभी तो आप गलतियां करते हो, तभी तो आप त्रुटियां करते हो, और त्रुटि का मतलब ही क्या है, आप खुद सीख रहे हो उस चीज को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नियम के अनुसार जिस कार्य से एक परिस्थिति में संतुष्टि उत्पन्न होती है उस कार्य के उसी परिस्थिति में फिर से दोहराए जाने की संभावना रहती है। यानी कहने का मतलब है किसी भी कार्य का परिमाण संतोष होता है, सुखद होता है, आनंदी होता है, तो उस काम को क्या करते हो आप, दोबारा रिपीट करते हो। और वो किस में होता है, तो वो होता है प्रभाव के नियम में, लॉ ऑफ इफेक्ट में, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट। जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही आंसर लगाया। किसी भी कार्य का संतोष परिमाण होगा, सुखद होगा, तो उस कार्य को आप रिपीट करोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर क्या है, प्रभाव का नियम किसने प्रतिपादित किया। ध्यान रखिएगा क्या बोल रखा, प्रभाव का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट, ये भी किसने दिया, थॉर्नडाइक ने दिया, खुद अपने मेन नियम के अंतर्गत ही आता है ये, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, दंड एक, पनिशमेंट इज ए। चलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप मुझे बताइए कौन बच्चा इसका सही आंसर बताएगा। ऋणात्मक पुनर्बलन है, घनात्मक पुनर्बलन है, किसी भी प्रकार का नहीं है, या उपयुक्त में से कोई भी नहीं। कौन सा बच्चा इसका आंसर बताएगा? बिल्कुल इसका बच्चा जोन जोन सा आंसर बताएगा मैं उसका नाम लेता हुआ चलूंगा, चाहे भले ही सभी के सभी बच्चे आंसर दें इसका। नाइन्थ का डी, नाइन्थ का नहीं डी है, टेंथ का, टेंथ का जल्दी से बताओ कौन सा बच्चा सही आंसर बताएगा। टेंथ का बच्चे कह रहे हैं ए, चलिए गलत हो गया। चलिए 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 चलिए, देखिए सभी बच्चे ए कह रहे हैं ए। चलिए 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 ओके, अब तक केवल एक आंसर सही मिला है और वो आंसर किसका है मैं उसका नाम अभी ले लूंगा। चलिए दूसरा भी मिल गया। चलिए दो बच्चों का आंसर सही हुआ है केवल अब तक। ओके तीन चार, चलिए दीप शिक्षा, मोना, चंद्रशेखर और प्रयाग। ओके चलिए चलिए इन बच्चों ने सही आंसर दिया है कि किसी भी प्रकार का यह पुनर्बलन नहीं है। मैंने आपको पहले ही बोला था कि दंड जो होता है वो किसी भी प्रकार का पुनर्बलन नहीं होता है। दंड से बचने के लिए किया गया व्यवहार ऋणात्मक पुनर्बलन होता है। ध्यान रखिएगा, यहां पर दंड पूछा गया था, दंड ना ही आपका पॉजिटिव है ना ही आपका नेगेटिव है। इससे बचने के लिए जो आप व्यवहार करोगे ना वो आपका नेगेटिव एंड पॉजिटिव जो भी हो सकता है वो होगा, ठीक है।
तो option number second, oh sorry third, जिस जिस बच्चों ने लगाया था इसका बिल्कुल सही लगाया था, बिल्कुल। बस जब मैं आपको समझा रहा था आपने समझा नहीं उस पॉइंट को। चलिए, निम्न में से किस अधिगम सिद्धांत को यांत्रिक अधिगम भी कहा जाता है? कहने का मतलब है इंस्ट्रूमेंटल। अब वो किसको कहा जाता है, अभी अभी मैंने आपको बताया था थियोरेटिकल पोर्शन में। जल्दी से बताइए, क्लासिकल कंडीशन यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन, सक्रिय अनुबंधन यानी कि ऑपरेंट कंडीशनल, या फिर गेस्टाल्ट थ्योरी, या फिर सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। तो बिल्कुल अभी अभी मैंने आपको बताया है कि यांत्रिक जो होता है, इंस्ट्रूमेंटल जो होता है, वो किसको कहा जाता है, तो ऑपरेंट कंडीशनिंग को भी कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड सक्रिय अनुबंधन। जिस जिस बच्चों ने लगाया क्रिया प्रसूत अनुबंधन, इसको एक और नाम से जाना जाता है, बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर क्या बोल रखा है, बीएफ स्किनर ने सुझाव दिया कि अधिगम घटित होता है। कहां पर उन्होंने सजेस्ट किया था कि लर्निंग is secure theories कहां पर घटित होता है, जल्दी से बताइए। पहला क्लासिकल में, दूसरा क्रिया प्रसूत में, मॉडलिंग में, या अवलोकन यानी कि ऑब्जर्वेशन में। तो सीधी सीधी सी बात है, बीएफ स्किनर ने कौन सी थ्योरी दी थी, तो वो क्रिया प्रसूत अनुबंधन की थ्योरी दी थी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही लगाया है, ठीक है। चलिए चलिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। चलिए अब बच्चे बोल रहे हैं कि सर इसका पीडीएफ दे दीजिए, इसका पीडीएफ दे दीजिए, इसका पीडीएफ दे दीजिए। बिल्कुल डियर, इसका जो पीडीएफ है ना आपको अभी थोड़ी देर में यहां पर मिल जाएगा। कहां पर? ये ये हमारा Telegram channel है। कई बच्चे ने ज्वाइन नहीं कर रहा तो ज्वाइन कर लीजिएगा, यहां पर आपको अभी मिल जाएगा थोड़ी देर में पीडीएफ, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के दो तरीके हैं, या तो आप सर्च मार लीजिए टेलीग्राम को, कहां पर किस पर सर्च मारिए, तो वो सर्च मार लीजिए आप प्ले स्टोर में टेलीग्राम को डाउनलोड करके उसमें सर्च मारिए DK Gupta double one double two, या फिर जगह मत छोड़िएगा, या फिर नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि ये देखो, ये है पूरा का पूरा link DK Gupta double one double two, छब्बीस हजार पाँच सौ के आसपास बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं, तो ऑफिशियल को ज्वाइन कीजिएगा तभी आपको पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। फेक बहुत है मेरे नाम से। बाकी ये हमारी लर्निंग ऐप है जहां पर सारे के सारे नोट्स रखे गए हैं, परचेज करना चाहते हो कर सकते हो, या फिर कोई भी टेस्ट लगाना चाहते हो टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है। ये हमारी इंस्टा की आईडी है, किसी भी बच्चे को एप्लीकेशन से रिलेटेड कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। थोड़ी देर में, अभी बिल्कुल थोड़ी देर में आपको पूरा का पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, तो वहां से आप ले लीजिएगा, ठीक है। डियर एसएसटी की कोई भी मैराथन क्लासेस नहीं हो पाएगी अब। मैराथन क्लासेस जितनी होनी थी, इंग्लिश की, ईवीएस की, मैथ की, CDP की, या फिर और कोई सी बची हिंदी की, वो सारी की सारी हो चुकी है। मैं अब वो आप अपनी जाके क्लास ले सकते हो। उसके अलावा साइंस और एसएसटी की कोई भी मैराथन क्लासेस नहीं होगी, ठीक है। उसकी डिटेल क्लासेस है वही आपको लेनी पड़ेंगी।
चलिए, तो ये था दोस्तों आज का हमारा पूरा का पूरा लेक्चर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और आपको और अच्छी से अच्छी क्लासेस हम देते रहें। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।